जय हिंद बच्चों, क्या हाल चाल है सभी के? I hope सब बढ़िया है, मस्त है, मलाई है, मक्खन है। क्या हाल चाल भाई सभी के? रापचिक ओके रिपोर्ट, मामला कैसे चल रहा है भाई? मामला मामला ओके रिपोर्ट, कैसे बीत रहे दिन? कल पढ़ ली फिजिक्स, पढ़ ली कल भाई, फिजिक्स की क्लास भी हुई थी, मस्त चली। I hope सब पढ़ के आए हैं, मुंह उठा के तो नहीं आया कोई सा? हाँ भाई, मामला ओके रिपोर्ट। जय हिंद सारे भाइयों को, जय हिंद, जय हिंद, नमस्कार, सत श्री अकाल, आदाब, क्या हाल चाल भाई साहब? आज हम पढ़ेंगे मस्त मलाई मक्खन तरीके से मैट्रिक्स डिटर्मिनेंट। आपको एक रियलिटी बताऊं, अ, अगर मैं आपको बोलूं कि मैट्रिक्स डिटर्मिनेंट से आपके पेपर में जितने क्वेश्चन आते हैं वो आप सारे कर सकते हो, तो ये बात एक्चुअल में बिल्कुल सही होगी। और दूसरी बात, आप लोगों ने लास्ट क्लास में हमने कौन सा चैप्टर पढ़ा था? चलो चैप्टर का नाम लिखो एक बारी, सबको याद होगा क्योंकि हमने आधा छोड़ा हुआ है वो, इसलिए मैं पूछ रहा हूं। भाई साहब आधा छोड़ा है ना वो चैप्टर, ये बताओ मुझे बेटा। देखो सबसे अच्छी बात यह है कि पिछले साल मैट्रिक्स डिटर्मिनेंट के 11 सवाल आपके पेपर में आए थे और लगभग लगभग मान के चलिए आपके पेपर में नाना करते 8 9 10, मतलब 8 से 10 अ, क्या कहते हैं सवाल इसके आते ही आते हैं। अच्छा, मैंने एक चीज ऑब्जर्व कर रही थी कल, मैं यही देख रहा था, रात को बैठ के होमवर्क कर रहा था, जिसे आप लोगों के लिए आपका होमवर्क होता है पढ़ाई, हमारा होमवर्क यही सब होता है कि कितने कितने, अ, क्वेश्चंस आ रहे हैं वगैरह वगैरह। तो मैंने देखा प्रोबेबिलिटी और स्टैटिस्टिक्स में से आज तक 2015 से लेकर अभी तक जो कम से कम क्वेश्चन आए हैं वो उन्नीस, ओ सॉरी अट्ठारह क्वेश्चन हैं। मतलब 18, 19, 20 और 21, मतलब मैक्सिमम क्वेश्चन 21 सवाल आए हैं प्रोबेबिलिटी स्टैटिस्टिक्स से मिला के पेपर में मैक्सिमम, और कम से कम 18 सवाल आपके पेपर में आज तक आए हैं। यानी कि अगर आप शिद्दत से जो चैप्टर्स मैं पढ़ा रहा हूं उन्हें कर लेते हो तो आप आराम से फोड़ के आओगे पेपर में, ये बात ध्यान रखो। I hope सब इस बात को समझ रहे हैं और आगे बढ़ रहे हैं और आगे पढ़ रहे हैं, ठीक है। तो चलिए हम लोग शुरू करते हैं अपनी क्लास को एक बार ही फटाफट से। आज महादेव का जी का दिन है तो बिल्कुल शिद्दत से बैठेंगे और पढ़ेंगे। बेटा देखो ये चैप्टर छोटा है कंपैरेटिवली बाकी सबके, और इस चैप्टर से क्वेश्चन लगभग 10 आपको देखने को मिलते हैं, जो 10 के 10 आपके करने लायक क्वेश्चंस होते हैं। 10 क्वेश्चंस हमारे इसके पेपर में आपको मिलेंगे, 8 से 10। 2023 सेकंड में इसके 11 क्वेश्चंस आए थे पेपर में, लेकिन एवरेज रहती है 8 9 10 की लगभग लगभग, ये बात मान के चलिए। तो बहुत बढ़िया चैप्टर है। अच्छी बात यह है कि ये चैप्टर मेरा मानना है कि बेटा 3 से 4 घंटे में खत्म हो जाता है, और ऐसे 3 से 4 घंटे के अंदर खत्म करने के बाद मेरा मानना यह कि मैं दो हज़ार अठारह, सॉरी, सत्रह से लेकर 2021 तक के सारे सवाल करा दूंगा, और उसके बाद मैं आप लोगों को चैलेंज दूंगा, जाओ 2023 के क्वेश्चन करके देखो, एक भी क्वेश्चन आपसे मिस नहीं हो रहा होगा, ठीक है। वो आज हम एज अ टेस्ट भी करेंगे अपने आप को कि भाई साहब हमसे कितने मिस हो रहे हैं, कितने नहीं हो रहे। तो चलिए शुरू करते हैं Matrix एंड डिटर्मिनेंट, बिल्कुल जीरो से शुरू करेंगे और एक्सट्रीम तक बढ़ेंगे। सभी बच्चों को पीडीएफ लेने का जरिया पता है कि पीडीएफ कहां से मिलती है, है ना। तो चलो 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 आगे बढ़ो बढ़ो बढ़ो, आगे बढ़ते हैं, इसको खींचते हैं फटाफट से। ओके चलिए शिद्दत से बैठ जाइए एक बारी फटाफट से। आज हम पढ़ेंगे Matrix डिटर्मिनेंट। बेटा दोनों को मिला के मैं पहले ही बता चुका हूं 8 से 10 सवाल, और मैं आपको एक गारंटी दूंगा, दो क्वेश्चन मैं आपको बता रहा हूं जिसपे एक क्वेश्चन मतलब एक टॉपिक पे एक क्वेश्चन, एक पे एक, ये गारंटी है दो क्वेश्चन आपके किस टॉपिक से आएंगे, ठीक है। अब जब मैं गारंटी बोल रहा हूं तो मैं आपको बोल रहा हूं कि किसी भी साल का आप पेपर उठा के देख लीजिए, उसमें आपको मिल जाएगी ये बातें। जैसे कि एक क्वेश्चन आपको जो छोटे वाले क्वेश्चन नहीं होते, जैसे एक बोल दिया एडजॉइंट ए का डिटर्मिनेंट की वैल्यू कितनी होती है, तो आप बोलते हैं ए डिटर्मिनेंट की पावर एन माइनस वन होती है, फिर के ए डिटर्मिनेंट, मतलब जो इस तरीके के सवाल है, एक क्वेश्चन तो इन पे आता है, मतलब इन वाले फॉर्मूलाज पे एक सवाल गारंटी दिखेगा। दूसरा आपको दिखेगा स्पेशल टाइप ऑफ मैट्रिसेस पे। स्पेशल टाइप ऑफ मैट्रिसेस का मतलब है कि जो स्पेशल होंगी, जैसे कि मैं बोलूंगा Hermitian, orthogonal, nilpotent, idempotent, involutory, ये सारी टाइप्स की जो मैट्रिक्स है उन पे एक सवाल आपको पेपर में जरूर पूछा जाता है। तो चलिए सबसे पहले हम शुरू करते हैं। एक मिनट, सब एक मिनट रुकना बेटा जरा, हाँ ठीक है। देखिए सबसे पहले हम शुरू करते हैं Matrix. Matrix क्या होता है? Matrix is a combination of row and columns, मतलब एक ऐसी चीज जिसको हम रो और कॉलम में लिखते हैं उसके लिए, ठीक है, हम बोलते हैं उसे क्या, मैट्रिक्स। देखिए जैसे मैं आपको बोलूं कि आपके पास इस तरीके के ब्रैकेट के अंदर जब भी हम किसी भी चीज को लिख देंगे तो वो मैट्रिक्स कहलाएगा। मैंने बोला A one one, A one two, A one three, A two one, A two two, A two three, अभी बता रहा हूं बेटा इसका मतलब, और A three one, A three two, A three three. मैं पहले ही बोल रहा हूं कि हर चैप्टर मैंने आपको बिल्कुल जीरो टू एक्सट्रीम तक कराया है। यहां पर भी हम जो चैप्टर करेंगे वो हम जीरो टू एक्सट्रीम तक करेंगे, ठीक है। मतलब हमारा टारगेट यही रहेगा कि हम उसको जीरो से लेकर एक्सट्रीम तक करा के चलें, ठीक है। तो जैसे आपको बोला जाए इसके अंदर जो भी लिखा जाएगा, मैट्रिक्स के अंदर जो भी ये लिखा हुआ है, दे आर कॉल्ड क्या, इन सभी को हम बोलते हैं एलिमेंट्स। ये सारे क्या है मेरे एलिमेंट्स हैं, जैसे ये जो है, ये जो है, ये जो है, ये ये सारे एलिमेंट्स हैं। कौन है ये बेचारे? एलिमेंट्स हैं, ठीक है।
अगर आपसे बोले कि इस तरीके से जो लिखी जाएगी हॉरिजॉन्टल वेज में, उनको हम बोलते हैं रोज। क्या बोलते हैं उनको? रोज। बेटा आर ओ एस ई वाली रोज नहीं है ये जो आप समझ रहे हो कि टाइटैनिक में मिलती है, वो वाली नहीं, आर ओ डब्ल्यू एस रोज, ठीक है। यहां पर होता है R one, R two and R three, मतलब तीन रो है तो हमने नाम दे दिया row one, row two and row three. अब आपको ना रोना पड़े इसलिए हमने रो का नाम दे दिया row one, row two, row three, that is columns, column, column. तो इसको हम बोलेंगे कॉलम्स। ओके रिपोर्ट मामला, जिसे हम बोलते हैं कॉलम वन, कॉलम टू और कॉलम थ्री। तो तीन रो तीन कॉलम यहां पर हम पढ़ रहे हैं, बट हम एक कितनी भी रो कितनी भी कॉलम पढ़ सकते हैं, that is not a big deal, ठीक है। अच्छा, जैसे ए वन वन लिखा है, ये इलेवन नहीं बोलते, ए वन वन का मतलब है फर्स्ट रो फर्स्ट कॉलम का एलिमेंट इज ए वन वन। अगर मैं बोलूं फर्स्ट रो सेकंड कॉलम का element, first row third column का element, second row first column, second row second column, मतलब इस तरीके से हम बनाते हैं। ये हमारा क्राइटेरिया होता है एलिमेंट्स को लिखने का, ठीक है। अच्छा, इस मैट्रिक्स का जो ऑर्डर होगा दैट इज तीन बाई तीन, क्योंकि इसके अंदर तीन तो रो है और तीन ही क्या है, कॉलम है। याद रहेगी ये बात, तीन रो और तीन कॉलम्स हैं, इसीलिए इस मैट्रिक्स का जो ऑर्डर है वो तीन बाय तीन का होगा। और अगर हम इन दोनों को मल्टीप्लाई कर दे तो हमारे पास जो नंबर ऑफ एलिमेंट्स आते हैं, नंबर ऑफ एलिमेंट्स आ जाते हैं टोटल नाइन। तो ये बहुत इजी सी बात है, I hope सबको ये बात क्लियर है, बिल्कुल क्लियर है। यस और नो पहले जल्दी से बताइए। ओके रिपोर्ट मामला, किसी को कोई दिक्कत परेशानी? बिल्कुल ओके रिपोर्ट मामला, यस और नो पहले एक बार जल्दी से बोल दो भाई। हाँ भाई क्लियर है सभी को? बताओ बताओ बताओ। अच्छा, आज महाशिवरात्रि है, I hope सबने सबको ये बात पता है, है ना? कैसा चल रहा है मामला, कैसी जा रही है तुम्हारी शिवरात्रि? अभी तो चलो शिवरात्रि लेकिन दिन में है अभी तो, है ना? कैसी चल रही है भाई शिवरात्रि? बढ़िया, ठीक है। तो ये बेसिक बिल्कुल मैंने पहले ही बोला कि जीरो टू हीरो जाएंगे हम, हमारा वही टारगेट रहता है कि बिल्कुल जीरो टू हीरो करें, है ना। चलो आगे बढ़े भाई। अब हम बात करेंगे सबसे पहले रोज की बात कर ली, कॉलम की बात कर ली, अब हम बात करेंगे सबसे पहले मैट्रिक्स के अंदर और भी चीजें, जैसे आते हैं डायगोनल। बेटा मैट्रिक्स में जो डायगोनल होता है ना वो ऐसे होता है, जैसे ये मैंने बनाया तो A one one, A one two, A two one, A two two और ए थ्री थ्री। तो डायगोनल जो होता है ये मैट्रिक्स में डायगोनल होता है। अगर तीन बाय तीन का है तो ऐसे, दो बाय दो का है तो वैसे, ठीक है। अब हम बात करेंगे सबसे बढ़िया टाइप्स ऑफ मैट्रिक्स की। हेडिंग डालिए टाइप्स ऑफ मैट्रिसेस, मैट्रिसेस के प्रकार, ठीक है। और इसी के अंदर जो आता है वो है स्पेशल टाइप ऑफ मैट्रिक्स, जो हम डिटर्मिनेंट के बाद पढ़ सकते हैं क्योंकि उसके अंदर डिटर्मिनेंट का इस्तेमाल हो रहा होता है। तो हेडिंग डालिए सबसे पहले टाइप्स ऑफ मैट्रिसेस। बेटा मेरे साथ साथ नोट करेंगे, इसमें कुछ नहीं है। जैसे मैं आपको बोलूं row matrix, what is your row matrix? Row matrix वो मैट्रिक्स होती है जो रो में लिखी जाए, बात खत्म। जैसे ए बी सी डी, ये कैसी मैट्रिक्स है? रो, सिर्फ एक ही रो है।
एक रो और यहाँ पे कॉलम कितने, एक दो तीन चार, तो वन बाय फोर की मैट्रिक्स है, बट रो एक ही होनी चाहिए, वही क्या कहलाएगी, रो मैट्रिक्स। जैसे मैं एक और एग्जांपल देता हूं, मैंने बोला टू थ्री नाइन माइनस नाइन कुछ भी दे सकता हूं, तो वन बाय थ्री, तो that is also row matrix, ठीक है। अगर मैं आपको बोलूं क्या ये एक रो मैट्रिक्स है फाइव, तो बताइए मुझे जल्दी से, क्या फाइव सिंगल एलिमेंट वाली रो मैट्रिक्स है? जल्दी से बताइए, यस और no. Yes sir, this is a row matrix, क्योंकि यहां पर एक ही एलिमेंट है। अगर मैं आपसे बात करूं कॉलम मैट्रिक्स, तो what is the column matrix? देखना जरा एक बारी बच्चे, कॉलम मैट्रिक्स में एक ही कॉलम होगा। जैसे मैंने बोला फाइव सिक्स सेवन एट, तो यहां पर एक, सॉरी एक दो तीन चार, चार रो और एक कॉलम है। जैसे मैं बोलूं एट नाइन टेन इलेवन, तो आप बोलेंगे कि सर बिल्कुल यहां पे ये भी फोर बाय वन का है। अगर मैं बोलूं एट नाइन टेन, तो ये भी थ्री बाय वन का है। तो अगर एक कॉलम होगा तो उसे क्या बोलेंगे, क्या बोलेंगे उसको हम, कॉलम मैट्रिक्स। अच्छा ये बताइए मुझे, जीरो ये कैसी मैट्रिक्स है? सर ये कॉलम मैट्रिक्स भी है। तो ऐसी मैट्रिक्स जो कॉलम और रो दोनों होती है, that is only and only एक ही मैट्रिक्स होती है, और वो कौन सी होती है भाई हमारी? सिर्फ और सिर्फ सिंगलटन, मतलब सिंगल एलिमेंट वाली मैट्रिक्स। अभी सिंगलटन पे भी आएंगे, अब उसकी बात नहीं करें। तो जिसमें सिंगल एलिमेंट होगा वो रो मैट्रिक्स भी और कॉलम मैट्रिक्स भी, दोनों बोल सकते हैं हम उसे। बोलो क्लियर है, यस और नो? अगर किसी मैट्रिक्स में एक एलिमेंट है तो वो, वो सिंगल मैट्रिक्स जो है उसे हम रो और कॉलम दोनों मैट्रिक्स बोल सकते हैं। आगे देखिए बेटा, बात कर रहे हैं स्क्वायर मैट्रिक्स की, थोड़ा जल्दी जल्दी खींचेंगे, बहुत इजी इजी चीजें हैं। स्क्वायर मैट्रिक्स नाम से ही पता लग रहा है, नंबर ऑफ रो जो है नंबर ऑफ कॉलम के बराबर होंगी। जैसे मैंने बोल दिया यहाँ पे टू बाई टू है तो it is a square matrix. जैसे one two three four minus one three by two five by two six by seven three, तो ये तीन बाई तीन। तो ऐसी मैट्रिक्स क्या है, स्क्वायर मैट्रिक्स है जिसमें नंबर ऑफ रो जो है नंबर ऑफ कॉलम के इक्वल है। अगर मैं बात करूं आइडेंटिटी मैट्रिक्स की, तो आइडेंटिटी मैट्रिक्स जिसे हम आइडेंटिटी आइडेंटिटी ठीक है, आइडेंटिटी मैट्रिक्स जिसे हम यूनिट मैट्रिक्स भी बोलते हैं, ठीक है बेटे, यूनिट मैट्रिक्स आइडेंटिटी मैट्रिक्स एक ही चीज होती है। जैसे अगर आपको बोला जाए आई से डिनोट किया जाता है वन जीरो जीरो वन, डायगोनल में वन होगा बाकी सब जीरो होगा, ठीक है, चाहे वो तीन बाय तीन हो चाहे दो बाय दो हो, उससे कोई फर्क नहीं पड़ता। दैट इज कॉल्ड कौन सी मैट्रिक्स, आइडेंटिटी मैट्रिक्स। इसके बाद आपके पास आता है डायगोनल मैट्रिक्स और स्केलर मैट्रिक्स। डायगोनल मैट्रिक्स और स्केलर मैट्रिक्स, इसके ऊपर ना एक बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट आएगा, वो ध्यान रख के चलना, ठीक है। तो मैं इन दोनों को डिफरेंशिएट करके पढ़ाता हूं कि कैसे किसे हम डायगोनल मैट्रिक्स और किसे हम स्केलर मैट्रिक्स बोल सकते हैं, ठीक है। थोड़ा तेज पढ़ेंगे इसको क्योंकि बहुत आसान सी चीज है, ठीक है ना, ऐसा कुछ है नहीं जो आपको परेशान करे।
जैसे मैंने बोला डायगोनल मैट्रिक्स, डायगोनल मैट्रिक्स का मतलब है डायगोनल जिंदा होंगे बाकी सब मर जाएंगे, यानी बाकी सब जीरो। अच्छा, डायगोनल कैसे भी हो, जैसे ए बी सी है, डी ई एफ कुछ भी है, लेकिन स्केलर मैट्रिक्स में क्या होता है, स्केलर मैट्रिक्स का रूल है कि जो डायगोनल है वो सेम होने चाहिए, डायगोनल आपके सेम होने चाहिए, बाकी सब जीरो। तो स्केलर मैट्रिक्स जो है, हम यहां पर यह कह सकते हैं scalar matrix is always diagonal but diagonal matrix is not always scalar. तो याद रखिएगा, scalar matrix is always is always diagonal but vice versa is not true. And what is the meaning of vice versa? Vice versa is not true का मतलब है बेटा कि आपका जो है स्केलर मैट्रिक्स डायगोनल तो होगी बट डायगोनल मैट्रिक्स स्केलर हो ये जरूरी नहीं है, ठीक है। इसी के बिहाफ पर हमारी अपर ट्रायंगुलर लोअर ट्रायंगुलर दोनों आएगी। बोलो क्लियर है यहां? हाँ हाँ, हाँ या ना? How many questions in this matrix? बेटा आठ से दस क्वेश्चन आते हैं, क्लास को स्टार्टिंग से अटेंड किया करो। सबसे पहले मैं यही बताता हूं कि कितने क्वेश्चंस इससे आते हैं, ठीक है। अब देखिए बात करते हैं सर नल मैट्रिक्स की और इक्वल मैट्रिक्स की। What is null matrix? भाई नल मैट्रिक्स जिसे हम डिनोटेड करते हैं ओ से, each and every element should be zero, her element zero होना चाहिए तो मैट्रिक्स जो है वो हमारी क्या कहलाएगी, कौन सी मैट्रिक्स कहलाएगी भाई? Null matrix. Each and every element should be zero. Equal matrix, भाई बहुत बच्चों वाली बातें हैं इसलिए थोड़ा सा तेज खींचूंगा। जैसे मैंने बोला A B C D E F G H, ठीक है, देखो मेरी बात सुनो जरा ध्यान से। तो हम बोलेंगे इक्वल मैट्रिक्स का मतलब है कॉरस्पॉन्डिंग एलिमेंट्स बराबर होंगे। कॉरस्पॉन्डिंग मतलब ये पहले नंबर पे पढ़ रहा है तो ए बराबर ई, ये दूसरे नंबर पे पढ़ा तो बी बराबर एफ, ये तीसरे नंबर पे पढ़ा तो सी बराबर जी, और ये चौथे नंबर पे पढ़ा तो डी बराबर एच। बहुत ईजी है, बहुत सिंपल है। तो जरूरी नहीं है स्क्वायर ही हो। जैसे मैं बोलूं ए बी सी डी, फिर बोलूं ई एफ जी एच, ठीक है, फिर मैं इक्वल टू में बोलूं P Q R S T U V W, तो आप क्या बोलेंगे, ए बराबर पी, ई बराबर क्यू, बी बराबर आर, एफ बराबर एस, सी बराबर टी, डी बराबर वी, ठीक है, बस हो गए ना, एक दो तीन चार पांच छह, एक दो तीन चार पांच छह सात आठ, आठ रह गए भाई, कुछ रह गया, डब्ल्यू रख गया। चलो पहले एफ को कर लें clear, F equal to S, W रह गया भाई, W W W equal to H, और कौन रह गया भाई, चाचा का लड़का, देखो एक रह गया भाई, ए पी के बराबर, ई क्यू के बराबर, बी आर के बराबर, ए बराबर ई हो गया, A B B B B B B हो गया, C C C C C C C रह गया, सी हो गया, A B C D D D D D D D D रह गया, चलो डी को करते हैं, डी बराबर वी, खत्म। तो ये सारे एलिमेंट कॉरस्पॉन्डिंग एलिमेंट बराबर होंगे, ए पी के बराबर, ई क्यू के बराबर, ठीक है, बी आर के बराबर, एफ एस के बराबर, ठीक है, फिर सी टी के बराबर, जी यू के बराबर, ठीक है, है ना।
क्लियर है ना सभी को? बहुत आसान है, जी यू के बराबर रह गया था, जी बराबर यू, ठीक है। चलो, they are called equal matrix, बहुत इजी है। चलिए अब आप कह सकते हैं ये बेसिक था मैट्रिक्स का, बहुत ज्यादा हमने अपर ट्रायंगुलर लोअर ट्रायंगुलर पढ़नी है, बट वो स्पेशल टाइप ऑफ मैट्रिक्स में आएगा क्योंकि उसके अंदर आपको एक्चुअली में वैल्यू निकालनी होती है, उससे हम बचाते हैं। अब देखिए यहां से आपका चैप्टर स्टार्ट होता है जिसमें एक क्वेश्चन आपको इस तरीके का मिल जाता है जो आपने एनसीईआरटी में भी देखा होगा। तो यहां पर आपसे पूछता है what is the total number of possible matrices of order तीन बाई तीन, तीन बाई तीन का ऑर्डर जिसमें एंट्री टू और जीरो। बेटा ये कुछ भी हो सकते हैं नंबर। आप एक चीज देखो, पहले इसको समझना, इसका आंसर टू की पावर नाइन कहते हैं बच्चे, जिसे हम पांच सौ बारह बोलते हैं, बिल्कुल ठीक है। ये तो आंसर की बात हो गई है ना, लेकिन कॉन्सेप्ट की बात समझें जरा एक बारी। व्हाट इज द कॉन्सेप्ट बेटा? कॉन्सेप्ट इज अपने पास नौ एलिमेंट होंगे, एक दो तीन चार पांच छह सात आठ नौ। तो अगर मैं थोड़ा सा परमुटेशन कॉम्बिनेशन को याद करूं तो इस बॉक्स में क्या-क्या भरा जा सकता है सर? जीरो एंड टू, दोनों में से कोई भी एक, ठीक है सर, मतलब दो तरीके हो गए इसको भरने के। इनटू इस बॉक्स को कितने में से भरा जा सकता है सर? जीरो एंड टू, क्योंकि रिपीटेशन तो अलाउड है। इस बॉक्स को जीरो एंड टू, इस बॉक्स को, तो सबको मल्टीप्लाई कर देंगे तो हमारा आंसर जो है वो टू की पावर नाइन आ जाएगा। लेकिन मैं कहता हूं इस चक्कर में मत पड़ो, आप एक फॉर्मूला याद कीजिए। The formula is number of different elements, different बेटा different elements, different elements, number of different elements raise to the power total number of elements, total number of elements. ये बात याद रहेगी सभी को, पहले बताओ मुझे। आप कह सकते हैं number of different element raise to the power number of total elements. तो बेटा अगर यहां पर टू और जीरो की जगह मैं आपको बोल दूं थ्री फाइव सेवन है, तो तीन एलिमेंट डिफरेंट हो गए, रेज टू द पावर तीन इंटू तीन आंसर आ जाता। तो याद रखिएगा कि number of different element raise to the power number of element, इस कंसेप्ट में मत जाइए, बट फिर भी अगर जाना है तो मैंने मतलब बता दिया कि भाई टू आ जाएगा, बॉक्सेस नौ तरीके हैं तो two into two into two करके करेंगे तो टू की पावर नाइन बनेगा, बात खत्म। ये अगर आप कल बोर्ड का पेपर दे रहे हैं तो आज जो मैं सवाल कराऊंगा उनमें से मैंने आपको ये बोला, देखो एक बार जरा ध्यान से कि बेटा दो क्वेश्चन में से एक गारंटी है कि एक इस पे से आएगा। ये बोर्ड में भी गारंटी है, अगर आपका कोई भाई बहन दीदी हस्बैंड वाइफ भाभी भैया कोई भी आपका पेपर दे रहा है तो उनको बोल देना भाई कि भाई एक क्वेश्चन गारंटी आपके कल के पेपर में इसमें से एक नंबर का डला होगा। और बोर्ड क्या आपके मैट्रिक्स डिटर्मिनेंट के जो पेपर अभी आप दोगे एनडीए का, उसके अंदर भी आपको एक क्वेश्चन इससे हंड्रेड परसेंट मिलेगा और एक इससे हंड्रेड परसेंट मिलेगा। तो ये दो टॉपिक बहुत इंपॉर्टेंट है, दूसरे पे अभी पहुंचेंगे, अभी पहुंचे नहीं है।
ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। सर पहला सवाल कुछ सवालों के घेरे से। अच्छा, अगर बच्चों के मन में लग रहा है ना कि सर ऐसा सवाल तो आएगा ही नहीं पेपर में, ये आई जे तो बहुत ईजी है, तो मैं आपको बता देता हूं कि सर गारंटी है। गारंटी क्या है, 2021 या 22 के पेपर में ये सवाल आ रखा है और आज कराऊंगा भी कि सर ये 2022 के पेपर में आया था। चलिए आंसर बताइए, which of the following is correct, जल्दी से। भाई चैप्टर बढ़िया है, स्लो स्लो पढ़ते जाएंगे, आगे बढ़ते जाएंगे, मतलब इसमें थोड़ा बीच बीच में मैं तेज होऊंगा, जो आसा, आसान टॉपिक होंगे उसमें, ठीक है। देखो मैं हूं चालाक आदमी, मैं पहला एलिमेंट कभी नहीं निकालता, पहला एलिमेंट सबका सेम है, हटाओ, हटा सावन की घटा, खा खुजा बत्ती बुझा सो जा, जीरो कभी निकाली मत, मतलब भाई पहला एलिमेंट क्यों निकालूं, सबके सेम ही तो है। तो ए वन वन नहीं निकाल रहा, दूसरा एलिमेंट निकाल लेता हूं जिसको मैं बोलूंगा ए वन टू, मतलब आई की जगह वन, जे की जगह टू, आई की जगह वन, जे की जगह two, minus one by three, तो माइनस वन बाई थ्री इसमें आ रहा है, माइनस वन बाई थ्री और किसी में नहीं आ रहा। ऑप्शन ए को काट दो, ऑप्शन बी को टिक कर दो, निकालो ही मत। बाकी एलिमेंट हमारी मासी के लड़के हैं जो निकालेंगे हम, हम तो ऑप्शन बी पे चले जाएंगे, बात खत्म करेंगे। बोलो हाँ कि ना? अरे पोल शोल नहीं आएगा भाई। मैं अपनी क्लास में बेटा पढ़ाने पर ज्यादा फोकस करता हूं, पोल पे फोकस नहीं करता, क्योंकि पोल में बच्चे तुक्के बहुत मारते हैं, तो तुक्के शुक्के नहीं चलेंगे, पहले बता रहा हूं, ठीक है भाई। चलो आगे बढ़े। देखो शक्तिमान, अगला हिसाब करते हैं आप लोगों से। द अगला हिसाब इज एडिशन एंड सब्ट्रैक्शन। देखिए एडिशन सब्ट्रैक्शन हल्का सा बता देता हूं, मैंने पहले ही बोला कि तेज तेज खींचेंगे बेटा। एडिशन एंड सब्ट्रैक्शन का रूल वन, जिन भी दो मैट्रिक्स को मैट्रिक्स वन एंड मैट्रिक्स टू जब भी ऐड होंगी, both having order are equal, both having same order. ये बात याद रखना, एनडीए के पेपर में आ चुका है एक क्वेश्चन, अभी लेटेस्ट में आया था दो हजार बाईस तेईस में, तो प्लीज पहले बोल रहा हूं कि इनका ऑर्डर सेम होना चाहिए। जैसे अगर आपने A B C D E F करा है तो यहां पर आप जी एच आई जे ये नहीं कर सकते, क्योंकि इस मैट्रिक्स का जो ऑर्डर है वो कितना है, तीन बाय दो का, तो इसका ऑर्डर भी कितने का होना चाहिए, तीन बाय दो का, तो के एल, तभी उन मैट्रिक्स को आप प्लस कर पाओगे। जैसे प्लस बोला तो आपने बोल दिया A plus G, B plus H, C plus I, D plus J, E plus K और एफ प्लस एल, ठीक है। अगर प्लस बोला तो, अगर मैं यहां पर प्लस की जगह पर माइनस बोल देता तो हर जगह पर माइनस आ जाता, बात खत्म। It is so easy, so घटिया, सो लुकिंग लाइक अ घटिया क्वेश्चन। आगे बढ़ो भाई, देखो सर क्वेश्चन है आपके सामने प्रस्तुत किया गया है, ए प्लस के की वैल्यू निकालनी है, जल्दी से आंसर बताइए, बताइए बताइए, जल्दी बताइए। एक ही नारा एक ही नाम, बोला बम बोले बम, कैसे वही सारे के सारे किस किस का ट्वेल्थ बोर्ड का एग्जाम खत्म हुआ है भाई, किसी का भी और शंकी पढ़ ले चुपचाप चल, ठीक है।
इधर देखो, पता नहीं क्या क्या बातें करते रहते हो तुम लोग भी ना। बेटा के यानी कांस्टेंट, कांस्टेंट को ए से मल्टीप्लाई करेंगे, उसने बोला के ए, ए कितना है छह दस आठ ए, ठीक से भाई, नौ पंद्रह बारह इक्कीस, ओके। अब हमने क्या करना है सर, कुछ नहीं करना, के को अंदर ले गए, सिक्स के, टेन के, एट के और ए के, ए के, ए, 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 नौ पंद्रह बारह इक्कीस, आ गई वैल्यू छह के बराबर नौ, ठीक से भाई, छह के बराबर नौ, तो हम कह सकते हैं के बराबर तीन बटे दो, के आ गया सर। मैं कह सकता हूं ए के बराबर इक्कीस, तो ए के इक्वल टू इक्कीस, के आपने सर जी अभी निकाल के दिया ताजा ताजा तीन बटे दो, तो तीन एकम तीन सत्ते, तो ए बराबर चौदह यानी कि फोर्टीन। तो अगर मेरे से उसने निकालने के लिए बोला था ए प्लस के, तो मैं कह सकता हूं चौदह प्लस तीन बटे दो, जिसे हम बोलेंगे डेढ़, तो आंसर इज चौदह प्लस डेढ़ इज साढ़े पंद्रह, खत्म, finish death, option number C is correct. ठीक से भाई, आसान सा है, आगे बढ़ ले भाई। Total number of possible matrix of तीन बाई तीन ऑर्डर टू और जीरो ऑलरेडी कर चुके हैं, टू की पावर नाइन पांच सौ बारह पीछे कर लिया था हमने मेरे यारा। अगले क्वेश्चन पर आते हैं, बजाते हैं क्वेश्चन के बारह। क्वेश्चन है एक्स वाई जेड डब्ल्यू की वैल्यू निकालनी है, तो निकाल दो ना भाई, किसका इंतजार है जब हम यहां हैं मेरे यार। सर हम बोलेंगे x plus y equal to चार, ठीक है भाई, पहला एलिमेंट पहले के बराबर, फिर हम बोलेंगे टू एक्स प्लस जेड बराबर सात, फिर हम बोलेंगे एक्स माइनस वाई बराबर जीरो, भाई एक्स माइनस वाई जीरो के बराबर, और two z plus w, two z plus w equal to ten. बच्चों वाला है सर, बच्चों वाला, तुम तो फिर भी बुढ़े होने लग रहे हो भाई, है ये तो बच्चों वाला क्वेश्चन है। तो इसको सॉल्व करेंगे तो एक्स और वाई बराबर आएंगे, दोनों दो दो आएंगे, आएंगे नहीं आएंगे, एक्स और वाई दोनों दो आ गए, खत्म, फिनिश डेथ। सर एक्स की वैल्यू यहां डाल देते हैं दो, तो दो डालूंगा तो ये चार हो जाएगा, चार प्लस जेड बराबर सात, तो जेड इक्वल टू तीन आ गया सर। तो दो दो तीन, दो दो तीन, दो दो तीन, नन ऑफ दिस भी हो सकता है भाई। जेड की वैल्यू तीन डाली, छह जमा डब्ल्यू इक्वल टू टेन, तो डब्ल्यू इज इक्वल टू चार, डब्ल्यू चार आया, देखो क्या आया, दो दो तीन चार इज द आंसर, खत्म, दो दो तीन चार इज द आंसर. अच्छा एक बात बताता हूं, आप लोगों को याद होगा कि आप जब मैट्रिक्स पढ़ते हो तो मैट्रिक्स में एक टॉपिक आता है इनवर्स, ए इनवर्स, उसका फॉर्मूला हम पढ़ते हैं one by A determinant into adjoint A. आपने कभी ये बात सोची है कि अगर मान लीजिए आपके पेपर में सवाल आ जाए कि तीन बाई तीन वाला, दो बाई दो का नहीं, दो बाई दो का तो एनसीईआरटी में भी टेक्निक अवेलेबल है, लेकिन अगर तीन बाई तीन में सवाल आ गया तो हमारे तोते उड़ जाएंगे, परकच्छे उड़ जाएंगे, ठीक है, जो हमारे परकच्चे होंगे वो उड़ जाएंगे। क्यों उड़ जाएंगे भाई परकच्चे? क्योंकि एक चीज समझना, तीन बाई तीन में हमारे साथ प्रॉब्लम क्या होती है सर, सारे कोफैक्टर निकालो, उनका ट्रांसपोज करो, फिर सॉल्व करो। अबे नहीं करना ऐसा कुछ, कोई कोफैक्टर नहीं निकालने, कुछ नहीं निकालने। भाई के पास एक मस्त टेक्निक है, तीस या चालीस सेकंड में सवाल को सॉल्व करके दे दूंगा, जादुई शक्तियों के साथ, एकदम काला जादू मारेंगे, ओम भट स्वाहा, पापी गुड़िया, ठीक है, आहट, सब चला देंगे एक साथ, चिंता नहीं करनी, ठीक है। चलो आगे बढ़ते हैं। <clears throat> काफी बच्चों ने देखा भी होगा मल्टीप्लीकेशन। भाई जरा वेरी वेरी इंपॉर्टेंट लगा देना, आप बोलेंगे सर इसमें क्या है, ये तो हमें आता ही है। अब है भाई जरा 2023 से लेकर ना 2020 तक के सवाल निकाल लेना, आपको दिख जाएगा। तीन साल में छह पांच बार पेपर हुआ है, क्योंकि 2020 में एक बार हुआ था, तो बाकी सब में पांच बारी में से ना आपको कम से कम तीन बारी इसका क्वेश्चन मिला होगा मल्टीप्लिकेशन का। और आप कहेंगे अरे मल्टीप्लिकेशन सर ये तो बच्चों वाली चीज है, इस पे क्यों सवाल आ रहे हैं? अरे अभी पता लगेगा, रुको जरा, सब्र करो, आगे सवाल आते जाएंगे, गलती करते जाओगे। मल्टीप्लिकेशन का सर रूल वन, रूल वन के कहता है, नू सुन लो भाई, आप हर मैट्रिक्स को मल्टीप्लाई नहीं कर सकते। क्यों? क्योंकि वो एक दूसरे की मासी के लड़के नहीं है। कैसे? जैसे आपने ए मैट्रिक्स को मल्टीप्लाई करा बी मैट्रिक्स के साथ, तो बेटा ए मैट्रिक्स का ऑर्डर जो है, अगर मान लीजिए, थोड़ा गैप देके चलता हूं बेटा, अगर ए मैट्रिक्स का जो ऑर्डर है वो है m बाय एन का, तो दूसरी मैट्रिक्स का ऑर्डर n बाय जी का होना चाहिए। कहने का तात्पर्य ये दोनों सेम होने चाहिए। मतलब कि रूल वन ये कहता है कि जो पहला मैट्रिक्स है, थोड़ा बड़ा बड़ा लिखता हूं यार, छोटा है ये बहुत, थोड़ा ना गैप बड़ा लिखता हूं, ए बी, मान लेते हैं जो ए का ऑर्डर है वो m बाय एन का है और बी का ऑर्डर जो है वो n बाय जी का होगा। सर गारंटी है कि ये दोनों सेम होने चाहिए, अगर नहीं हो रहे ना सेम तो इसका मतलब आप मल्टीप्लाई नहीं कर सकते। तो रूल वन ये कहता है कि पहले मैट्रिक्स के कॉलम और दूसरे मैट्रिक्स के रो हमेशा सेम होंगे, अगर ऐसा नहीं हो रहा है तो आ, इसका मतलब वो मल्टीप्लाई नहीं हो सकते, ठीक है। अच्छा, और जो आंसर आएगा, जो आपका आंसर आएगा विच इज ए बी, कोई मल्टीप्लाई करके ए बी तो आएगा, तो ए बी जो आंसर आएगा वो ये आएगा एम बाय जी, मतलब कि ये दोनों सेम वाले कैंसिल हो जाएंगे और जो आंसर बचेगा हमारा वो क्या बचेगा, सिर्फ और सिर्फ एम बाय जी का। मतलब पहले मैट्रिक्स के रो और दूसरे मैट्रिक्स के कॉलम, ये दोनों आपस में मल्टीप्लाई किए जाते हैं, ठीक है। ये दोनों रूल समझ आ गए। एक बारी इसके अंदर हेलीकॉप्टर रूल भी देख लेते हैं। आपने सेवन रूल सुना होगा, है ना, आपने सुना होगा मल्टीप्लिकेशन में सेवन रूल। भाई इसके अंदर एक एरोप्लेन क्रैश रूल भी होता है जो मैं सिखाऊंगा, जो आपने कभी नहीं सीखा होगा, है ना, ठीक है। तो इसको समझे जरा एक बारी। तो काला जादू, बिल्कुल हाँ काला जादू लगाएंगे रावत जी, चिंता नहीं करो। जैसे मैंने आपको एग्जाम्पल दिया कि भाई साहब आपको ए दिया हुआ है one two three four five six seven eight nine, sir guarantee है इस मैट्रिक्स का जो हमारे पास ऑर्डर है that is three by three. तो बी जो मैट्रिक्स होगा उसके अंदर जो ऑर्डर होगा उसके अंदर हमारे पास यहाँ पे कॉलम तीन है तो रो तीन होनी चाहिए, one two three four, फाइव सिक्स, मैंने ऐसे कर दिया, ठीक है। तो बेटा पहले मैं आपको इसको समझाऊंगा आराम से, मेरा मेथड। देखो रूल तो, रूल तो वो चीज होगी हाथी के दांत जो हमें याद चबाने की ओर दिखाने की ओर, ये चबाने वाले हैं भाई। जैसे आपको ए बी करना है, what is A B? One two three four five six seven eight nine. J के बने भाई, जे बन लिया one three five two four six. Sir आपने हॉलीवुड की मूवीज तो जरूर देखी होंगी। अब आप कहोगे सर हिंदी तो समझ नहीं आती, इंग्लिश मूवी कहाँ से देखेंगे? बेटा इंग्लिश मूवी देखने का मतलब यही नहीं होता कि आप हमेशा मतलब उसको आवाज को छोड़ दो, मतलब आप इंग्लिश मूवी अच्छी भी होती है कुछ, जैसे हॉलीवुड की आपने मूवी देखी होगी टॉम क्रूज की। टॉम क्रूज जानते हो भाई, है किसी की मौसी का लड़का तो भाई। तो टॉम क्रूज भाई साहब की मूवीज में क्या होता है कि एरोप्लेन उड़ते हैं और क्रैश होते हैं, जनरली ऐसा होता है। तो यहां पर भी ऐसा ही है कि भाई साहब ऐसा समझ लो कि ये ना आपके रनवे है, रनवे समझते हो, जहां पे से एरोप्लेन उड़ते हैं। अब क्या होता है, they are the crashing surface, ये क्रैशिंग सरफेस है कि अगर एरोप्लेन उड़ के गया तो क्रैश हो जाएगा, लेकिन उस सरफेस को तोड़ देगा, भेद देगा। एक बारी अगर एरोप्लेन उड़ के गया, उधर से टकराया, क्रैश हुआ, क्रैश होने के बाद वो सरफेस खत्म। जैसे कि टॉम क्रूज भाई साहब आए, उन्होंने क्या किया, उन्होंने अपने को यहां से एरोप्लेन उड़ाया और इस सरफेस में गए। जैसे इस सरफेस में आएंगे क्या होगा, क्रैश हो जाएगा। तो हम बोलेंगे सर कि आप ये कहना चाहते हो कि एरोप्लेन उड़ा, एरोप्लेन क्रैश, ऐसे। बिल्कुल सर मल्टीप्लाई कर दो, पहला एलिमेंट आ जाएगा one into one, one into one plus two into three plus three into five. क्या किया सर, पहला एलिमेंट पहले एलिमेंट के साथ, दूसरा एलिमेंट दूसरे एलिमेंट के साथ, तीसरा एलिमेंट तीसरे एलिमेंट के साथ, मतलब एरोप्लेन उड़ा, एरोप्लेन क्रैश। अब ये क्रैशिंग सरफेस खत्म। अब दूसरा एरोप्लेन उड़ाएंगे हम यहां से, इसी सरफेस से दूसरा एरोप्लेन उड़ा, आगे बढ़ा, बढ़ता जा रहा है, बढ़ता जा रहा है, ये सरफेस खत्म हो चुकी है क्योंकि इसे क्रैश करके खत्म कर दिया। तो यहां पे क्रैश, तो क्या हो जाएगा भाई, ये बनेगा कितना, one into two plus two into four plus three into six. बेटा गुणा करना सबको आता है कि अच्छा बोर्ड मास लगाना है इसमें, पहले मल्टीप्लाई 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 फिर ऐड, मल्टीप्लाई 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 फिर ऐड। अब एरोप्लेन भाई ये उड़ा था क्रैश हो गया, ये उड़ा था क्रैश हो गया। अगर आगे कोई सरफेस होती तो दोबारा उड़ता, दोबारा क्रैश होता, लेकिन है ही नहीं, तो यहां से उड़ेगा नहीं, रनवे का काम खत्म। उड़ा क्रैश दोबारा से, तो क्या होगा, चार इंटू एक प्लस पांच इंटू तीन प्लस छह इंटू पांच। तो इस तरीके से हमें मल्टीप्लाई करना है, फिर उड़ाएंगे, फिर क्रैश कराएंगे, फिर उड़ाएंगे, फिर क्रैश कराएंगे, फिर उड़ाएंगे, फिर क्रैश कराएंगे। ऐसे मल्टीप्लाई कर सकते हैं, सबको आता है हाँ के ना, पहले बता दो मुझे जल्दी से, बोलो हाँ के ना, बोलो ओके रिपोर्ट मामला। तुषार बेटा हिंदी में क्रैश करेगा या नहीं करेगा तो एक ही बात है ना भाई।
बेटा मैंने क्रैश करने के लिए बोला है, ठीक है। तो इतना इजी है, मस्त मलाई मक्खन है, एम क्यूब है, ओ आर एम है, ओके रिपोर्ट मामला है, काई की टेंशन। वैसे भी मुंह में चैनी तो टेंशन नहीं लेनी है ना। आगे देखो भाई, और वैसे भी पुनीत सर है तो बुलाती है मगर जाने का नहीं, पुनीत सर है तो घबराने का नहीं। अब देखिए व्हाट इज द, अच्छा एक बात और, एक छोटी सी बात रह गई, याद रखिएगा, in case of matrix multiplication, matrix multiplication multiplication it is not compulsory, it is not compulsory that AB is equal to BA. AB जो है वो BA के बराबर है, ये कंपल्सरी नहीं है मैट्रिक के मल्टीप्लिकेशन में, ये हो भी सकता है और नहीं भी हो सकता, it depend on the question, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं भाई। <clears throat> मल्टीप्लिकेशन करना है हमने, जल्दी से करेंगे। सर कहता है what is the order, order बताना है सर। ये आई थिंक 2015 या 16 में ये सवाल आया था, आपको रियलिटी बताऊं तो ऑर्डर बताना है सर। पहले मैट्रिक्स का ऑर्डर कितना है, एक बाय तीन का। पहली इस मैट्रिक्स को ए, इसको बी रख रहा हूं, इसको सी रख रहा हूं, तो मैंने बोला पहली मैट्रिक्स का जो ऑर्डर है वो एक बाई तीन का है, दूसरी मैट्रिक्स का जो ऑर्डर है तीन बाई तीन का है, और तीसरी मैट्रिक्स का जो ऑर्डर है वो तीन बाई एक का है। तो पहले पहली दो पकड़ लो, उसमें कोई दिक्कत नहीं है। पहली दो में हमने क्या पढ़ा था, रूल वन ये कहता है ये दोनों सेम होने चाहिए, सेम है। तो जब मैं ए बी करूंगा तो आंसर क्या आएगा मेरे पास, वन बाय थ्री का, और यहां पे सी है, सी का ऑर्डर क्या है, तीन बाय एक का। तो रूल क्या कहता है, ये दोनों क्या होने चाहिए, सेम, रूल वन हो गया। रूल टू क्या कहता है, जब आप ए बी सी निकालोगे तो उसका आंसर क्या आएगा, वन बाय वन का। तो answer is one by one, option B is right. बोलो हाँ के ना है, हाथ tight, option B is right. अगला <clears throat> two by three is the matrix, A is the matrix two by three, A matrix है two by three, okay report मामला सर। कहता है and A B is, A B का ऑर्डर दिया हुआ है इस बार उसने, बी हमें नहीं पता, लेकिन उसने बोला ए बी का जो ऑर्डर है वो टू बाई फाइव का है, जो आंसर आया था उसका ऑर्डर टू बाई फाइव है। इसको एक काम करते हैं, आंसर को यहां लिखते हैं ना यार, हम तो यहां लिखते थे हमेशा टू बाई फाइव। तो आपसे बी का ऑर्डर पूछा है कि बी बेचारे का ऑर्डर क्या रहा होगा, बेचारे बी का ऑर्डर क्या रहा होगा, बेचारा गरीब सा बी है यहाँ पे, अब कुछ नहीं है। ये रूल वन क्या कहता है, ये दोनों सेम होने चाहिए, रूल वन तभी तो मल्टीप्लाई हुए होंगे। सेम का मतलब है ये तीन है तो ये भी तीन रहा होगा। अब इसके साथ एक और एलिमेंट, सॉरी एक और हमारे पास ऑर्डर के लिए वैल्यू होगी, एक और वैल्यू होगी, तो हम कहेंगे सर ये बनेगा टू और ये क्या बनेगा फाइव। भाई यहीं से तो चोरी होके आया होगा। कैसे बनता है ये भी, ए बी बनता है सर इधर के रो से और इधर के कॉलम से, तो अगर ये पांच है पांच है पांच है, इधर पांच रहा होगा, यानी हम कह सकते हैं बी का ऑर्डर तीन बाय पांच, तीन बाय पांच, ऑप्शन ए इज करेक्ट, तीन बाय पांच खत्म, फिनिश, डेथ, क्वेश्चन की डेथ कर दी।
अगला सवाल, धीरे धीरे मुश्किल होता जाएगा क्वेश्चन, अच्छा क्वेश्चन है, ये भी एनडीए के पेपर में आया हुआ है, जल्दी से करके बताइए मुझे क्या आंसर होगा। मेक इट फास्ट, करो भाई करो, जल्दी जल्दी करो, क्वेश्चन को करो। डाउन रे डाउन रे डिगी डिगी डाउन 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 रे डाउन रे डिगी डिगी डाउन डाउन डाउन, जल्दी कर दो भाई क्वेश्चन, आंसर बताओ। हो गया भाई, कर दिया डाउन रे डाउन रे डिगी डिगी डाउन डाउन डाउन। देखो अब ए मैट्रिक्स के पास एक्स रो है, ओके रिपोर्ट, और एक्स प्लस फाइव कॉलम है, कॉलम कितने हैं उसके पास, एक्स प्लस फाइव, ठीक है भाई। और उसने क्या बोला, बी मैट्रिक्स के पास वाई रो है और 11 माइनस वाई इसके कॉलम है, करेक्ट। उसने बोला both A B and B exist, मतलब आप ए बी को भी मल्टीप्लाई कर सकते हो और आप बी ए को भी मल्टीप्लाई कर सकते हो। मतलब अगर मैं यहां पे बी को पहले लिख दूं तो मैं बी ए को भी मल्टीप्लाई कर सकता हूं अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन। बी को पहले लिख के ए, मतलब ये दोनों रूल के लिए फॉलो हो रही है। ये x by x plus five. बेटा इसका ये मतलब नहीं है कि ए बी और बी ए बराबर है, इसका मतलब ये है कि दोनों रूल वैलिड है। समझ रहे हो मेरी बात? इसके रूल का मतलब याद रखना कि इसका ये मतलब नहीं है कि दोनों के दोनों बराबर है, इसका मतलब ये है कि ऐसा हिसाब किताब होगा। चलो हमें पता लगता है ए बी जब भी आया होगा तो हमें पता है कि ये दोनों सेम रहे होंगे अभी तक, तब से यही चीख रहे हैं हम। सेम से मुझे पता लग गया कि y जो है वो x प्लस फाइव के बराबर होगा। This is our first equation, ठीक है। अच्छा दूसरा मैं कह सकता हूं कि दूसरी इक्वेशन ये मिल रही है मुझे कि ये भी सेम रहे होंगे तभी तो मल्टीप्लाई हुआ, यानी कि 11 माइनस वाई जो है वो x के बराबर है। तो यहां से y की वैल्यू x प्लस फाइव यहां डाल दो, y की वैल्यू क्या है x प्लस फाइव, तो यहां से मुझे x मिल जाएगा 11 माइनस एक्स माइनस पांच बराबर x, तो 6 बराबर टू एक्स, तो x की वैल्यू तीन आ गई। अगर x मेरा तीन है, इसको उठा के जब आप यहां डालोगे तो y आपका आठ आएगा। तो x तीन y आठ, x तीन y आठ। उसने बोला था what is the value of x and y, तो हम कह सकते हैं दैट इज तीन एंड आठ। बोलो क्लियर है सभी को एकदम ओके रिपोर्ट, यस और नो? बिल्कुल ओके रिपोर्ट मामला है, क्लियर है बच्चों? चलो आगे बढ़ते हैं भाई। हल्दी और चंदन के गुण इसमें समाये। क्वेश्चन बोल रहा है both A B and B A exist, neither A B nor B A exist, A B exist but B A not. बेटा मिलते जुलते सवाल आते हैं पेपर में, जल्दी से करो। ओके रिपोर्ट है, बोलो हाँ के ना? शाबाश, जल्दी जल्दी जल्दी। वर्बल करने वाले क्वेश्चन है और ऐसा कोई क्वेश्चन नहीं है जो एनडी के पेपर में ना आया हो। सर ए बी, ए का ऑर्डर क्या है? एक दो तीन, तीन बाय, अबे रुको, ए का ऑर्डर क्या है?
एक दो तीन, तीन बाय दो का। बी का ऑर्डर क्या है, दो बाय दो का। तो हम कह सकते हैं कि ए बी तो गारंटी एग्जिस्ट करेगा और ए बी का जो ऑर्डर आएगा तीन बाय दो का आएगा, हालांकि मुझे ऑर्डर नहीं चाहिए, तो ए बी एग्जिस्ट करेगा, ए बी एग्जिस्ट करेगा, ये कट गई, ए बी एग्जिस्ट करेगा, ये कट गई। चलिए बी ए को चेक करते हैं। बी, बी हमारा हो गया टू बाई टू और जो ए हमारा है वो थ्री बाई टू। तो हम कह सकते हैं सर इन दोनों को मल्टीप्लाई नहीं किया जा सकता क्योंकि ये सेम होने चाहिए थे, बट ये सेम नहीं है। अगर सेम नहीं है तो B A does not exist, तो हम कहेंगे A B exist but B A does not exist. अगला A and B two matrix such that A plus B, हाँ देखो एडिशन, ये भी पेपर में आया हुआ सवाल है, इस तरीके से डेंट पेंट करके देता है क्वेश्चन। जल्दी से बताइए, कहता है A plus B and A B both are defined. दो तीन सवाल बचे हैं जो मल्टीप्लीकेशन ऑर्डर पे कंप्लीट हो जाएंगे, उसके बाद हम अगला हिस्सा शुरू करेंगे इसका, ठीक है, मतलब एक हिस्सा खत्म हो जाएगा। कहता है ए प्लस बी, देखो ए प्लस बी कब किया हुआ हमने, जैसे ए का ऑर्डर अगर एम बाई एन का है तो गारंटी है जो बी का ऑर्डर है वो भी क्या रहा होगा, एम बाई एन का रहा होगा, क्योंकि ऐड आप तभी कर सकते हैं जब ये दोनों सेम रहे हो पूरे पूरे, करेक्ट है ना। अच्छा, कहता है ए बी भी डिफाइन करता है, ए का ऑर्डर कितना है एम बाई एन, यहां से चोरी कर लिया, और बी का ऑर्डर क्या है, ये भी एम बाई एन है, यहीं से टेपा है। लेकिन रूल ये कहता था कि आपका हमेशा और हमेशा ये दोनों सेम होंगे। अगर ये दोनों सेम है तो इससे पता लगता है एम और एन दोनों बराबर है, और अगर एम और एन यहां पे बराबर हैं, यहां पे बराबर हैं, तो आप कह सकते हैं ये स्क्वायर मैट्रिक्स है सेम ऑर्डर की, तो आप कहेंगे ए और बी स्क्वायर मैट्रिक्स है सेम ऑर्डर की, बात खत्म, option B correct, square matrix of same order, खत्म बात, नकली। जल्दी से बताइए, कहता है वन टू थ्री, बेटा वन टू थ्री एक मैट्रिक्स है, वन टू थ्री को मल्टीप्लाई करा है बी मैट्रिक्स के साथ, तो आंसर तीन चार मिला है, ऑर्डर बताना है। ऑर्डर पे देखिए, सोचिए ऑर्डर पे क्वेश्चन आए हुए हैं पेपर में, ऐसे जितने मैंने क्वेश्चन कराए सात आठ, ये सारे क्वेश्चन ऑर्डर पर आए हुए हैं। ऑर्डर के बाद हम सिमेट्रिक, स्क्यू सिमेट्रिक, इन सब चीजों पर भी क्वेश्चन आते हैं, वो करेंगे। हर टॉपिक के साथ साथ क्वेश्चन करते जाएंगे, हर टॉपिक उसके साथ क्वेश्चन, दूसरा टॉपिक उसके साथ के क्वेश्चन। जल्दी बताइए आंसर क्या होगा, मेक इट फास्ट, बोलो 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 जल्दी बोलो, कैसे करेंगे इसको। अच्छा बी, ओके चेक करते हैं भाई। पहला मैट्रिक्स है जिसका ऑर्डर जो रहेगा वो कितना रहेगा, ए को मान लेते हैं वन बाई थ्री का, बी का ऑर्डर मुझे नहीं पता, लेकिन उसने बता, बोला है कि जो ए बी है, this is your answer, A B मान सकते हैं इसको, ये जो ए बी आंसर है, ये आंसर जो आपका आया है इसका ऑर्डर वन बाई टू का है। तो आप देख के पता लगा सकते हो कि ये सेम रहा होगा, पहला रूल ये होता है, और दूसरा रूल ये होता है कि यहां पर आप यहां से टेप के लाए होंगे एलिमेंट, यानी बी का जो ऑर्डर है वो तीन बाई दो का रहा होगा। ठीक है भाई, आगे बढ़ते हैं। सेम क्वेश्चन गलती से रिपीट हो गया तो मैं लिख देता हूं, क्योंकि जब पीपीटी, पीडीएफ आपको मिलेगी तब आपको दिख जाएगा रिपीटेड है, प्रीवियस वाला, प्रीवियस वाला। ये रहा क्वेश्चन, स्क्वायर निकालना है, यानी मल्टीप्लीकेशन पे एक सवाल, हाउ वी कैन मल्टीप्लाई.
सर ए इंटू ए करेंगे, ए स्क्वायर का मतलब तो यही होता है ए इंटू ए। ए कितना है? Iota zero zero iota, A square iota zero zero iota, ठीक है। तो ये बहुत छोटे छोटे क्वेश्चन है बट पेपर में आए हुए हैं। एरोप्लेन उड़ा, एरोप्लेन क्रैश, ऐसे ही पढ़ा था भाई, क्या होगा? आयोटा स्क्वायर प्लस जीरो, फिर दोबारा से एरोप्लेन को उड़ाएंगे, दोबारा से क्रैश कराएंगे, जीरो प्लस जीरो, फिर एरोप्लेन उड़ेगा, फिर एरोप्लेन क्रैश होगा, यानी जीरो प्लस जीरो, फिर एरोप्लेन उड़ेगा, फिर क्रैश होगा, यानी zero plus iota square. Iota square की value minus one zero zero minus one, ये आंसर आ गया minus one zero zero minus one minus one zero zero minus one. Option B is correct, शाबाश। अगला सवाल बेटा, बहुत बढ़िया क्वेश्चन है, दो क्वेश्चन है, डायरेक्शन क्वेश्चन है, गलती से लिख दिया है, दो क्वेश्चन है इसके ऊपर, जल्दी से करिए, ऑर्डर पे है क्वेश्चन भी, बढ़िया आंसर बताइए पहले वाले का। Restriction on N K P so that P Y plus W, ये जो भी है गंध, इसकी वैल्यू बताइए। देखिए भाई क्या आंसर होगा एक बार जल्दी से। सर उसने बोला X Y Z W, P Y, P का ऑर्डर कितना है और वाई मिक्स कर रखा है अभी ये क्वेश्चन, मतलब मल्टीप्लिकेशन और एडिशन का मिक्सअप करके दिया है। जैसे अभी हम कर रहे थे ना मल्टीप्लिकेशन और एडिशन का मिक्सअप, तो मिक्स ऐसे कर दिया उसने, एक ही क्वेश्चन में मिक्स कर दिया, ठीक है। तो P का ऑर्डर लिखेंगे, देखिए P last वाला है, लास्ट वाले का ऑर्डर बिल्कुल लास्ट वाला होगा, यानी P by K, P by K लिख दीजिए। Y, Y second वाला है तो सेकंड वाले का ऑर्डर क्या होगा, सेकंड वाले का ऑर्डर थ्री बाई के है ना। उसके बाद लिखा है W, W L second last, second last का ऑर्डर क्या होगा, सेकंड लास्ट होगा एन बाई थ्री, और Y, Y का ऑर्डर तो थ्री बाई के है ही, ठीक है। अब हम कहेंगे सर रूल ये कहता है कि जो से ये दोनों सेम होने चाहिए, यानी के की वैल्यू मुझे यहाँ पे पता लगी तीन के बराबर है। तो अगर मैं पी वाई करता हूं तो that is P by K correct, plus W Y करता हूं तो that is N by K. लेकिन मुझे पता है के की वैल्यू तीन है, तो मैंने कह दिया पी वाई जो है वो पी बाई तीन प्लस डब्ल्यू वाई जो है वो एन बाई तीन के बराबर है। लेकिन हमें पता है कि ये दोनों मैट्रिक्स आपस में ऐड हो रही हैं, ऐड होने का मतलब है कि पी बाई तीन जो है वो एन बाई तीन के बराबर रहा होगा, पी बाई तीन और एन बाई तीन दोनों बराबर होंगे, यानी कि पी जो है वो एन के बराबर रहा होगा। तो मैं कह सकता हूं पी जो है वो एन के बराबर रहा होगा, के जो है वो तीन के बराबर रहा होगा, खत्म। ऑप्शन ए इज करेक्ट हो गया ना। मस्त क्वेश्चन था, रापचिक, नकली, घटिया। अगला, एन तो पी के बराबर है, ये तो हमने पीछे निकाल लिया भाई, ये के बता रहे हैं। कह रहा है इफ एन बराबर पी, ये तो हमने निकाल लिया, इफ क्या सच्ची में है। कह रहा है seven x minus Seven x minus five z. बेटा देखो इससे सात से कोई फर्क नहीं पड़ेगा, एक्स का जो ऑर्डर है वो लिख दीजिए, the x order is two by n minus पांच, जेड का ऑर्डर क्या है, जेड का जेड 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 तीसरे नंबर पे एक दो तीन, यानी two by p, two by p. तो हमें पता है ये दोनों का ऑर्डर सेम रहा होगा, तो हम कह सकते हैं टू बाई एन जो है वो टू बाई पी के बराबर होगा। तो क्या आंसर आएगा? ऑब्वियसली आंसर आएगा टू बाई एन, क्योंकि जो इसका ऑर्डर आएगा वो या तो टू बाई एन आएगा या टू बाई पी आएगा। तो टू बाई एन हमारे पास अवेलेबल है, टू बाई पी अवेलेबल नहीं है, तो ऑप्शन नंबर बी is correct. इतना नकली था सर। अब हमारा एक टॉपिक कंप्लीट हो गया, order, order of matrix and multiplication. इस पे जितने क्वेश्चन आए थे मैंने सारे करा दिए, बट 2023 के क्वेश्चन एज अ टेस्ट हम करेंगे। मैट्रिक्स बड़ा नहीं है, डिटर्मिनेंट भी इतना बड़ा नहीं है, मैंने पहले ही बोली थी मैट्रिक्स डिटर्मिनेंट आपको कम समय में खत्म हो जाएगा, ठीक है। यहां तक सबको समझ आ गया? एक बार सारे बच्चे ओके रिपोर्ट मामला लिख दो अगर क्लियर है तो। हम शुरू करते हैं फटाफट से। ट्रांसपोज, मैट्रिक्स में दो ही टॉपिक है, इनवर्स टॉपिक हम डिटर्मिनेंट में पढ़ेंगे, मैट्रिक्स में नहीं पढ़ेंगे, और एरिया वेरिया भी हम उसी में पढ़ेंगे डिटर्मिनेंट में, ठीक है। बट एरिया की तो अपने को जरूरत है नहीं। ओके शाबाश। चलो ट्रांसपोज के बारे में समझते हैं। बेटा ये कौन सा पोज है? ट्रांसपोज ये कौन सा पोज है भाई? ये कोई पोज नहीं है। जब हमारा, हम ट्रांसपोज का मतलब है कि एक ए मैट्रिक्स है 1 2 3 4 5 6, तो हमने कुछ नहीं करना, हमने कर दिया इसका ट्रांसपोज। ट्रांसपोज का मतलब है सर रो को कॉलम में लिख दो, रो में लिखा है कॉलम में लिख दो 1 2, सर रो में लिखा है कॉलम में लिख दो 3 4, सर रो में लिखा है कॉलम में लिख दो 5 6, खत्म, बन गया ट्रांसपोज। तो ट्रांसपोज सो नकली यार, इट इज सो नकली, सो घटिया। अब ट्रांसपोज के अंदर उसकी मासी का लड़का आता है। अच्छा ट्रांसपोज पॉसिबल है, possible for any type of matrix, any type of matrix, मतलब सिर्फ स्क्वायर मैट्रिक्स के लिए पॉसिबल नहीं है, हर तरीके की मैट्रिक्स के लिए पॉसिबल है। ये स्टेटमेंट याद रखना, पेपर में पूछ सकता है, कंसीडर द फॉलोइंग स्टेटमेंट। बोलो क्लियर है? ओके रिपोर्ट मामला। चलो भाई मामला आगे बढ़ाते हैं। Symmetric, symmetric it is possible only for, only possible in square matrix. Symmetric possible है सिर्फ सिर्फ स्क्वायर मैट्रिक्स में, ये स्क्वायर मैट्रिक्स में पॉसिबल है, ठीक है। देखिए कोई भी सिमेट्रिक मैट्रिक्स तब सिमेट्रिक कहलाती है अगर उसका ए जो है ए ट्रांसपोज के बराबर हो, then A is symmetric matrix. तब आप ए को कह सकते हैं ए कैसी मैट्रिक्स है हमारी, सिमेट्रिक। क्लियर है?
अच्छा, अगर हमारा ए ए ट्रांसपोज के बराबर नहीं है तो हमारी मैट्रिक्स सिमेट्रिक नहीं है, बट किसी भी मैट्रिक्स को सिमेट्रिक बनाया जा सकता है। पहले एग्जांपल देख लो। जैसे मैंने बोला ए बराबर 1 2 0 2 5 6 0 6 3, ये तो आपने क्या किया, ए ट्रांसपोज किया। ए ट्रांसपोज क्या है, जो पहली रो है उसको पहले कॉलम में लिख देंगे, जो दूसरी रो है उसको दूसरे कॉलम में लिख देंगे, जो तीसरी रो है उसको तीसरे कॉलम में लिख देंगे। हमें दिख रहा है सिंस ए बराबर ए ट्रांसपोज, तो देयरफॉर ए इज सिमेट्रिक। देखिए होता क्या है, एक समझने वाली बात है, हमेशा डायगोनल चेंज नहीं होता, कब डायगोनल कभी भी चेंज नहीं होता, डायगोनल अपनी पोजीशन हमेशा सेम रखता है, डायगोनल की पोजीशन कभी भी नहीं बदलेगी, बाकी सब एलिमेंट अपनी जगह बदलते हैं। क्लियर है ये चीज? ठीक है। अच्छा, किसी भी मैट्रिक्स को, अच्छा आप देख के बताइए क्या बी सिमेट्रिक है, यस और नो मेरे को आंसर देना, ठीक है। 1 2 3 2 5 1 6 7 2, क्या ये एक सिमेट्रिक मैट्रिक्स है? Is B is a symmetric और नॉट? बी एक सिमेट्रिक मैट्रिक्स है, यस और नो। यस के लिए वाई यूज कर सकते हैं, नो के लिए एन। क्या डाउट है भाई तनिष, बोल मेरे भाई। नो सिमेट्रिक, यस नहीं, शाबाश, बहुत बढ़िया। तो सभी बच्चों ने यह पहचान लिया कि ये एक सिमेट्रिक मैट्रिक्स नहीं है, बहुत बढ़िया। अगर सिमेट्रिक नहीं है तो इसको सिमेट्रिक बनाया जा सकता है किसी भी मैट्रिक्स में। Since B is not a, B is not a symmetric matrix, B symmetric नहीं है, ठीक है। अगर बी सिमेट्रिक मैट्रिक्स नहीं है, मेरी बात सुनना जरा ध्यान से, मैं क्या कह रहा हूं, तो आप इसको बना सकते हैं, आप कहेंगे formation of symmetric, formation of symmetric matrix. आप किसी भी मैट्रिक्स को सिमेट्रिक कैसे बनाते हैं, ध्यान से सुनिए। If we calculate in any square matrix, <clears throat> in any square matrix, किसी भी स्क्वायर मैट्रिक्स में, ध्यान सुनना बेटा मैं क्या कह रहा हूं, in any square matrix if we solve, अगर हम सॉल्व कर दें a प्लस ए ट्रांसपोज या b प्लस बी ट्रांसपोज या c plus c transpose, your answer is always, answer is always symmetric.
ठीक है, आंसर क्या आएगा? हमेशा सिमेट्रिक आएगा। बहुत बच्चों के माइंड में होगा कि सर नहीं, यहां पर क्या होता है, उनके मन में होता है कि सर नहीं, यहां पर वन बाई टू भी लिखा होता है। बेटा वन बाई टू कॉन्स्टेंट है, अगर आप लिख रहे हो नहीं लिख रहे हो उससे कोई फर्क नहीं पड़ता। वो बोर्ड्स के अंदर एक क्वेश्चन आता है कि express the matrix A as the sum of symmetric and skew symmetric matrix. हम एक्सप्रेस करने नहीं निकले हैं इसको, हम सिर्फ इसको बता रहे हैं कि कौन सी मैट्रिक्स हमारी सिमेट्रिक है, कौन सी मैट्रिक्स सिमेट्रिक नहीं है। बिल्कुल ओके रिपोर्ट, ठीक है, आगे बढ़े, शाबाश। तो याद रखिएगा ये हमेशा सिर्फ और सिर्फ किसमें पॉसिबल है, स्क्वायर मैट्रिक्स में पॉसिबल है। अच्छा, अगर मैं आपसे बात करूं skew symmetric, it is also possible in, also possible in square matrix, ये भी स्क्वायर मैट्रिक्स में ही पॉसिबल है, स्क्वायर मैट्रिक्स। अच्छा, एक बात को ध्यान से सुनेंगे मेरी सारे, ये भी स्क्वायर मैट्रिक्स में पॉसिबल है, बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है। स्क्यू सिमेट्रिक मैट्रिक्स का हर डायगोनल जीरो होता है, लेकिन अभी वो स्टेटमेंट हम बिल्कुल लास्ट में लिखेंगे, पहले हम समझते हैं कि स्क्वायर स्क्यू सिमेट्रिक क्या होती है। अगर मैं बोलूं ए बराबर negative A transpose, then A is skew symmetric matrix. ये कैसी मैट्रिक्स है? स्क्यू सिमेट्रिक मैट्रिक्स है। ठीक है भाई, जैसे आपको बोला जाए बेटा पूरा जितना मैं पढ़ा रहा हूं अगर आप उतना पढ़ लेते हो ना, उसके बाद मैं आपको चैलेंज दूंगा 2015 से लेकर 2023 तक का एक एक क्वेश्चन आप सॉल्व करके देख लो, एक सिंगल क्वेश्चन ऐसा नहीं होगा जो आप मिस कर दो, सारे सवाल आप लगा दोगे, गारंटी है मेरी। तेईस दो हजार तेईस का तो मैं आपको आज टेस्ट करवाऊंगा यहाँ पे कि देखो भाई दो, 2023 में ये सवाल आए थे, चलो टेस्ट करते हैं जितना हमने पढ़ा है, क्या उनको पढ़ने के बाद हम इन क्वेश्चंस को कर पा रहे नहीं कर पा रहे। तो शिद्दत से बैठना, और अच्छी बात यह है तीन से साढ़े तीन घंटे में चैप्टर कंप्लीट हो जाता है, ये ज्यादा लंबा नहीं चलेगा मैट्रिक्स डिटर्मिनेंट, और दस सवाल इससे आते हैं। और आपको मैंने पहले ही बोला प्रोबेबिलिटी स्टैटिस्टिक्स में से कम से कम आज तक मैंने 2015-16 से मैंने जो देखे हैं 18 क्वेश्चन मिनिमम और मैक्सिमम क्वेश्चन जो देखे हैं 22 क्वेश्चन, 21 या 21 क्वेश्चन देखे हैं, तो 18 से 21 क्वेश्चन वहां पर आते हैं। शिद्दत से बैठो, अच्छे से पढ़ो, पेपर 100% निकलेगा। शक्ति बैच में हम लोग पूरा पढ़ा रहे हैं, मतलब अगर मैं आपको पढ़ा रहा हूं ना तो मैं पूरा पढ़ा रहा हूं कि यार प्रोबेबिलिटी कराया, पहले प्रोबेबिलिटी स्टैट्स करा रहा हूं मैं आपको, या मैंने उससे पहले जो आपको चैप्टर कराया वे, वे, वेक्टर थ्री डी, उसके भी हमेशा चौदह पंद्रह सवाल आपको दिख ही रहे होंगे हर पेपर में, तेरह चौदह चौदह पंद्रह सवाल दिखते ही दिखते हैं। तो चौदह पंद्रह क्वेश्चन का वो, बीस क्वेश्चन का ये, मतलब बीस क्वेश्चन का आपका प्रोबेबिलिटी, चौदह वहां, चौदह वहां ले लो, दस यहां मान लो, तो लगभग आपके नाना करते आप ये देखो ना, आपने वेक्टर थ्री डी पढ़ा चौदह पंद्रह क्वेश्चन का, मैंने पहले ही बोला आपको, प्रोबेबिलिटी पढ़ रहे हो आप अट्ठारह, अट्ठारह से बीस क्वेश्चन, और यहां पर आप पढ़ रहे हो आठ से दस क्वेश्चन का चैप्टर। तो हायर साइड अगर आप देखें तो पैंतालीस क्वेश्चन आप हायर साइड पे कर चुके हो खत्म।
और मिनिमम साइड पे अगर मैं देखूं तो दो, दो चार और एक, पांच कम कर दो यानी चालीस क्वेश्चन, तो चालीस से पैंतालीस क्वेश्चन तक का मामला अभी तक आपका ओके रिपीट हो गया। और जो बच्चा अड़तालीस क्वेश्चन सही कर आएगा एनडीए के पेपर में, उसका मैथ्स हंड्रेड परसेंट निकल जाएगा अगर जीएटी को निकाल देता है तो। तो प्लीज ये रिक्वेस्ट है मेरी, क्योंकि अभी मैंने आगे और भी चैप्टर कराने हैं, जैसे कोनिक स्ट्रेट लाइन बताना है, कोनिक स्ट्रेट लाइन भी पढ़ाऊंगा, permutation combination binomial theorem logarithm binary ये सारे भी कराऊंगा। तो ट्रिग्नोमेट्री, भाई trigonometry inverse trigo height and distance, इसको मिला के बीस सवाल तो पक्के आते हैं। तो आप नाना करते अगर आप शक्ति बैच से अच्छे से पढ़ लेते हो तो आप आराम से अपनी कम से कम सत्तर से अस्सी क्वेश्चन की प्रिपरेशन करके जा रहे हो। और एनडीए का जो टॉपर है ना, वो टॉपर वो होता है जिसकी आज एनडीए का टॉपर देखो सिक्सटी फाइव परसेंट पे रैंक वन होता है होल्डर, रैंक वन जिसकी आती है वो सिक्सटी सिक्सटी फाइव परसेंट के बीच में स्कोर करके आया होता है लड़का। तो सिक्सटी परसेंट का मतलब अगर आप देखें तो बहत्तर क्वेश्चन होता है, और पैंसठ परसेंट आप देखें तो आपके पास सिक्सटी एट के आसपास क्वेश्चन बनेंगे लगभग। तो सिक्सटी से सिक्सटी एट के क्वेश्चन अगर आप करके आ रहे हो, बारह पंजे साठ, छह, साठ से छियासठ क्वेश्चन अगर आपको करके आ रहे हो, मतलब कर जाओ सही और बाकियों को छोड़ भी दो, तो आपका हंड्रेड परसेंट पेपर निकलेगा, रैंक भी निकलेगी। तो ये बैच आपके लिए, जैसे कुछ बच्चे आते हैं पढ़ते हैं अच्छे से आगे बढ़ते हैं, लेकिन कुछ बच्चे आते हैं मस्ती करने के लिए, ये बैच आपका रैंक होल्डर बैच है जो आपको रैंक दिला देगा। पीडब्ल्यू कभी भी ऐसे नहीं करता कि भाई आपको, हम जैसे पेड बैच आप पेड में पढ़ रहे हो, ठीक है, वहां पे हमारे पास चार पांच महीने होते हैं पढ़ाने के लिए, यहाँ पे अपने पास घंटे हैं बहुत ज्यादा ज्यादा जिसमें हम पूरी मेहनत कर रहे हैं आपके साथ। भाई मैंने पहला जो बैच वेक्टर थ्री डी की क्लास की साढ़े पांच घंटे की रही, प्रोबेबिलिटी स्टैटिस्टिक्स की क्लास की साढ़े पांच घंटे की रही, फिर भी मैंने बोला कि अभी एक घंटे का टॉपिक बचा है हमारा। तो यार शिद्दत से अगर करोगे ना तो आपका पेपर कोई नहीं रोक सकता। एक महीना आपकी जिंदगी बदल सकती है, ये ध्यान रखो। अगर आप एक महीना, भाई आपका एनडीए का पेपर कब है यार, अप्रैल में मान लो आपके पास चालीस पैंतालीस दिन है टोटल मान के चल लेते हैं, अभी तक मैक्सिमम पढ़े हैं तो। तो ये पैंतालीस दिन अगर आपने शिद्दत से मेहनत कर ली तो अपनी जिंदगी के आगे के पैंतालीस साल और पूरी जिंदगी अपनी संवार लोगे, अपने माँ बाप के लिए कुछ कर जाओगे, आपको कुछ सोचना नहीं पड़ेगा। यानी यार लग के जब भी आपका मन करे ना, जब भी मन करे घूमने जाना है, दोस्त के पास जाना है, मेरा माइंड डाइवर्ट हो रहा है, आप बस एक ही बात सोचो कि ये पैंतालीस दिन। मैं ये भी बता देता हूं, ये जो मंथ होता है ना मार्च का, ये बहुत गंदा महीना होता है, क्योंकि इसमें ना सीजन चेंज हो रहा होता है, तो यहाँ पे बीमार होने के चांसेस भी हमारे ज्यादा होते हैं।
उसके बाद आलस आने के चांसेस भी ज्यादा होते हैं, क्योंकि हमारी बॉडी जो है वो सर्दी से गर्मी में आ रही होती है इंडियन क्लाइमेट के अनुसार। तो इंडियन क्लाइमेट के अनुसार जब वो सर्दी से गर्मी में आ रही होती है ना, तो हमारे साथ क्या होता है, हमारी बॉडी अडप्ट नहीं होती गर्मी के लिए, तो बॉडी को टाइम लगता है सेल्स को चेंज होने में, तो उस वजह से हमारे को थोड़ा आलसपना आता है। तो आपको तब हमेशा एक ही बात सोचनी है कि पता है, जब भाई हम टीचर हैं, हम पढ़ाते हैं साढ़े पांच घंटे कंटिन्यू पढ़ाना, यार बहुत तगड़ी वो चाहिए, मतलब बहुत तगड़ा वो होनी चाहिए यार, यार हालत खराब हो जाती है। <clears throat> लेकिन हम क्या सोचते हैं पता है कि यार बस ये एक दो घंटे और पढ़ा ले, बच्चे का पेपर निकल जाएगा, बस यार ये एक दो घंटे पढ़ा ले, ये बच्चा पेपर निकाल देगा, अरे ये पढ़ जाएंगे, ये कर जाएंगे, अरे कर दे यार कर दे, चल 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 भाई चल खड़ा हो। अपने आप से अपने मन में ये बात बोलते हैं। तो आपको भी ऐसे ही बोलना है अपने मन में और अपने दिल में यही बात बोलनी है बार बार, यही जज्बे के साथ, यही जुनून के साथ कि चल भाई चल, उठ उठ बंदिया, अब तो कर दे काम। तो बेटा, और बहुत बच्चे कहते हैं सर मोटिवेट करो, बेटा motivation is nothing, inspiration is permanent. भाई मोटिवेट तो आप पूरी मूवी देखी आप पैरा कमांडो बनने जाओगे, स्पेशल 26 देते हो सर सीबीआई में जाएंगे, कोई और मूवी देख ले अक्षय कुमार की सर इंस्पेक्टर बनेंगे हम। तो ऐसे थोड़ी होता है। आप अपने आप को इंस्पायर कर सकते हो अपनी फैमिली को देखकर, अपने मम्मी और अपने पापा को देखकर। आपके घर में आपकी इंस्पिरेशन, आपको बाहर जाने की जरूरत ही नहीं। लेकिन प्रॉब्लम ये ना कि हम लोगों की आदत ये है, घर की मुर्गी दाल बराबर, हम तो यही लेके चलेंगे कि भाई साहब जो इंस्पिरेशन है हमारी उनको तो हम पूछते नहीं। चलो ठीक है आगे बढ़ते हैं, नहीं तो हम लोग, मैं बह जाऊंगा भावनाओं में, जैसे मैं हर बार बोलता हूं। ठीक है चलो इधर देखो, कोई बात नहीं। तो साथ साथ पढ़ते रहो बेटा, पढ़ने के साथ साथ ना आगे बढ़ना बहुत जरूरी है। जैसे A equal to minus A transpose then A skew symmetric matrix. मैंने बोला एक मैट्रिक्स है A zero five one minus five zero two minus one minus two zero. तो आपने इसका ट्रांसपोज किया, जैसे ही आप इसका ट्रांसपोज करते हैं आपको दिखता है जीरो, जो रो में लिखा है वो आपने कॉलम में लिख दिया, जो सेकंड रो में लिखा है वो आपने सेकंड कॉलम में लिख दिया, जो थर्ड रो में लिखा है आपने थर्ड कॉलम में लिख दिया। अब पूरे में से आपने नेगेटिव को कॉमन ले लिया, जीरो माइनस पांच माइनस एक, पांच एक जीरो दो माइनस दो जीरो, क्योंकि नेगेटिव तो ऐसे ही कॉमन लेंगे। तो हम कह सकते हैं नेगेटिव को अगर मैं उधर ले जाऊं या फिर नहीं भी लेके जाऊं तो मैं कह सकता हूं ए की power A transpose is equal to minus A, और नेगेटिव को उधर कर दो तो A equal to minus A transpose अगर आ गया तो हम कह सकते हैं A is a skew symmetric matrix. But सारी मैट्रिक्स स्क्यू सिमेट्रिक नहीं होती है, ठीक है, बट हर मैट्रिक्स को स्क्यू सिमेट्रिक बनाया जा सकता है। कैसे? जैसे मैंने बोला एक मैट्रिक्स है B that is equals to zero two three five six two one one zero, ठीक है। If we calculate, if we calculate.
B minus B transpose, so जो भी आंसर आपका आएगा, the answer is always always skew symmetric. ये हमेशा क्या होगा? स्क्यू सिमेट्रिक होगा, गारंटी के साथ। तो इंपॉर्टेंट पॉइंट एक याद रखना है सभी बच्चों को, जो मैं बता रहा हूं, नोट पॉइंट मैंने आपको बोला था कि बताऊंगा, वो नोट पॉइंट सभी को याद रखना है कि नोट लिख लीजिए एक, नोट इज, ध्यान से सुनना बेटा, diagonal of, diagonal of every skew symmetric matrix, skew symmetric matrix are always zero. Matrix, matrix is always zero, हमेशा जीरो होंगे। तो ईच एलिमेंट ऑफ डायगोनल हमेशा क्या रहेगा बेटा? शून्य रहेगा और कुछ नहीं रहेगा। डायगोनल, स्क्यू सिमेट्रिक मैट्रिक्स में कंसीडर तो फॉलोइंग स्टेटमेंट पे पूछता है ये बात, ठीक है, कि डायगोनल जीरो ही। हाँ आयुष भोला, बिल्कुल गारंटी है कि हमेशा जीरो ही होगा, अदर देन जीरो नहीं होगा मेरे भाई, गारंटी है इस बात की। Rules of skew symmetric and symmetric बेटा ये uh, वही वाले रूल्स थे, बट ठीक है, एक मिनट रुकना जरा, अगर हाँ यहां नहीं लिख पाए मैंने, इससे देख लो। रूल नंबर वन, अगर आप प्लस कर रहे हो दो मैट्रिक्स को और ऐसे ट्रांसपोज कर रहे हो तो बेटा इसे अलग अलग किया जा सकता है, है ना। याद है कम्यूटेटिव एसोसिएटिव करके कुछ पढ़ा था आपने, और माइनस का केस है तो माइनस कर देंगे। सेकंड, अगर मैं बोलूं ए बी का ट्रांसपोज है तो आप उसे बी ट्रांसपोज ए ट्रांसपोज भी लिख सकते हैं, डैश से भी ट्रांसपोज को डिनोट किया जाता है, ठीक है भाई। रूल नंबर थ्री, अगर मैं बोलूं ए बी सी का ट्रांसपोज तो आप उसे बोल सकते हैं C transpose B transpose A transpose. बोलो क्लियर है? ये तीनों रूल के हिसाब से काम चला सकते हैं हम, चला के सकते हैं, दौड़ा देंगे हम इसके अंदर। Reverse law in multiply, yes, ये बात याद रखना हमेशा और हमेशा। सर इस पे क्वेश्चन कैसे आएगा कि किसी भी मैट्रिक्स को स्क्यू सिमेट्रिक कैसे बनाना? बेटा एक बच्चे ने सवाल किया, बहुत प्यारा सवाल किया है कि सर क्वेश्चन कैसे आएगा कि किसी भी मैट्रिक्स को स्क्यू सिमेट्रिक बनाना है या कैसे बनाना? नहीं बेटा ऐसा कुछ नहीं आएगा, आपको पहचानना होगा, बट रूल याद इसलिए रखने, पेपर में कंसीडर द फॉलोइंग स्टेटमेंट में पूछ सकता है, ठीक है। तो ये बात याद रखना, इसलिए मैंने पढ़ाया, और कोई कारण नहीं है। रूल नंबर फोर, अगर आपने किसी भी ट्रांसपोज का ट्रांसपोज कर दिया तो वापस वही मैट्रिक्स मिल जाएगी। जो बच्चे ये जानना चाहते हैं कैसा क्वेश्चन आएगा, अभी क्वेश्चन की लाइन लग जाएगी, आपको पता लग जाएगा कैसा क्वेश्चन आएगा, ठीक है। देखो कुछ और भी इंपॉर्टेंट रूल्स हैं, ये इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं, बेसिकली रूल्स नहीं है। जैसे ए और बी दो सिमेट्रिक मैट्रिक्स हैं, तो A B minus B A is always skew symmetric matrix. बेटा ये तो होगी लैंग्वेज, एक बार ही समझ लीजिए मैथमेटिकल टर्म्स में, मैथमेटिकली बता रहा हूं आपको, व्हाइट में नहीं लिखता, व्हाइट तो है ही ना। तो हम कहेंगे मैथमेटिकली इन मैथ्स फॉर्म या मैथमेटिकली, देखिए जरा बेटा, हम कह सकते हैं कि ए मैट्रिक्स और बी मैट्रिक्स सिमेट्रिक है, ए और बी दोनों सिमेट्रिक मैट्रिक्स हैं, करेक्ट। इफ कह देते हैं, इफ, तो आप कहेंगे then A B minus B A is, is मतलब is equal to minus A B minus B A का होल ट्रांसपोज, क्योंकि वो उसका नेगेटिव का ट्रांसपोज के बराबर होगा। तो ये स्टेटमेंट मैथ्स की फॉर्म में आपको याद होनी चाहिए और ऊपर मैंने सब्जेक्टिव फॉर्म में लिख दी है, ठीक है। देखना जरा बेटा, the matrix B transpose A B symmetric और skew symmetric according to A symmetric और स्क्यू सिमेट्रिक। फिर से मैथमेटिकली देख लीजिए जरा, एम फॉर मैथमेटिकली। उसने क्या बोला, B transpose A B symmetric होगा, बी ट्रांसपोज ए बी हमेशा बराबर होगा बी ट्रांसपोज ए बी के ट्रांसपोज के बराबर if A equal to A transpose, अगर ए ए ट्रांसपोज के बराबर है तो, ठीक है। B transpose A B negative होगा उसके अगर, अगर ए जो है वो स्क्यू सिमेट्रिक है। बोलो ये वाली पॉइंट क्लियर है दोनों के दोनों, यस और नो? बिल्कुल ओके, रिपोर्ट क्लियर है, हो गया भाई, बोलो क्लियर है सभी बच्चों को एकदम मस्त, दोनों पॉइंट क्लियर है, मक्खन तरीके से क्लियर है, ओके रिपोर्ट मामला कह सकते हैं भाई, कोई दिक्कत परेशानी है ना भाई, कोई दुख दर्द पीड़ा है तो नहीं, कोई कीड़ा। थर्ड देखिए, third point, mathematically third point को डिनोट करते हैं। ए और बी सिमेट्रिक है of same order then A B symmetric if and only if A and B are commute, that is A B बराबर बी है। देखो उसने बोला है इफ ए ट्रांसपोज ए के बराबर है, बी ट्रांसपोज बी के बराबर है and A B B A के बराबर है, ये गिवन है, तो आप कह सकते हैं then A B equal to बी ए का transpose, A B is A B का ट्रांसपोज। तो ये स्टेटमेंट में सीधे सीधे सवाल आ सकते हैं, ठीक है। इसके अंदर कुछ नहीं करना आपने, सीधा वैल्यू पूछ लेगा, उन वैल्यू को याद करो, फॉर्मूला है याद कीजिए, सीधा फॉर्मूला पूछेगा। कंसीडर द फॉलोइंग स्टेटमेंट, आपने यस और नो लिखना है, बात खत्म। कैसे पूछ लेगा, पहले वाले में कहेगा ए ए ट्रांसपोज के बराबर है, बी बी ट्रांसपोज के बराबर है, तो आप बोलेंगे A B minus B A जो है वो negative of A B minus B A के ट्रांसपोज के बराबर होगा, खत्म बात। मैथमेटिकली बोल देगा बी ट्रांसपोज ए बी जो है वो इसके ट्रांसपोज के बराबर होगा अगर ए ए ट्रांसपोज के बराबर है। तो कंसीडर द फॉलोइंग स्टेटमेंट में आएगा, अगर नेगेटिव है तो ये भी नेगेटिव होगा, बात खत्म। तो ऐसे याद करना है। अब यहां पर अगर ये तीन चीजें हैं तो आप कह सकते हैं ए बी जो है वो ए बी के ट्रांसपोज के बराबर होगा। बोलो क्लियर है? मक्खन सिर्फ याद कीजिए, फॉर्मूले को लर्न कीजिए, कंसीडर द फॉलोइंग स्टेटमेंट के लिए इंपॉर्टेंट पॉइंट है, इसलिए पढ़ाए हैं और कोई कारण नहीं है। क्वेश्चन शुरू कर सकते हैं। ये आई थिंक 2018 या 19 के पेपर का आया हुआ सवाल है। देखिए ये वैल्यू यहां लिखी हुई है, इसको मैं यहां लिख देता हूं, थोड़ा ना जगह का अभाव होगा तो इसलिए वैल्यू चेंज हो गई। यहाँ पे चेंज क्या हुई है, अल्फा बीटा वन बीटा। अब क्वेश्चन में ये बोला है, चलो चलो ट्राई करो जल्दी से फटाफट से। क्वेश्चन में बोला है इसकी वैल्यू बताइए जल्दी से, किसके बराबर होगा। थोड़ा सा आपको ना कॉम्प्लेक्स नंबर का ओमेगा वाला कंसेप्ट आना चाहिए, उसके हिसाब से कर पाओगे। मल्टीप्लाई कर दो पहले, तो मल्टीप्लाई करोगे क्या आएगा, अल्फा प्लस बीटा, फिर क्या होगा बीटा प्लस बीटा स्क्वायर, फिर क्या होगा अल्फा स्क्वायर प्लस अल्फा, फिर क्या होगा alpha beta plus alpha beta, यानी टू अल्फा बीटा, वो दिक्कत नहीं है, ठीक है। अब उसने बोला ये हमारी इक्वेशन है, अल्फा और बीटा इसके रूट्स हैं। What is the meaning of roots? Meaning of root क्या होता है भाई, याद दिला दूं आपको। मीनिंग ऑफ रूट का मतलब है कि आप कह सकते हैं अल्फा स्क्वायर, देखो आप यहां पे दो तीन बातें कर सकते हैं। एक तो quadratic formula tenth class, tenth class के फॉर्मूले के according sum of root is equal to minus b by a, product of root equal to c by a. भाई ऐसे ही होते था, a x square plus b x plus c बराबर जीरो, एक क्वाड्रेटिक इक्वेशन होती तो दसवीं में फॉर्मूला पढ़ा था, alpha plus beta minus b by a, alpha into beta जो है वो सी बाई ए के बराबर होता है, तो सी बाई ए मतलब वन बाई वन। चलो ठीक है, point number one. Point number two, ये हो गया पॉइंट वन, ठीक है। पॉइंट नंबर टू आपको क्या समझ आता है, x square plus x plus one equal to zero. मैंने बोला अल्फा और बीटा इसके दो रूट है, मतलब एक्स की वैल्यू अल्फा आई होगी और बीटा आई होगी, ऐसे ही करेंगे। यानी आप ये भी कह सकते हैं कि alpha square plus alpha plus one equal to zero, और आप ये भी कह सकते हैं कि beta square plus beta plus one equal to zero, क्योंकि ये दोनों वैल्यू एक्स की ही है।
कह सकते हैं। तो ये दोनों बातें, एक ये और एक ये, ये आपको कॉपी में नहीं लिखनी होती जब आप पेपर दे रहे हैं, तो आपको दिमाग में डालनी है ये बात, ये आपके दिमाग में लिखी होनी चाहिए सारा तामझाम, क्योंकि कुछ है ही नहीं ना इसमें। तो आपको पता लगना चाहिए भाई जब हमने क्वाड्रेटिक पढ़ा था टेंथ क्लास में, तो क्वाड्रेटिक में बोलता था कि अगर अल्फा और बीटा इसके रूट्स हैं तो हम कहते थे एक्स की वैल्यू अल्फा आ गई, एक्स की वैल्यू बीटा आ गई, तो एक्स की जगह अल्फा डाल सकते हैं, एक्स की जगह बीटा डाल सकते हैं। अब मैं इनके अंदर सिर्फ और सिर्फ तामझाम लगाऊंगा, वैल्यू लगाऊंगा और सॉल्व करूंगा। Sir alpha plus beta, sir यहां से चोरी कर लिया माइनस वन के बराबर। Sir beta plus beta square, sir beta plus beta square minus one के बराबर, भाई वन उधर चला जाएगा ना। Alpha square plus alpha, alpha square plus alpha, ये भी माइनस वन के बराबर। Alpha beta alpha beta, alpha beta कितना है वन के बराबर, तो वन प्लस वन, तो आंसर कितना आया minus one minus one minus one two, that is my required answer. अगर ये सब तामझाम दसवीं वाला मेरे दिमाग में है तो मैं सिर्फ इतनी देर में इस सवाल को करूंगा, ये तो आपको एक्सप्लेन करने के लिए बताया और कुछ नहीं है कारण। Option B is correct, NDA के पेपर में आया हुआ सवाल है सर, इतना प्यारा सवाल है, देख लो अब आप, है ना, कितना इजी क्वेश्चन है। Next sir, A is a matrix of order m by n, B is a matrix this such that this and this both defined, then what is the order of matrix? बेटा ये भी पेपर में आया हुआ सवाल है, पहले बता दूं, ठीक है, जल्दी करो। हाँ ओमेगा से कर लो डिफेंस एस्पिरेंट, बात एक ही है बेटा, नो डाउट ओमेगा से भी हो जाएगा। तो आप ओमेगा लेके चलोगे तब भी बात वही है, आपके दिमाग में रहना चाहिए कि omega square plus omega plus one, यानी कि अल्फा और बीटा को हम ओमेगा बोल सकते हैं, ठीक है, तो ओमेगा से भी चला सकते हो, आपकी अपनी चॉइस है, जिसको जैसे याद आए वैसे लगा लीजिए, ठीक है, करिए इसको, बताओ आंसर बताओ जल्दी से, बोलो बोलो, मुंह खोलो, आंसर बोलो जल्दी जल्दी मेरे भाई, जल्दी जल्दी क्वेश्चन लगाए। देखो भाई क्वेश्चन में बोला है A is a matrix of order m by n, A is a matrix of order m by n, B is a matrix such that, पता नहीं ऑर्डर क्या है। उसने बोला A B transpose and B transpose both exist. देखो उसने बोला, देखो बी का मैं ऑर्डर मान लेता हूं, ए का ऑर्डर उसने बोला एम बाई एन का है, मैंने बोल दिया बी का जो ऑर्डर है ना मुझे नहीं पता, मैंने पी बाई क्यू का मान लिया, तो जो बी ट्रांसपोज होगा उसका ऑर्डर क्या होगा भाई, उसका ऑर्डर क्या होगा, बी ट्रांसपोज का ऑर्डर क्यू बाई पी कह सकते हैं। तो हमने बोला बी ट्रांसपोज जो है that is equals to Q by P, तो ये दोनों सेम है, रूल वन मिल गया, क्यू और एन आपस में बराबर है। अच्छा दूसरी बात उसने मुझे क्या बोली है, ध्यान से सुनना भाई, what is the second statement? The second statement is The second statement is, ये भी एग्जिस्ट करता है, यानी हम कह सकते हैं B transpose is Q by P and A is, A is M by N. Clear है? ये दोनों सेम होंगे तो M बराबर P है। The question was, the question is कि B का क्या होगा बेटा, B क्या था, P by Q, तो B को हम क्या कह सकते हैं, M by N कह सकते हैं। मतलब अगर हम आराम से सोच सोच के भी करेंगे तो एक मिनट में हमारा सवाल आराम से सॉल्व हो रहा है, ज्यादा दिमाग हमें लगाना ही नहीं है, है ना? ठीक है, क्लियर है भाई? बोलो हाँ कि ना? ओके रिपोर्ट मामला, ठीक है, शाबाश। अगले सवाल पे बढ़ते हैं भाई। देखो, the diagonal element of always skew symmetric matrix, बेटा अभी पढ़ा है स्क्यू सिमेट्रिक मैट्रिक्स के डायगोनल एलिमेंट क्या होता है, सारे के सारे जीरो होते हैं। टाइम वेस्ट करने की जरूरत ही नहीं है, आगे बढ़ते हैं भाई, क्यों छेड़ना, हमारा मासी करने लगा है। अगले पे आओ, A is a square matrix, A square I के बराबर है, देन ये किसके बराबर होगा बेटा? मैं पहले बता दूं ये क्वेश्चन आपके बोर्ड्स के लिए भी इंपॉर्टेंट है, ये वाला क्वेश्चन तो बोर्ड्स में लगा के चलना कि बोर्ड्स के लिए भी इंपॉर्टेंट है। करिए जल्दी से try, what is the required answer? Answer बताइए सारे बच्चे एक बार मुझे जल्दी से, क्या होगा सर? कुछ नहीं है, a माइनस बी का whole cube, A cube minus B cube minus three A square B plus three A B का स्क्वायर, यही पढ़ा था, प्लस ए क्यूब प्लस, इसमें लगा रहा हूं ना A cube plus B cube plus three A square B plus three A B का स्क्वायर, करेक्ट है मेरे भाई? और क्या दिया हुआ है, माइनस सेवन ए दिया हुआ है। सर जो चीज कट रही है उसे काट दो, जो बट रही है उसे बांट दो। आई क्यू आई थ्री से I three कट गया, इससे ये कट गया, तो बचा क्या मेरा, मेरा ए क्यूब को मैंने तोड़ के लिखा क्योंकि मैं ठहरा चालाक आदमी, मुझे पता है ए क्यूब को मैं ये लिख सकता हूं, ए स्क्वायर की वैल्यू मेरी आई है, तो मेरे लिए बहुत बढ़िया हो जाएगा भाई। ए स्क्वायर की वैल्यू आई दी हुई है, आई इंटू ए को हम ए लिख सकते हैं, बहुत आसान है सर ये। प्लस देखो आई को किसी के साथ भी मल्टीप्लाई कर दो वही चीज मिलती है, तो थ्री ए लिख देते हैं। तो जितना जितना काम होता जा रहा है उतना उतना मैं लिखता जा रहा हूं, एक एक करके, मतलब एक को पूरा डेड कर रहा हूं। ए क्यूब, बेटा अभी ए क्यूब को हमने यहां पे एक्सप्लेन करा है, वो फाइनली मेरा ए के बराबर आया था। डायरेक्ट लिख दूं भाई, अभी तो ए क्यूब को एक्सप्लेन करा है ना। अच्छा बचा क्या मेरे पास, थ्री ए आई स्क्वायर, क्या मैं इसको थ्री ए के बराबर लिख सकता हूं? तो ये भी थ्री ए, तो ये वाला भी थ्री ए, और साथ में मेरा क्या बचा, माइनस सेवन ए। तो मैं कह सकता हूं तीन तीन छह सात और एक आठ, आठ ए में से सात ए को घटाया, ए आंसर आया, ऑप्शन ए इज करेक्ट. है ना आसान? आसान था ना भाई। सुमित कह रहे इनवॉल्यूंटरी मैट्रिक्स, अरे भाई काहे को इनवॉल्यूंटरी, अभी पहुंचेंगे। सही कह रहा है मेरे भाई, ए स्क्वायर आई के बराबर है, इट इज इनवॉल्यूंटरी मैट्रिक्स. ठीक है भाई, पहुंचेंगे पहुंचेंगे।
अगला, A and B two matrix of same order, A B की power n equal to A N B N हमेशा ट्रू होगा या इनमें से कब ट्रू होगा? देखिए अगर आप कभी भी पावर कर रहे हैं ना तो ये बात ध्यान रखिए, वो पावर हो तो जाएगी, वो तब होगी जब बी एन और ए एन होगा, ऐसे होगा तब होगी ये पावर। और अगर ऐसा है तो ये तभी ट्रू होगा जब ए बी और बी ए बराबर है, क्योंकि ए बी अगर बी ए के बराबर होगा तभी तो हम यहां पे ये कर पाएंगे ना कि बी ए की पावर एन करके फिर उसको आप ए बी बना देंगे। तो यहां पर जो आएगी स्टेटमेंट कौन सी आएगी, सी। मतलब these are the theoretical question, matrix चल रहा है, डिटर्मिनेंट नहीं आया। डिटर्मिनेंट में आग लगाने वाले सवाल आएंगे, आग लगाने वाले। और मैं गारंटी दे रहा हूं कि जो मैं ट्रिक्स आपको बताने वाला हूं डिटर्मिनेंट में, आपने कभी सोची ना होगी। तेरा भाई ऐसा डिटर्मिनेंट, ऐसा डिटर्मिनेंट, ऐसा डिटर्मिनेंट करा देगा कि तुमने सोची ना होगी, ये बात ध्यान रखना, ठीक है। आगे देखो, ये हमेशा ट्रू नहीं होता है क्योंकि अलग अलग है इसलिए, ठीक है। अच्छा हाँ, ये बात आ गई भाई डिटर्मिनेंट की। अपर ट्रायंगुलर, लोअर ट्रायंगुलर, बेटा इसको पढ़ने से पहले हमें डिटर्मिनेंट को पढ़ना है, समझ रहे हो मेरी बात? अभी नहीं पढ़ना इसको, अपर ट्रायंगुलर मतलब अभी क्यों नहीं, कब पढ़ेंगे, अगले साल? अरे नहीं भाई, पहले हम एक्सपेंशन ऑफ डिटर्मिनेंट सीखेंगे, उसके बाद पढ़ेंगे। डिटर्मिनेंट में बहुत सारी चीजें ऐसी हैं, ठीक है। तो एक बार फटाफट से हम डिटर्मिनेंट निकालते हैं। मैट्रिक्स हमारा यहाँ पे कंप्लीट हो गया, ठीक है, डिटर्मिनेंट नहीं हुआ, ऐसा समझ लीजिए। तो पहले हेडिंग डालिए डिटर्मिनेंट्स। मैंने पहले ही बोला था छोटा चैप्टर है, देखो मैट्रिक्स को सवा घंटे में हमने खत्म किया है, डिटर्मिनेंट्स लगभग लगभग डेढ़ पौने दो घंटे ले लेगा, दो घंटे मैक्सिमम ढाई घंटे। क्यों? क्योंकि इसके अंदर चालीस सवाल पचास सवाल ऐसे भी हैं जो एंड में mix up of determinant and matrices होंगे, इसलिए लगभग मान के चलो दो घंटे आज, मतलब हम कह सकते हैं कि डेढ़ दो बजे तक हमारा ये टॉपिक कंप्लीट हो जाएगा। देखिए डिटर्मिनेंट की जब मैं बात करता हूं तो जैसे मैट्रिक्स में A one one, A one two, A one three, A two one, A two two, A two three, A three one, A three two, A three three, correct. ये अपने पास एक डिटर्मिनेंट को हमने एक्सपैंड करना सीखना है। तो बेटा एक्सपेंशन करने के कई सारे तरीके होते हैं। जब भी एक्सपेंशन हम छह तरीके से कर सकते हैं, बट आंसर हमेशा सेम आएगा। चाहे मैं रो वन से करूं, चाहे मैं रो टू से करूं, चाहे मैं रो थ्री से करूं, चाहे मैं कॉलम वन से करूं, चाहे मैं कॉलम टू से करूं, चाहे मैं कॉलम थ्री से। बेटा जो क्वेश्चंस पेपर में आते हैं वो ज्यादातर डिटर्मिनेंट में से होते हैं रादर देन आपका मैट्रिक्स। डिटर्मिनेंट के अंदर ही हम इनवर्स सीखेंगे। डिटर्मिनेंट में मैं आपको एक ऐसी ट्रिक बताऊंगा जो 2023 के पेपर में भी क्वेश्चन में भी आया था, आंख बंद करके आंसर लिख सकते हैं। और वो ट्रिक मेरी सदियों से, मतलब अगर जब मैंने ऑनलाइन पढ़ाना शुरू किया 2014 में, 2014 या 15 की वो वीडियो, उसमें भी मैंने ये बात बोली हुई है। तो ध्यान से सुनना बेटा क्या कह रहा हूं मैं।
A one one, A one two, A one three, A two one, A two two, A two three, A three one, A three two, A three three. कुछ नहीं करना sir, expanding along R one. जैसे मैंने आर वन के अलोंग एक्सपेंड किया तो आर वन में पहला एलिमेंट क्या है, A one one. A one one का मतलब है फर्स्ट रो फर्स्ट कॉलम काट दो, ऊपर से मल्टीप्लाई माइनस नीचे से मल्टीप्लाई, याद है सभी को? तो हम बात कर रहे हैं, जल्दी से बात करेंगे डिटर्मिनेंट के एक्सपेंशन की। Three three minus A three two minus A two three, ठीक है, माइनस नहीं मल्टीप्लाई, सॉरी। ये पहला एलिमेंट आ गया कि हमने फर्स्ट रो फर्स्ट कॉलम को काट दिया। अब मैं बात करूंगा फर्स्ट रो सेकंड कॉलम, क्योंकि रो वन से एक्सपैंड कर रहा हूं, तो क्या बनेगा फर्स्ट रो सेकंड कॉलम में हम बोलेंगे माइनस पहले, पहली टर्म पॉजिटिव, दूसरी term negative, A one two, two one into three three. बहुत बच्चे कहेंगे सर ये तो आता है, आगे बढ़ो। अभी आपको पता लगेगा आप एक गलती करते हो छोटी सी, वो बहुत कॉमन एरर है। प्लस लास्ट टर्म ये वाली कॉर्नर आ गया ए वन थ्री, है ना, A one three is the corner. हम बोलेंगे two one into three two minus three one into two three, ठीक है। ये हमने कर दी एक्सपेंडिंग अलोंग आर वन. लेकिन बच्चे मेरा क्वेश्चन आप लोगों से एक है, ये है कि आर वन से करी, अगर मैं करूं expanding along, expanding along C two, answer तो सेम ही आएगा। अब जब मैं सी टू से एक्सपेंड कर दूंगा तब आप सभी से मेरा एक छोटा सा सवाल होगा कि क्या मैंने एक्सपेंशन सही करी है? आप आंसर करेंगे यस और नो, जब एक्सपेंड कर दूं उसके बाद, अभी नहीं। सी टू में पहला एलिमेंट क्या होगा, ये डेड होगा, यानी कॉर्नर आएगा A one two, A one two, ठीक है, two one into three three minus three one into two three. बेटा कैसे आया दोबारा सुन लो, इसको इससे काटा, two one into three three, three one into two three, ठीक है। पहली टर्म क्या होती है पॉजिटिव, दूसरी टर्म क्या होती है नेगेटिव। अगला क्या होगा टू टू, ये गया पूरा पूरा, ठीक है। तो ये जाएगा तो क्या बनेगा हमारा, कॉर्नर आया A two two, A one one into three three minus three one into one three, ठीक है। मतलब ये ऐसे गया है तो हमने कहा one one into three three minus three one into one three, ठीक है। बट लास्ट एक्सपेंशन थ्री टू की ये गई, ठीक है, A three two one one into two three minus one three into two one. अब मुझे बताइए क्या मैंने एक्सपेंशन सही करी है, यस और नो, जल्दी से बताइए। प्रिंस कह रॉन्ग रॉन्ग गलत, फर्स्ट टर्म नेगेटिव है, माइनस आएगा सर, इस पे काटा और बोर्ड पे छाटा, बेटा उल्टा बोल रहा है अभिषेक, गलत गलत, wrong, A two one, no no no, A one two के आगे नेगेटिव होगा, नो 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 नो। शाबाश, बहुत बढ़िया, अच्छी बात है, बहुत सारे बच्चों ने सही जवाब दिया है। बेटा जब भी हम कॉलम टू से एक्सपैंड करेंगे तो बाहर पूरे में माइनस लगाएंगे।
तो जब भी रो वन से एक्सपैंड होता है तो बाहर पूरे पे प्लस लगता है, कोई फर्क नहीं आता। रो टू से एक्सपैंड होगा तो बाहर माइनस आएगा, रो थ्री से एक्सपैंड होगा तो प्लस आएगा, कॉलम वन से एक्सपैंड होगा तो पॉजिटिव, कॉलम टू से एक्सपैंड होगा तो नेगेटिव, कॉलम थ्री से एक्सपैंड होगा तो पॉजिटिव। बेटा मैं ये बात आपको ना शिद्दत से बोल सकता हूं कि आप जिस दिन एनडीए का पेपर देके निकलोगे और अगर आपने शक्ति बैच अटेंड करा है या शौर्य वन पॉइंट ओ भी आप अगर मेरे से पढ़े पढ़े हो, ठीक है, हाँ ऑल्टरनेटिव साइन अपने आप बन जाएगा ना बेटा, अंदर जाएगा तो ठीक है, साइन ऑल्टरनेटिव हो जाएगा, माइनस प्लस माइनस हो जाएगा, वो आप कैसे भी पढ़ सकते हैं। तो आप गारंटी जब पेपर देके निकलोगे आपको दो नाम आप कभी नहीं भूलोगे कि पीडब्ल्यू और एक पुनीत डोगरा, कि सर ने जो पढ़ाया था या तो हम ढंग से पढ़े नहीं तो हमारा पेपर हुआ नहीं, खुद बोलोगे कि काश हम पढ़ लेते, और अगर पेपर तगड़ा करके आए होंगे तो बोलोगे कि सर फोड़ के आ रहे हैं सर हम पेपर में। समझ गए मेरी बात? तो ये बात अपने दिमाग में डाल लो, अगर आप तरीके से पढ़ोगे ना तो आपका पेपर कोई रोक नहीं पाएगा। समझ रहे हो मेरी बात? हाँ बेटा टू टू ही लिखा है वो, ठीक है, ऐसे टू टू थ्री थ्री है, ठीक है। अच्छा चलो आगे बढ़ते हैं। अब हम बात करें डिटर्मिनेंट में दो तरीके की मैट्रिक्स होती है, upper triangular matrix, lower triangular matrix और डायगोनल। डायगोनल भी क्यों बताइए, दो मिनट रुक जाओ बता दूंगा, ठीक है। अपर ट्रायंगुलर और लोअर ट्रायंगुलर डायगोनल जीरो होगा, वो स्टेटमेंट यहाँ पे लिखी हुई आपको मिल जाएगी, ठीक है, वो मैंने चेंज कर दिया बेटा उसको, है ना। तो अभी से एनडीए की तैयारी शुरू करके एनडीए रिटर्न पास कर सकते हैं क्या? विक्रम चौधरी शिद्दत से पढ़ेगा तो पास जरूर कर देगा मेरे भाई, ठीक है, गारंटी बोल रहा हूं। देखो अपर ट्रायंगुलर, बेटा अपर ट्रायंगुलर का मतलब है डायगोनल के, ध्यान से देखना बेटा, डायगोनल के ऊपर के एलिमेंट जिंदा रहेंगे, बाकी सब मर जाएंगे। डायगोनल के ऊपर के एलिमेंट अगर जिंदा है तो अपर ट्रायंगुलर है, डायगोनल के नीचे के एलिमेंट अगर जिंदा है तो लोअर ट्रायंगुलर है, और डायगोनल के ऊपर के और नीचे के दोनों अगर जीरो है तो डायगोनल है। <laughs> सिंपल सी बात है ना। डायगोनल के ऊपर के एलिमेंट अगर जिंदा है तो अपर ट्रायंगुलर, लोअर वाले जिंदा है तो लोअर ट्रायंगुलर, और अगर दूसरे वाले जिंदा है तो वो वाला। क्लियर है? चलो आगे बढ़ते हैं मेरे भाई। अगर हमें कभी भी एक्सपेंशन करनी हो, जैसे डेट निकालना है, डिटर्मिनेंट ए की वैल्यू निकालनी है, डायगोनल मैट्रिक्स या अपर, देखो तीनों के लिए ही है, this is valid to all the three. Colour change कर लेता हूं, मस्त कलर कर देता हूं। देखो अगर मैं अपर ट्रायंगुलर या लोअर ट्रायंगुलर या डायगोनल मैट्रिक्स की एक्सपेंशन करना चाहूं तो मैं आंख बंद करके उसका डिटर्मिनेंट में सिर्फ डायगोनल को गुणा करता हुआ जाऊंगा, मेरा आंसर आ जाएगा। सिर्फ डायगोनल को गुणा करता हुआ जाऊंगा, चाहे अपर हो चाहे लोअर हो चाहे कुछ भी हो, ठीक है, अपर ट्रायंगुलर लोअर ट्रायंगुलर चाहे कुछ भी हो, उस केस में आप आंख बंद करके मल्टीप्लाई करते हुए जाइए, आपका आंसर ऑटोमेटिकली आ जाएगा। बिल्कुल एकदम क्लियर है, मस्त मलाई मक्खन, यस और नो, ठीक है। तो मित्र रावत कह रहे हैं सर मस्त मलाई मक्खन बोल दीजिए, मैंने भी बोल दिया भाई, ठीक है। आगे देखिए, अब हम बात कर रहे हैं बेटा कुछ रूल्स की, लेकिन रूल्स से पहले हमें कुछ और इंपॉर्टेंट बात पढ़नी है, वो पढ़ लो फिर आगे बढ़ते हैं, ठीक है। हाँ, एक्सपेंशन आपने पढ़ी बेटा, मोस्ट इंपॉर्टेंट पार्ट, अगर आपको किसी भी क्वेश्चन को शॉर्ट में करना है तो कुछ चीजें आपको हटके करनी पड़ती है। एंड what are the हटके चीजें, एक बार वो देख लो, हटके चीजें क्या क्या है, सुनो मेरी बात जरा ध्यान से। जैसे आपके पास दिया हुआ है ए बी बी, ठीक है, B B A B B A. बेटा अगर हम तमीज से देखें तो हमें दिख रहा है ये साइक्लिसिटी है, A B B B A B B B A. तो समझ आ रही है मेरी बात? हब बी, हब बी क्या होता है वो, हब बी बोलते हैं ना, वो कुछ बोलता है ना, ठीक है, जो भी बोलते हैं वो उसमें क्या नाम है अरेबिक में, वही। अब इसकी एक्सपेंशन सुनो जरा बेटा, अगर इसकी एक्सपेंशन करेंगे तो इसकी एक्सपेंशन हर बच्चा याद कर ले, A cube plus two B cube minus three A B का स्क्वायर, ये इसकी एक्सपेंशन होती है। याद रख लेंगे सारे बच्चे, याद रख लेंगे भाई। लेकिन कैसे होती है वो सभी को पता है, एक बारी करके दिखा देता हूं। एक्सपेंडिंग अलोंग आर वन कर रहा हूं, ठीक है, A B minus B square plus B B square minus A B. अब इसे आप ओपन कर दीजिए, A cube minus A B square minus A B square plus B cube plus B cube minus A B square. तो आप कह सकते हैं ए क्यूब और B cube B cube two B cube, एक दो तीन, तो ये तीनों मिलाकर आ गया माइनस थ्री ए बी का स्क्वायर, ठीक है। तो मोस्ट इंपॉर्टेंट एक्सपेंशन है ये पहला, पहला ये याद रखना है सभी को, अगर कभी भी साइक्लिसिटी में हो तो ऐसे। रूल नंबर टू, ठीक है, रूल नंबर टू आपने बहुत देखा होगा, बट ये याद रखना बहुत आसान है, इसको याद रखना कोई तोपची काम नहीं है, ठीक है। साइक्लिसिटी है भाई ये भी, A B C B C A C A B, ठीक है। साइक्लिसिटी कैसे करोगे, बड़ा आसान है सर ये, three A B C minus A cube minus B cube minus C cube, as it is याद कर लेना। और नाइन्थ क्लास में हमने इसका एक फॉर्मूला पढ़ा था, अगर आपको याद हो तो हमने पढ़ा था formula A cube minus B cube minus C cube, sorry A cube minus B cube minus C cube minus three A B C का, that is A plus B plus C अगर आपको नाइन्थ का याद है तो ए माइनस बी का whole square plus B minus C का whole square plus C minus A का होल स्क्वायर। या फिर आपने ये भी पढ़ा होगा कि भाई इसको अगर हम ओपन करेंगे तो ए स्क्वायर, देखो अभी वन बाई टू आएगा वो मैं लगा दूंगा, वो इशू नहीं है, ठीक है। जैसे आप इसको ओपन करेंगे तो A square plus B square plus two A minus two A B, B square plus C square minus two B C, फिर C square plus A square, तो यहाँ पे वन बाई टू आ जाता था, ठीक है। तो ये याद रखना बेटा। लेकिन ये फॉर्मूला जो है वो इसके उल्टे साइन का है और हमारे पास ये टर्म है तो यहाँ पे हम नेगेटिव लगा देंगे। तो ये दोनों फॉर्मूले आपको याद रहने चाहिए, मैं पहले बता रहा हूं, ये बहुत हेल्प करेंगे आपको क्वेश्चन को सॉल्व करने में, ठीक है। ये चीज क्लियर है सभी को? अच्छा एक बात बताता हूं, अभी मेरे से रहा नहीं जा रहा तो मैं एक चीज समझा देता हूं आपको, फिर मैं आगे बढ़ता हूं। वैसे तो मुझे बहुत सारी चीजें करानी है आपको, जैसे ये देखो ये दिख रहा है सिंगलटन, ये स्पेशल टाइप ऑफ मैट्रिक्स जिसमें से मैं कहता हूं एक क्वेश्चन पक्का आता है। जैसे ये हो गया singleton matrix, orthogonal matrix, singular matrix, Hermitian matrix, skew Hermitian, idempotent, nil involuntary, nilpotent matrix, ठीक है, माइनर कोफैक्टर, फिर एडजॉइंट ऑफ मैट्रिक्स क्या होता है, फिर इनके रूल्स, फिर हमने ये रूल्स पढ़ने के बाद हमने आना है कुछ क्वेश्चंस पे, लेकिन कुछ क्वेश्चन के बाद हमने आना है इस पे। आपको दिखाता हूं एक चीज, ठीक है, रुको जरा, सब्र करो, धक्का मुक्की बाद में करना। भाई कहां गया मेरा क्वेश्चन? ओ क्वेश्चन की तबाही, ये रहा, ये रहा, मेरे से रहा नहीं जा रहा तो मैं पहले बता देता हूं फिर आगे बढ़ता हूं। रुको, निकाल रहा हूं भाई, निकाल रहा हूं, निकाल रहा हूं, ये रहा। एनडीए 2018 के पेपर में आया था। कोई भी बच्चा इसका आंसर बता सकता है बिना याद करे। सर मैं इसका आंसर आंख बंद करके, ऐसे आंख बंद करके बोलूंगा, जीरो होगा। कैसे ये काला जादू कैसे, इस पे मैं आऊंगा अभी डिटेल में, बट ऐसे समझ लो कैसे। देखो रीजन बताता हूं क्यों, मेरी बात सुनो। अगर उसने बोला जैसे ये तीन टर्म है, ये तीनों की तीनों जीपी में है, बेटा जीपी बोले, एपी बोले, चाहे एचपी बोले, और उन तीनों का काम और ताम झाम डिटर्मिनेंट में यूज कर ले। दोबारा सुन लो, एपी बोले, जीपी बोले, एचपी बोले, और तीन उन तीनों का काम या ताम झाम डिटर्मिनेंट में बोले तो आंसर आंख बंद करके जीरो लिख सकते हो। एनडीए 2023 फर्स्ट पेपर में सवाल आया था और वो सवाल गलत था। गलती से, मतलब गलती से सी लिखना था, सी की जगह थ्री लिख दिया था। एनडीए 2023 के फर्स्ट पेपर को अगर आप देखेंगे तो वहां पे सी होना चाहिए, सी की जगह लास्ट थ्री बाई थ्री में ना एक्स प्लस थ्री लिखा हुआ है, तो एक्स प्लस सी होना था। अगर एक्स प्लस सी होता तो आंसर जीरो आता, तो हम जीरो टिक मार देते। तो एक्चुअली में एनडीए ने खुद कहा, एनडीए की, की आंसर की देख सकते हैं आप, एनडीए की आंसर की में चारों में से कोई भी ऑप्शन करेक्ट नहीं आया था, इसीलिए तो वो क्वेश्चन जो है बेनिफिट ऑफ डाउट में चला गया था, यानी कि अगर क्वेश्चन आएगा सही हुआ तो आप जीरो को टिक मार के आ जाएंगे। तो उसमें क्या किया था, चार सवाल गलत आए थे, चार, सोचो एनडीए के क्वेश्चन पेपर में आप अगर देखेंगे आपको मिलेगा आंसर की निकालना, चार सवाल उस साल में गलत थे और एनडीए ने खुद अनाउंस किया था, यूपीएससी की साइट पे दे रखा है, चार सवालों के जो आंसर्स थे, मतलब जो सॉरी नंबर थे, वो बाकी 116 सवालों में बांट दिए गए थे, 116 सवालों में उनको बांट दिया गया था इक्वली, तो उस, उसको कंसीडर नहीं किया जाता। लेकिन अगर मान लीजिए वो क्वेश्चन आता सही होके, मतलब जहां पर उन्होंने तीन लिखा था वहां पर सी लिखना था, तो उसका आंसर भी जीरो लिख सकते थे। आंख बंद करके सोचो कितनी जल्दी कर सकते हैं हम इस क्वेश्चन को। और ऐसे कई क्वेश्चन कई साल तक पेपर में आते रहे, लेकिन हम लोग इनको बस तामझाम में सॉल्व करने में बैठे रहे और कुछ नहीं। बोलो हाँ कि ना? ये चीज समझ आई जो मैंने बताई? पहले ही बताओ, ये चीज समझ, समझ आई? कोई दिक्कत परेशानी? पहले बताओ। कुछ भी हो, सीधी बात, डिटर्मिनेंट में कुछ भी हो, आपको अगर उसने बोल दिया तीन टर्म एपी, जीपी या एचपी में और उन तीनों टर्म को डिटर्मिनेंट में यूज कर लिया, तो आंख बंद करके आंसर जीरो लिख के दिखाओगे। सोचो कितनी देर में हमने सवाल किया, एक सेकंड में। मैं ऐसे कई सारे सवाल आज आपके साथ लेकर आऊंगा जिनमें हम डिटर्मिनेंट में सीखेंगे, एडजॉइंट वगैरह में भी शॉर्ट ट्रिक सीखेंगे। पहले आगे बढ़ते हैं, ठीक है, चलो पहले आगे बढ़ते हैं फटाफट से, क्योंकि आपको दिख ही गया कि कितने सारे सवाल सर लेकर आए हुए हैं, तो उन पे बढ़ते हैं आगे और क्वेश्चन को आगे करते हैं। बेटा most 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 important rules, जैसा कि मैंने बोला था कि इसमें पेपर पे क्वेश्चन आते हैं, ठीक है, पढ़ेंगे हम सारी चीजें, माइनर को फैक्टर सब पढ़ेंगे, लेकिन सबको शॉर्ट में करना है यार, बड़ी चीजों को शॉर्ट में किया जा सकता है, शॉर्ट को शॉर्ट में नहीं कर सकते, है ना। दो रुपए की टोपी पुनीत सर ओपी, अच्छा ये वाला निकाल लिया तुमने, जेई वाली देख सकते हैं क्या? बिल्कुल भाई, जेई वालों को बेटा, जेई वालों की आंखों में आई ड्रॉप डली हुई है क्या, जो नहीं देख पाएंगे। डिटर्मिनेंट ऑफ अ मैट्रिक्स, देखो अगर दो जैसे ई ए है तो डेट ई और डेट ए लिख दीजिए, डेट ए प्लस बी अलग अलग नहीं होता, मतलब फॉर्मूले हैं, सीधे सीधे याद कीजिए भाई, अलग अलग करके लिख, मल्टीप्लाई में कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। प्लस का केस है या माइनस का केस है तो अलग अलग नहीं किया जा सकता। प्रोडक्ट डेट ए बी जो यहाँ पे मैंने लिखा है वही थर्ड सेम है, ठीक है, बट थोड़ा आसान भाषा में लिखा हुआ है कि डेट ए डेट बी में लिख दीजिए, ठीक है। मैंने आपको पहले ही बोला है इन तरीके के क्वेश्चन पे एक बोर्ड में भी और एनडीए में भी गारंटी के साथ एक क्वेश्चन आएगा। बोलो हाँ के ना?
ठीक है। अब जैसे मैंने बोला डिटरमिनेंट के ए, तो आप उसे लिख सकते हैं के की power n A determinant n is the order of matrix, जो भी ऑर्डर होगा। तो चलिए इन पे सवाल लेते हैं, छोटे छोटे सवाल, छोटी छोटी मगर मोटी बातें। लेकिन उससे पहले मैट्रिक्स के बारे में छोटे मोटे टाइप्स बचे तीन चार। बेटा स्पेशल टाइप ऑफ मैट्रिक्स है, मैंने पहले ही बोला था स्पेशल टाइप ऑफ मैट्रिक्स जो है बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। एक क्वेश्चन हंड्रेड परसेंट पेपर में आता है। सिंगलटन मैट्रिक्स वो मैट्रिक्स होगी जिसके पास सिंगल एलिमेंट होता है, जैसे ए बी जीरो, ये सारी कैसी है हमारी सिंगलटन मैट्रिक्स है। बोलो हाँ कि ना, कोई दिक्कत परेशानी, ओके रिपोर्ट मामला, यस और नो जल्दी बोलो भाई। क्लियर है सभी को, हाँ कि ना? एकदम बढ़िया क्लियर है, शाबाश। तो special type of matrix one by one का ऑर्डर होगा, जिसमें जिसका ऑर्डर वन बाय वन का होगा, एलिमेंट सिंगल होगा। ऑर्थोगोनल मैट्रिक्स बेटा मोस्ट इंपॉर्टेंट है, ऑर्थोगोनल मैट्रिक्स जिसमें उसका ट्रांसपोज जो है वो इनवर्स के बराबर हो। एक ऐसी मैट्रिक्स का ट्रांसपोज जो है वो इनवर्स के बराबर हो, तो ऐसी मैट्रिक्स हमारी क्या कहलाती है, ऑर्थोगोनल मैट्रिक्स। कैसी मैट्रिक्स है ये बेटा, ऑर्थोगोनल मैट्रिक्स है। एक बारी और इसको डिटेल में समझ लीजिए, डिटेल इसका सुन लीजिए जरा। और भी रूल्स हैं, जैसे मैं कह दूं इसके अंदर हम और भी बातें कर सकते हैं। हम कह सकते हैं ए ए ट्रांसपोज के या ए ट्रांसपोज ए के बराबर आता है, इसमें आई के बराबर आता है। कैसे आता है वो भी बता देता हूं मैं आपको। तो ये स्पेशल टाइप ऑफ मैट्रिक्स है जिसपे पेपर में सवाल मिलेगा ही मिलेगा, ठीक है। जैसे आपने बोला ए ट्रांसपोज ए इनवर्स के बराबर है, बेटा हमें पता है कि ए इनवर्स के साथ मैं आई लगा सकता हूं, क्योंकि कोई फर्क नहीं पड़ता, I is the identity matrix, unit matrix है। तो हम कहेंगे I by A is equal to A transpose. A को वहां ले जाओ, जब वहां ले जाओगे तो ए इंटू ए ट्रांसपोज लिखो तब भी आई होगा, या फिर ए को वहां लेके जा रहे हो तो ए यहां पर ए ट्रांसपोज लिखो तब भी आई होगा। तो ये जो दूसरा रूल आया है वो इसी से इलेबोरेट होके आया, ठीक है, इसकी इलेबोरेशन करी है, ठीक है। आगे बढ़े भाई, सिंगुलर मैट्रिक्स। बेटा सिंगुलर मैट्रिक्स वो मैट्रिक्स होती है जिसका डिटर्मिनेंट जीरो के बराबर होगा, बात खत्म। If the determinant equal to zero the matrix is called singular matrix. ये बेचारी सिंगल है, ठीक है, सिंगल ही मरेगी ये, ठीक है, मैट्रिक्स सिंगल मरेगी, ठीक है। आगे बढ़े भाई, हर्मेटियन मैट्रिक्स। हर्मेटियन के बारे में आई होप सब बच्चों को पता भी रहता है कि व्हाट इज हर्मेटियन मैट्रिक्स, जिसके अंदर आप कह सकते हैं जो है ट्रांसपोज जो है कंजुगेट के बराबर आ जाए, ट्रांसपोज उसके कॉन्जुगेट के बराबर आ जाए, तो उसको हम क्या बोल देते हैं, हर्मेटियन मैट्रिक्स बोल देते हैं। क्वेश्चन आएगा तो डिस्कस करेंगे। ऑर्थोगोनल पे जहां तक मुझे ध्यान है 2023 के सेकंड पेपर में क्वेश्चन आया था, जो जस्ट अभी पेपर गया उसमें ऑर्थोगोनल पे क्वेश्चन आया था, ठीक है। अगर मैं बात करूं स्क्यू हर्मेटियन, तो स्क्यू हर्मेशियन या स्क्यू हर्मेटियन कुछ भी बोलते हैं बच्चे इसको, ठीक है। तो इसका मतलब होता है A transpose is equal to negative of A bar, A bar is the conjugate, कॉन्जुगेट जो कॉम्प्लेक्स नंबर में नहीं होता था, आयोटा वाले का साइन बदल जाता था, वो होता है। ठीक है, क्लियर है ये चीज। आगे बढ़ते हैं भाई, बात करें इडिम्पोटेंट मैट्रिक्स की। बेटा ए स्क्वायर अगर ए के बराबर आ जाए तो ऐसी मैट्रिक्स इडिम्पोटेंट मैट्रिक्स होती है। ए स्क्वायर वापस ए आ जाए तो जब आप ए क्यूब निकालोगे वो भी ए आएगा। ठीक है, तो ए की कितनी भी पावर आ जाए हमेशा ए ही मिलेगा। ऐसी मैट्रिक्स को हम क्या बोलते हैं, इडिम्पोटेंट मैट्रिक्स। ठीक है, एग्जाम्पल के पे हम डिस्कशन नहीं करेंगे अभी, क्योंकि एग्जाम्पल के लिए हमें क्वेश्चन करने हैं, आगे डले हुए हैं क्वेश्चन, वो मैं कराता रहूंगा साथ साथ, इसलिए। ठीक है, आगे बढ़ते हैं भाई। इनवॉल्यूंटरी मैट्रिक्स। इनवॉल्यूंटरी मैट्रिक्स का मतलब है अगर ए इनवर्स ए के बराबर आ जाए तो इनवॉल्यूंटरी है, या फिर आप कह सकते हैं, ठीक है, ए इनवर्स ए के बराबर आ जाए तो ऐसी मैट्रिक्स कैसी है, इनवॉल्यूंटरी मैट्रिक्स। या फिर आप बोल सकते हैं कि ए स्क्वायर आपका आई के बराबर आ रहा है तो ऐसी मैट्रिक्स हमारी क्या है, इनवॉल्यूंटरी मैट्रिक्स है। ए स्क्वायर आई के बराबर आ जाए। ठीक है, हर्मिटियन कॉन्जुगेट करने के बाद ट्रांसपोज, बेटा ट्रांसपोज ही तो बोला है, कॉन्जुगेट करने के बाद ट्रांसपोज नहीं लगाया मैंने। रुक जा रुक जा रुक जा रुक जा, हर्मिटियन में रुक जा रुक जा रुक जा, चेक कर लेता हूं। अरे यार सॉरी बेटा, एक छोटी सी मिस्टेक हो गई, मैंने बोला, देखो मेरी बात सुनो, देर इज स्लाइटली हल्का सा मैंने इसमें मिस्टेक कर दी है टाइपिंग करते लिखते टाइम, तो सुन लीजिए एक बार जरा ध्यान से। हर्मिटियन में मैंने आपको बोला कि एक ऐसी मैट्रिक्स, मतलब जल्दी जल्दी में उसको गलत कर दिया मैंने, कि याद रखना भाई कि जब भी आप करेंगे कॉन्जुगेट, ठीक है, तो कॉन्जुगेट जो है वो ए के बराबर होगा। ठीक है, ए एच भी बोलते हैं इसको, ए के बराबर। Conjugate H denoted for conjugate, ये बात ये क्लियर है पहले सभी को, पहले ये बताओ। ठीक है, ए एच का मतलब है ए ऐसे करके ट्रांसपोज करना था, तो ए मतलब मैंने एच का मतलब होगा कॉन्जुगेट ट्रांसपोज, याद रखना भाई क्या है इसका मतलब, ए एच का मतलब conjugate transpose, conjugate transpose of A. ठीक है भाई, कॉन्जुगेट ट्रांसपोज ऑफ ए जो है वो ए की पावर एच को हम बोलते हैं। ठीक है, ये क्लियर है अभी। ठीक है, अब बात करते हैं व्हाट इज, सांस ले लें, what is skew Hermitian matrix. ठीक है, स्क्यू हर्मिटियन मैट्रिक्स क्या होती है, जब उस मैट्रिक्स का कॉन्जुगेट ट्रांसपोज जो है वो उसके नेगेटिव के बराबर आ जाए, मतलब आप कह सकते हैं ए एच जो है वो नेगेटिव ए के बराबर आ जाए, मतलब कि आप कह सकते हैं ए बार का ट्रांसपोज जो है वो नेगेटिव ए के बराबर आ जाए। गलती से मैं ट्रांसपोज लगाना भूल गया था, बट बोला मैंने वही था, तो ए एच याद रखना कॉन्जुगेट ट्रांसपोज होगा। कॉन्जुगेट बेटा आयोटा वाले का साइन चेंज कर देते हैं कशिश, आगे क्वेश्चन आएगा उसमें डिस्कस कर लेंगे बेटा, चिंता नहीं करो।
इडिपोटेंट समझ आ गया, इनवॉलेंट्री समझ आ गया, ठीक है। नील पोटेंट मैट्रिक्स, यार नाम से ही पता लग रहा है नील कर देगा, जीरो कर देगा। तो इसके अंदर क्या करता है, पावर को नष्ट कर देता है, जीरो कर देता है। स्पेशल टाइप ऑफ मैट्रिक्स जिसके अंदर आप कह सकते हैं आपका जितना भी आएगा ए स्क्वायर भी नल मैट्रिक्स आएगा, ए की पावर एन भी, एन मत रखो क्योंकि एन तो ऑर्डर से, ए की पावर के भी नल मैट्रिक्स के बराबर आ जाएगा, ठीक है। तो ये बहुत सिंपल सिंपल है। अब पढ़ सकते हैं, क्वेश्चन से शुरू कर सकते हैं। माइनर कोफैक्टर से पहले हम पढ़ेंगे एडजॉइंट भी पहले नहीं पढ़ेंगे, पहले प्रॉपर्टीज ऑफ एडजॉइंट पढ़ेंगे। चलो मैं आपको एडजॉइंट की शॉर्ट ट्रिक बता देता हूं कैसे करते हैं एडजॉइंट को। देखो माइनर्स कोफैक्टर को निकालने से पहले हम एडजॉइंट के बारे में बात करते हैं, एडजॉइंट का काम कैसे तमाम किया जाता है। जैसे मैंने बोला एक मैट्रिक्स है A one two zero zero one three five two one, कहता है इसका इनवर्स निकालो। तो बेटा ए इनवर्स का फॉर्मूला होता है one by A inverse into adjoint है, हाँ या ना। तो यहां पर एडजॉइंट यूज होता है। और व्हाट इज एडजॉइंट? एडजॉइंट होता है सारे के सारे कोफैक्टर्स का ट्रांसपोज। जितने कोफैक्टर लिखे हैं ना उन सब का ट्रांसपोज कर दीजिए, आपका क्या निकलेगा, एडजॉइंट निकल जाएगा। बेटा अब मैं इसके अंदर आपको शॉर्ट ट्रिक कराऊंगा। अगर आप सोचिए आपको नहीं आता है, मैं ये मान लेता हूं, अरे यार क्या लिख रहा हूं मैं भी, ए डिटर्मिनेंट, ठीक है। अच्छा मेरी बात को ध्यान से सुनेंगे सारे बच्चे एक बारी। अगर मान लीजिए मैंने आपको पेपर में क्वेश्चन, क्वेश्चन आ गया आपके पेपर में कि इसका इनवर्स निकालिए, इसका इनवर्स, तो आपके तोते उड़ जाएंगे भाई। कैसे? सबसे पहले आप डिटर्मिनेंट निकालेंगे, डिटर्मिनेंट निकालने के बाद आप उसका एडजॉइंट निकालेंगे, सारे कोफैक्टर का ट्रांसपोज करेंगे। भाई कितना बड़ा सवाल है यार, कितना बड़ा, नहीं करना आपको इतना लंबा चौड़ा। आपको मैं इसकी एक शॉर्ट ट्रिक देता हूं, यस पांच बाय पांच वाली, जिन्होंने मेरी शॉर्ट ट्रिक्स वाली वीडियो देखी है वो इसका आंसर कर देंगे। और आई थिंक यूट्यूब पे अवेलेबल भी नहीं है इसका इनवर्स निकालना शॉर्ट ट्रिक, जहां तक मुझे ध्यान है। वन जीरो फाइव, सबसे पहले मेरे को इसका डिटर्मिनेंट निकाल के दो सारे बच्चे जल्दी से। व्हाट इज द डिटर्मिनेंट, मेरे को डिटर्मिनेंट चाहिए इसका। मैं कर रहा हूं expanding along R one, one into one minus six minus two into zero minus पंद्रह, तो माइनस पांच जमा तीस यानी कि पच्चीस के बराबर आ गया। इसका डिटर्मिनेंट पच्चीस आएगा बेटा, शाबाश, आपने पच्चीस निकाला, मैंने पच्चीस। अब हम बात करें बेटा एडजॉइंट की, adjoint of A, it is very simple, बहुत आसान है, कोई कोफैक्टर निकालने की जरूरत नहीं है आपको। आपने क्या किया, सेम रो को टेप दिया, सॉरी सेम कॉलम को, वन जीरो फाइव आपने भी वन जीरो फाइव लिख दिया, टू वन टू आपने भी टू वन टू लिख दिया, सेम, मतलब इसको कॉलम को और इस कॉलम को दोनों को यहां पे टेप दिया मैंने, टेप दिया। अब आप सेम पहले वाली रो को पूरा टेप दो, वन टू जीरो वन टू, फिर इसको टेप दो पूरा पूरा जीरो वन थ्री जीरो वन। बेटा तीन बाय तीन का है तो इसलिए थोड़ा सा बड़ा है, अगर दो बाय दो का होगा तो ऐसे हलवा ऐसे कर दोगे। भाई कल जिन बच्चों का बोर्ड का पेपर है ना, वो भी देने जा रहे होंगे ना, इनवर्स निकाल रहे होंगे, सर पंद्रह मिनट लग जाते हैं क्वेश्चन करने में, छह मिनट सात मिनट। अरे नहीं लगेंगे चाचा, जितनी देर में डिटर्मिनेंट निकला बस ये हो गया हलवा। अब तो लिख, लिखा हमने, लिखने के बाद आप इन्हें काट दो, पांच बाय पांच की मैट्रिक्स बना के इसे काट दो, काट दिया। जैसे ही आप इसे काटते हो, आपने काटते ही क्या बोला सर, ऊपर से मल्टीप्लाई वन, ऊपर से नीचे माइनस नीचे से ऊपर, वन माइनस सिक्स माइनस फाइव, ठीक है, जीरो माइनस टू, भाई जीरो माइनस टू कितना होगा, minus two, six minus zero six. बेटा कर हम रहे हैं कॉलम वाइज, लिख हम रहे हैं रो वाइज। समझ आ रही है बात? बोलो हाँ के ना समझ आई? पहले ओके रिपोर्ट मामला लिख दो। नोट नहीं कर पा रहे बाद में बेटा पीडीएफ मिल जाएगी ना ग्रुप पे, वहां से लेना, टेलीग्राम वाला जो चैनल है वहां से पीडीएफ उठा लेना। बोलो क्लियर है? ओके रिपोर्ट मामला। हम्म, साथ साथ ट्रांसपोज भी हो रहा है। अच्छा, जिसको रिपीट सुनना एक और बार सुन लो बेटा, सेकंड भी तो निकालेंगे, अभी कंप्लीट थोड़ी हो गया। इधर देखो, पंद्रह माइनस जीरो पंद्रह, एक माइनस जीरो एक, जीरो माइनस तीन माइनस तीन, जीरो माइनस पांच माइनस पांच, दस माइनस दो आठ, एक माइनस जीरो एक, निकल गया एडजॉइंट। और ए इनवर्स क्या होगा sir? A inverse equal to one by A determinant into adjoint A. खत्म, फिनिश, डेथ, डेथ कर दी क्वेश्चन की सर। बेटा ये तो तीन बाय तीन का है तो फिर भी इतना टाइम लग गया, लेकिन क्वेश्चन को चुटकी में कर सकते हैं, कर सकते हैं ना। अभी आपको दिखाता हूं एनडीए के पेपर में जो सवाल आया था और चुटकियों में हमने उसको कैसे क्वेश्चन को करा था, देखिए अभी दिखाता हूं भाई। तो अगर आप ट्रिक लेके गए होते तो एनडीए 2019 के फर्स्ट पेपर में यह सवाल आया था, आया था। अब जब एनडीए के पेपर में सवाल आया होगा तो मैं ठहरा चलाक आदमी, भाई मैं क्या करने वाला हूं, मैं अपने दिमाग में मान लेता कि यहां पर ऐसे देखो एडजॉइंट भी निकालना है, मैंने इसको मिटो दिया।
ये अब मैं इसको पांच बाय पांच की मैट्रिक्स में कन्वर्ट कर लूंगा। कैसे करूंगा सर? टेपूंगा, तीन दो, भाई देखो तीन दो एक, तीन दो एक, दो चार एक, दो चार एक, टेपना ही तो है, तीन दो जीरो, तीन दो जीरो, तीन दो, फिर दो चार जीरो दो चार, दो चार जीरो दो चार। अब पांच बाय पांच के लिए इसको काट दो, काट दिया। अब बेटा मैं ठहरा चालाक आदमी, उसने बोला एडजॉइंट तो एग्जिस्ट करेगा, इनवर्स एग्जिस्ट नहीं करेगा। भाई देखो अगर मैं तमीज से देखूं तो ये दो एलिमेंट, ये दो एलिमेंट, ये दो एलिमेंट सेम है, मुझे चाहिए नहीं, मुझे तीसरा एलिमेंट चाहिए। वैसे भी मतलब अगर हम इसको करेंगे zero minus zero zero, zero minus दो जीरो, कितना है ये? जीरो माइनस जीरो कितना आएगा? जीरो आएगा, ये आ गया जीरो, यानी ये आंसर नहीं होगा, खत्म बात। बोलो क्लियर है? ऑप्शन ए आ गया भाई, क्यों सॉल्व करना? बी कहां से आ रहा है बेटा? बी थोड़ी आ रहा है। समझ आई मेरी बात? दोबारा देख लो एक बार अगर किसी को डाउट है तो, कोई जल्दी नहीं अपने को, अभी करके दिखा देते हैं। ये देखो भाई सीधी सी बात है, आपने क्या करा, आप मैं पूरा लिख देता हूं यहाँ पे, तीन दो एक दो चार एक जीरो जीरो जीरो, सेम टेपो तीन दो एक दो चार एक, सेम टेपो तीन दो जीरो तीन दो, फिर टेपो दो चार जीरो दो चार, काट दो इसको, जीरो माइनस जीरो जीरो आना है, जीरो माइनस जीरो जीरो आना है, तीनों एलिमेंट जीरो रहेंगे, खत्म बात। आगे निकालना चाहो निकाल के देख सकते हो, zero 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 zero, यानी कि ये दोनों, ये तीनों भी जीरो आ रहे होंगे। आगे निकाल के देखना चाहो देख सकते हो, दो माइनस चार माइनस दो, दो माइनस तीन माइनस एक और बारह माइनस चार आठ। तो ऑप्शन ए हमारा पहले ही करेक्ट आ चुका था, लेकिन हमने फिर भी नहीं करा। अब आप सोचो कितनी देर में हम इस सवाल को करते हैं। बोलो हाँ कि ना, बोलो हाँ कि ना। सर पता नहीं, बट जब से आपने शॉर्ट ट्रिक का सेशन लिया तब के बाद ज्यादा करके शॉर्ट ट्रिक बताने लग गए। <laughs> अच्छा उससे पहले कहीं नहीं था। हाँ तो बेटा वो होता ही है, ये तुम्हारे भाई ने इतनी सारी इजाद करी है, एक थोड़ी है ये। और ये वाली ट्रिक तो आज तो चलो पीडब्ल्यू पे बता रहा हूं, इससे पहले मैं कई जगह पर डाल चुका हूं, कईयों साल पहले, है ना। तो ये एक्चुअल रियलिटी है, एक्चुअल रियलिटी है। उन्हें बोला बाकी चैप्टर भी देख के डाल दो यार, बच्चों का भला कर दो, हम तो चाहते ही हैं बच्चे पेपर ज्यादा से ज्यादा क्लियर करें। भाई देश की, भाई सीधी सी बात है ना, देश की रक्षा जब तक तुम करने बैठोगे नहीं तब तक हम यहाँ पे चाय की प्याली कैसे उठाएंगे, है? तो सीधा हिसाब है। तो आज के बाद जब भी आपको निकालना हो आप ऐसे निकाल सकते हो। तो चलिए एक बारी टू बाई टू की सीख लेते हैं। टू बाई टू की तो हलवा होती है, ठीक है, टू बाई टू की मैं यहां करा रहा हूं।
हाँ, एडजॉइंट टू बाई टू या इनवर्स भी बोल सकते हैं टू बाई टू का। देखो टू बाई टू तो नकली है बिल्कुल, जैसे मैंने बोला A one one, A one two, A two one, A two two, correct, that is my A. अब मैंने बोला आपको ए इनवर्स निकालना है, तो ए इनवर्स क्या होगा, one by A determinant into adjoint A, यही तो होगा। तो जब मैं एडजॉइंट ए की तरफ भागता हूं तो टू बाई टू का एडजॉइंट ए कुछ नहीं है, टू बाई टू के एडजॉइंट ए में आपको कुछ नहीं करना है, एनसीईआरटी में भी अवेलेबल है। तो इन दोनों की टर्म इंटरचेंज, इन दोनों की टर्म इंटरचेंज और इन दोनों के साइन इंटरचेंज। तो बेटा ये टू बाई टू की ट्री बन गई, बट हमने ये इसके अंदर कुछ नहीं किया, ये एनसीआर, एनसीईआरटी में अवेलेबल है, ठीक है। <clears throat> विवेक कश्यप एनसीईआरटी के सर शॉर्ट ट्रिक का सेशन कहाँ मिलेगा बेटा? प्लेलिस्ट है पूरी पीडब्ल्यू पे, चेक कर ले, डाली हुई है मैंने, ज्यादा नहीं डाले, सात आठ लेक्चर डाले हैं। अभी जब ट्रिग्नोमेट्री कराऊंगा ना, बारह तारीख को मैं ट्रिग्नोमेट्री कराऊंगा, तो हाइट एंड डिस्टेंस में ट्रिक्स कराऊंगा, उसके बाद बहुत सारी ट्रिक्स डालेंगी यूट्यूब पे, बहुत सारे टीचर डालेंगे, देख लेना। हाइट एंड डिस्टेंस जब मैं करा दूंगा, फिर अब डायग्राम ड्रॉ करते ही हाइट एंड डिस्टेंस खत्म करा दूंगा। डायग्राम ड्रॉ करते ही आपको पेन नहीं चलाना पड़ेगा, कॉपी के अंदर लिखने नहीं पड़ेंगे चीजें, समझ गए? तो ये वाली ट्रिक तो बेटा कुछ नहीं है, ये तो एनसीईआरटी में अवेलेबल है कि हमने इन दोनों की टर्म इंटरचेंज कर दी, आप कह दीजिए टर्म इंटरचेंज और इन दोनों के sign change, sign change, clear है? तो term interchange and sign change, शाबाश, टू बाई टू। अब आ जाते हैं जरा हम एक बारी माइनर्स एंड कोफैक्टर्स पे। अरे क्या है minor and cofactor, they are halwas. जैसे मैंने बोला A one one, A one two, A one three, A two one, A two two, A two three, उसके बाद मैंने बोला A three one, A three two, A three three, ठीक है बेटा। सच्ची बताऊं तो मुझे लग नहीं रहा कि दो घंटे हो गए पढ़ाते हुए, मुझे लग रहा है अभी शायद आधा घंटा पहले आया था मैं पढ़ाने, और तुम लोग भी शायद जब से पढ़ रहे हो बहुत अच्छा है, अच्छी बात है तो हमारी कि आप लोग भी अच्छे से कर रहे हैं, है ना, जरूरी है। तो पता नहीं लगा भाई कराते कराते, बढ़िया है, अच्छी बात। चलो देखना जरा आगे, इसको आगे बढ़ते हैं, एक मिनट बच्चों बस है। हम्म, देखो जैसे माइनर्स या कोफैक्टर निकाल रहे हैं तो माइनर को हम बोलते हैं M one one, M one two, M one three, लेकिन आप मत बोलो, आप कोफैक्टर पे जाओ सीधा। तीन कोफैक्टर से मैं सारे समझा सकता हूं बेटा। कोफैक्टर को हम सी से भी लिखते हैं और ए से भी लिखते हैं, कैपिटल ए से भी लिखते हैं, एक ही बात है, ठीक है। एक मिनट रुकना बेटा, है मैंने गेट।
हाँ भाई, तो क्या करेंगे, वन वन की जब आप बात करते हैं तो वन वन के अंदर आप बोलेंगे माइनस वन को छोड़ दो, माइनस वन को छोड़ दो, वन वन में फर्स्ट रो फर्स्ट कॉलम को काट दो, कर दो वन टू थ्री थ्री टू और थ्री थ्री, ठीक है बेटा। ये हमने क्या करा, इनको काटा, इन चार एलिमेंट को लिखा, रिमोट देना, ठीक है। तो हम कहेंगे माइनर, ये हमारे माइनर्स होते हैं, इनको हम क्या बोलते हैं, माइनर। मतलब कि हम कहेंगे A two two into A three three minus A three two into A two three, ये माइनर है बेटा। को फैक्टर क्या होते हैं, को फैक्टर में कुछ नहीं करते, माइनस वन की पावर वन प्लस वन, ये एक्स्ट्रा मल्टीप्लीकेशन में आ जाता है, माइनस वन की पावर वन प्लस वन। तो इतना आसान है सारे के सारे को फैक्टर या माइनर्स को निकालना। बोलो क्लियर है, यस और नो? हाँ है ना, सबको समझ आ रही है ये चीज? <laughs> ठीक है, चलो आगे बढ़ते हैं। क्वेश्चन बेटा इस पे पहुंचेंगे, क्वेश्चन पे ना, माइनर्स एंड को फैक्टर के सीधे सीधे क्वेश्चन आएंगे, दो मिनट रुक जाओ, अभी माइनर एंड को फैक्टर के क्वेश्चन आएंगे, कंसेप्ट बता रहा हूं वो तो इसलिए मैंने ये बोल दिया, ठीक है। अब आ जाओ जरा properties of adjoint matrix. Properties का मतलब है बेसिक फॉर्मूलाज, नथिंग एल्स, और कुछ नहीं। अगर मैं बोलूं ए इंटू एडजॉइंट ए, या फिर मैं एडजॉइंट ए को पहले लिख दूं, ए को बाद में लिख दूं, तो आप उसे ए डिटर्मिनेंट आई के बराबर लिख सकते हैं, ठीक है। कोई बच्चा अभी ये मत कहो कि सर माइनर के क्वेश्चन बता दो, क्वेश्चन करेंगे बच्चे, बहुत सारे क्वेश्चन है मेरे पास, आपको दिख ही रहे हैं, है ना। एडजॉइंट ए का ट्रांसपोज एडजॉइंट ए के होल ट्रांसपोज के बराबर होता है, ठीक है। अब मैं अगर आपसे बोलूं भाई फॉर्मूले याद करें सीधे सीधे, पीडीएफ तो आपको मिल ही जाएगी। तीसरा, अगर ए एक सिमेट्रिक मैट्रिक्स है तो एडजॉइंट ए भी सिमेट्रिक ही होगा, ठीक है। तो मैथमेटिकली मैंने यहां पे लिखा हुआ है कि अगर ए ट्रांसपोज ए के बराबर है तो एडजॉइंट ए का जो ट्रांसपोज है वो भी एडजॉइंट ए के बराबर होगा, लिख सकते हैं आप, ठीक है। अच्छा, कोफैक्टर ऑफ ए या फिर एडजॉइंट ए, ए का डिटर्मिनेंट इसके बराबर है बेटा। बोर्ड के लिए बहुत इंपॉर्टेंट फॉर्मूला है, सिर्फ बोर्ड के लिए नहीं सभी के लिए इंपॉर्टेंट है, मतलब कि एनडीए के लिए भी इंपॉर्टेंट है ये। ए और बी दो नॉन सिंगुलर मैट्रिक्स हैं। What is the meaning of non singular? कि उनका डिटर्मिनेंट जीरो के बराबर नहीं है, तो एडजॉइंट ए भी जो है adjoint B into adjoint A के बराबर होगा, मतलब आगे पीछे कर दो, उससे कोई फर्क नहीं पड़ता, ठीक है। अच्छा, आपसे क्वेश्चन है adjoint A adjoint adjoint A A determinant की टर्म्स में लिखना है। सर कुछ नहीं करना, एन माइनस वन की होल पावर थ्री लिख देंगे क्योंकि तीन बार एडजॉइंट आ रहा है। अगर चार बार आता तो चार बार लिख देते, ठीक है। मेरे को तो ठीक है ये बहुत आसान है, टेप के लिख दिया। बेटा क्या रिपीट करूं बता दो, मैं जरा रिपीट कर देता हूं, मैं मना नहीं कर रहा, बट रिपीट क्या करूं। मैंने फॉर्मूले लिखे, उनको मुंह से बोल दिया, अब इसको रिपीट दोबारा कर दो बोलने को, कुछ अलग चीज थोड़ी बता दी। मैंने क्या बोला, ए को एडजॉइंट ए के साथ मल्टीप्लाई करोगे या एडजॉइंट ए को ए के साथ मल्टीप्लाई करोगे तो उसे ए डिटर्मिनेंट आई के बराबर बोलेंगे। एडजॉइंट ए ट्रांसपोज वो एडजॉइंट ए के ट्रांसपोज के बराबर ही होता है, उसमें कोई फर्क नहीं होता, ठीक है। क्वेश्चन कैसे करेंगे आगे आएंगे क्वेश्चन अभी। अगर ए ट्रांसपोज ए के बराबर है तो एडजॉइंट ए का ट्रांसपोज एडजॉइंट ए के बराबर होगा, जैसा कि होता ही है। एडजॉइंट ए का determinant A determinant n minus one होगा, n is order of matrix. A और बी दो नॉन सिंगुलर मैट्रिक्स है, नॉन सिंगुलर मतलब जिसका डिटर्मिनेंट जीरो के बराबर नहीं होता, सॉरी हाँ नॉन सिंगुलर मतलब जीरो के बराबर नहीं होता, सिंगुलर मतलब जीरो के बराबर। तो एडजॉइंट ए बी को adjoint B into adjoint A लिख सकते हैं। तो बेटा दोबारा बोल दिया, रिपीट कर तो दूं मैं, एक चीज तो हो कुछ। आप कह रहे हो कि सर आपने लिखा ए प्लस बी का होल स्क्वायर, मैंने बोला बेटा फॉर्मूला है लिख लो, ए प्लस बी का whole square A square plus two A B plus B square होता है। अब आप कहते हो सर इसको रिपीट, अबे क्या रिपीट करूं मेरे को तो बताओ, फॉर्मूला ही तो लिखा है भाई। पर अगर हमने आदत बना ली ना अपनी तो हम रिपीट ही करते रह जाएंगे बेटा, वो आपकी मर्जी है, आप बुरा मान सकते हो, बट क्या करूं मैं, आदत है। अब देखो क्वेश्चन कैसे आते हैं, यहां से क्वेश्चन शुरू हो जाते हैं, कैसे आते नहीं, कैसे कैसे आते हैं मैं आपको दिखाऊंगा कि ये फॉर्मूला हमने पीछे लिखा था, पीछे से उठाया, ठीक है। सर पावर टू आएगी ना बेटा, क्या कह रहा है मैं समझा नहीं, पावर टू आएगी किसमें, इसमें, इसमें तो पावर टू है ही नहीं। अगर बेटा पावर टू आएगी ना, मेरी बात सुनो, इसमें दो तरीके से आ सकते हैं। अगर पावर टू आएगी तो साथ में ए लिखा होगा मैट्रिक्स की फॉर्म में, और अगर थ्री आएगी तो मैट्रिक्स मत लगाओ, ठीक है। अगर मैं थ्री लिख रहा हूं तो मैट्रिक्स नहीं लगाऊंगा, और अगर टू लगाऊंगा तो साथ में ए मैट्रिक्स लिखूंगा, बस ये डिफरेंस होता है, ठीक है। आगे बढ़े, चलो what is the value of x. कुछ बच्चे बोलेंगे सर जान थी वो मेरी, ये वो वाला एक्स नहीं है। देखो क्वेश्चन में क्या बोला है बेटा, डिटर्मिनेंट में कॉरेस्पॉन्डिंग एलिमेंट बराबर नहीं होते, इसमें पूरा एक्सप्लेन करना पड़ता है। मतलब ऐसा नहीं है कि थ्री एक्स को आठ के बराबर लिख दोगे, ऐसा नहीं होता। इसमें क्या करना होता है, इसमें इसको मल्टीप्लाई, यानी कि चार तड़ाके बारह एक्स प्लस चौदह इक्वल टू बत्तीस माइनस बयालीस, क्योंकि अगर ऐसा होता तो देखो माइनस दो छह के बराबर थोड़ी होता है ना, तो वो पंगा है। तो यह हो गया माइनस दस बारह एक्स प्लस चौदह, twelve x is equal to minus twenty four, x is equal to minus two. अगला सवाल सेम क्वेश्चन है, what is the value of x, क्या करेंगे, टू एक्स स्क्वायर माइनस चालीस इज इक्वल टू अट्ठारह प्लस चौदह, तो टू एक्स स्क्वायर माइनस चालीस इज इक्वल टू बत्तीस, तो two x square is equal to seventy two और x is equal to plus minus six, खत्म। आसान है ना भाई, शाबाश। आगे देखो, ये क्वेश्चन होमवर्क रहेगा आपका, सेम टू सेम क्वेश्चन सारे नहीं कराऊंगा। अगला देखिए, हाँ जो बच्चे कह रहे थे सर किस प्रकार के क्वेश्चन आएंगे, बेटा इस प्रकार के क्वेश्चन आएंगे। वो जो फॉर्मूले लिखवाए थे, सबसे पहले हमने ये वाले फॉर्मूले लिखे थे जिसपे हम क्वेश्चन कर रहे हैं। अब आप ये पेज देख सकते हैं, इस पेज के क्वेश्चन कर रहे हैं, ऐसा कह सकते हैं ये वाला पेज, ठीक है। और सबसे ज्यादा मैंने बोला था ये यूज होता है, ये बोर्ड में भी आता है, ठीक है। देखो चलो पहले इस पेज के फिर इस वाले पेज के एडजॉइंट वाले के करने तो सारे ही हमें, बट आगे पीछे करेंगे, क्या फर्क पड़ रहा है। देखो सर तीन क्वेश्चन लाया हूं उस पे मैं, तीन ए का डिटर्मिनेंट क्या लिख सकते हैं भाई, हमने पढ़ा था के ए का जो डिटर्मिनेंट है वो के की power n into A determinant होता है, तो हमने कर दिया तीन की power n into A determinant. उसने बोला है what is the order, order तीन बाई तीन है, तो एन की वैल्यू तीन डलेगी, तो तीन की पावर तीन इंटू चार, तो सत्ताईस इंटू चार एक सौ आठ इज द आंसर. खत्म। दूसरे क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं, what is the value of this, तो क्या बोलेंगे सर, टू की power n into A determinant, two की पावर थ्री इंटू फोर, तो आठ चौके बत्तीस, बत्तीस आंसर आ गया। A is invertible matrix of order this, adjoint A. अच्छा अब बच्चों ने पूछा था सर एडजॉइंट वाली प्रॉपर्टी पे क्वेश्चन, भाई एडजॉइंट ए का डिटर्मिनेंट का फॉर्मूला मैंने क्या बताया था, ए डिटर्मिनेंट की पावर एन माइनस वन। अब समझ आया कि कैसा सवाल आएगा, ये चीज समझ आई, सवाल कैसा आएगा, बोलो क्लियर है मैं क्या कह रहा हूं, ठीक है। तो ए डिटर्मिनेंट कितना है, पांच, पांच की पावर तीन माइनस एक, पच्चीस आंसर। ऐसा सवाल आएगा जो आप पूछ रहे थे, तो वो मेरे को बताने ही होते हैं, आप वेट किया करो। ये देखिए, ये उससे थोड़ा सा हट हटके क्वेश्चन है, बट उसी से मिलता जुलता और थोड़ा हटके भी, मतलब एक कंसेप्ट से मिलता जुलता है, एक कंसेप्ट से अलग। जैसे उसने बोला ए इंटू ए ट्रांसपोज का डिटर्मिनेंट की वैल्यू क्या होगी। अब आप यहां ट्रांसपोज से घबराएंगे। देखो यार एक बात बताओ, ट्रांसपोज अपने आप में कोई एक मैट्रिक्स है, है ना, तो इसको मैं क्या लिख सकता हूं, A determinant into B determinant.
तो ये क्या हो गया मेरा ए डिटर्मिनेंट, ए ट्रांसपोज का डिटर्मिनेंट। अच्छा, मैंने क्या बोला था आपको कि जो ए डिटर्मिनेंट है वो ए ट्रांसपोज के डिटर्मिनेंट के बराबर ही होता है, कोई फर्क नहीं होता। ये आपको पीछे लिखवाया था जब आप कह रहे थे कि सर बताइए कि किस तरीके से होगा, तो ये इस तरीके से होगा मेरे भाई। ये कितना बन गया टू, और ये भी कितना हो गया टू, तो टोटल आंसर कितना आ गया इसका फोर। खत्म। It is so easy, so नकली, सो लाइक लुकिंग लाइक अ घटिया क्वेश्चन, है ना। अगला देखिए, अब आप इस क्वेश्चन को कर सकते हैं, होमवर्क लिख दूं इस पे मैं सीधा, अभी सेम क्वेश्चन कराया बस वैल्यू बदल के दे दी। ए इंटू एडजॉइंट ए का डिटर्मिनेंट पूछा है बेटा। ए इंटू एडजॉइंट ए हमने क्या पढ़ा था अभी पीछे आप ढूंढ के देखिए एडजॉइंट की प्रॉपर्टी पे, जिसपे आप कह रहे थे सर बताइए ना किस तरीके के सवाल आते हैं, तो बेटा किस तरीके के सवाल आते हैं इस पे आपको दिख गया ए इंटू एडजॉइंट ए, ये देखिए पीछे आ जाइए, इस पे पढ़ा था हमने कि अगर आपको कभी भी ए इंटू एडजॉइंट ए मिले तो ए डिटर्मिनेंट आई लिखेंगे। अब इन्हीं फॉर्मूले पे करा रहा हूं ना बेटा क्वेश्चन, अभी इस पे कराया था क्वेश्चन है ना, तो अभी इस पे भी हल्का सा हो गया, ए ट्रांसपोज ए के बराबर है, ये तो चलो अलग था, बट इस पे हो गया क्वेश्चन। तो ऐसे कराता हूं मैं क्वेश्चन कि भाई जितने फॉर्मूले उन पे सब पे एक एक दो दो क्वेश्चन रहेंगे कम से कम। हाँ, तो ए इंटू एडजॉइंट ए को हम क्या लिख सकते हैं, A determinant I. A determinant क्या आएगा बेटा, वैल्यू निकाल लेते हैं, दस माइनस सात, दस माइनस सात, और आइडेंटिटी मैट्रिक्स आएगी टू बाई टू की, क्योंकि ये दो बाई दो का मैट्रिक्स है। तो ये कितना हो जाएगा, इसे कर लोगे कैलकुलेट, यस और नो? कितना आ रहा है भाई, ये आ गया तीन और ये वन जीरो जीरो वन, बेटा तीन अंदर जाएगा, तीन जीरो जीरो तीन, तो आंसर आएगा नौ, नौ माइनस जीरो नाइन आंसर। बेटा तीन आंसर मत लिख देना, इसका आंसर नाइन होगा। कुछ बच्चे तीन लिखकर आ जाते हैं, गलती हो जाती है भाई, बहुत बड़ी भारी मिस्टेक हो जाता है उस केस में जो बच्चे तीन लिखकर आते हैं बेटा, क्योंकि वो क्या करते हैं, मेरी बात को सुनना, वो क्या करते हैं, इसको एक्सपैंड करके ले आते हैं। ऐसा नहीं है, क्या कहते हैं, कहते हैं सर थ्री ये आई लिखा है इसका डिटर्मिनेंट कर देते हैं। भाई आपको थ्री आई का डिटर्मिनेंट करना है और थ्री आई का डिटर्मिनेंट थ्री का स्क्वायर आई डिटर्मिनेंट होगा, और आई डिटर्मिनेंट की वैल्यू वन होती है और थ्री का स्क्वायर नाइन होता है, तो आंसर नाइन आएगा, नाइन आएगा, क्योंकि ये एक ए इंटू एडजॉइंट ए है। और सवाल में उसने बोला कि डिटर्मिनेंट लगाओ, तो बेटा जब आप डेट लगाओगे तो पूरे क्वेश्चन पे लगाओगे ना, अगर लगाते हो तो।
है ना। तो ये लॉजिक समझ लो कि क्यों इसका आंसर तीन नहीं होगा। ये बहुत कॉमन मिस्टेक है जो जनरली बच्चे करते हैं, कोई बहुत बड़ी बात नहीं है। अच्छा, अगला सवाल देख के आंसर बता दो जरा, what ABC are in AP then. अच्छा, सेम क्वेश्चन है जो 2021 के पेपर में आया ना, सॉरी 2023 के पेपर में, फर्स्ट पेपर में, यहां पर सी था, यहां पे तीन है। सेम मतलब मुझे एग्जैक्ट वैल्यू याद नहीं है, बट ऐसे ही कुछ है। और एबीसी है तो यहां पर एक्स प्लस ए जो यहां लिखा हुआ है ना वो यहां पर है, जो यहां पर एक्स प्लस बी लिखा है वो यहां पर है, और यहां पे एक्स प्लस थ्री लिख दिया है। बस मेरे को ये याद है। कितना आंसर होगा? जीरो। तो सोचो अगर ऐसा सवाल पेपर में आ जाए, अगर वो बोले एबीसी एपी में है, एबीसी जीपी में है, एबीसी एचपी में है, तीनों में से किसी में भी, और उनका इस्तेमाल कर दे डिटर्मिनेंट में, तो हम आंख बंद करके उस डिटर्मिनेंट का आंसर शून्य यानी कि जीरो लिख सकते हैं। क्लियर है ये बात सभी को? ठीक है। अच्छा, हेडिंग डालेंगे प्रॉपर्टीज ऑफ डिटर्मिनेंट। अगर आप ट्वेल्थ के स्टूडेंट हैं तो सीबीएसई बोर्ड के हैं, तो सीबीएसई में आउट ऑफ कोर्स कर दिया था प्रॉपर्टीज ऑफ डिटर्मिनेंट को। तो यहां पर मैं आपको पहले प्रॉपर्टीज ऑफ डिटर्मिनेंट के कुछ रूल्स पढ़ाऊंगा, फिर इसको हम सॉल्व करेंगे। ठीक है, तो एक बारी चलिए इसको रगड़ते हैं फटाफट से, क्योंकि अब हमारे ज्यादातर सवाल ही आने हैं। कंसेप्ट इसके बाद कोई खास कंसेप्ट बचा नहीं है। एरिया ऑफ ट्रायंगल का है, वो तो मैं कहता हूं आप डिटर्मिनेंट से करो भी मत, आप भाई उसमें भी पॉइंट्स देता है, कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री में भी पॉइंट्स देता है, तो कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री वाला फॉर्मूला लगा दो, मैं तो ये बात बोलता हूं। बाकी बच्चों की अपनी चॉइस होती है, बच्चे कैसे करना चाहते हैं उसको, ठीक है, उसके अंदर हम रोकते नहीं है, मैं उसके अंदर आपको चॉइस नहीं देता, आपकी अपनी चॉइस है। बेटा invertible matrix is inverse, is called invertible, ठीक है। चलो देखो, what is the properties of determinant. बेटा प्रॉपर्टीज में क्या कहता है, अगर कोई भी दो मैट्रिक्स, कोई भी दो डिटर्मिनेंट, सर कोई भी डिटर्मिनेंट में दो रो सेम हो जाए या तो उसका आंसर जीरो होता है। Any row of determinant, any two row of determinant are zero, then determinant, the value of determinant is always zero. बोलो हाँ कि ना? ये बात क्लियर है सभी को? डिटर्मिनेंट में हमेशा आंसर जीरो होगा अगर दो रो सेम है। अगर मैं दो कॉलम भी सेम कर दूं तो भी डिटर्मिनेंट की वैल्यू जीरो ही होगी, ठीक है। यानी एनी टू रो और एनी टू कॉलम, देखो इसकी डेफिनेशन ही बनती है, एनी टू रो और any two column of determinant are same then determinant becomes zero. बात खत्म। पॉइंट नंबर थ्री, थर्ड पॉइंट देखिए, अगर मैंने आपसे ये बोला हाँ, कि कोई भी एक पूरी रो जीरो है तब भी डिटर्मिनेंट जीरो होगा। कोई भी एक पूरा कॉलम अगर जीरो है, सर कॉलम जीरो करा था और यहां पे कोई भी एक पूरा कॉलम, यहां पे पूरी की पूरी रो जीरो है और यहां पे पूरा का पूरा कॉलम जीरो है, तो एनी रो और एनी कॉलम आर जीरो, मतलब एलिमेंट्स ऑफ एनी रो और एनी कॉलम आर जीरो, तो क्या होगा, डिटर्मिनेंट की वैल्यू जीरो होगी। Point number five, A plus B, C plus D, E plus F, G H I J K L, that is equals to A C E G I K H J L, plus लगाओ B D F G I K और एच जे एल। ये तो मतलब अगर प्लस है तीनों में तो प्लस लगा देंगे, और अगर तीनों में माइनस हुआ तो माइनस लगा देंगे, यानी कि साइन सेम होना चाहिए हमेशा, साइन में कोई पंगा नहीं होगा। साइन अगर प्लस होगा तो प्लस आएगा, माइनस होगा तो माइनस आएगा। बोलो क्लियर है? ये तो पढ़ा है ना भाई, ठीक है, बहुत बढ़िया, शाबाश। चलो आगे बढ़ते हैं भाई। सर पहला सवाल ट्राई कीजिए, आंसर बताइए। चलिए फिर मैं बताता हूं बेटा, इसको ना हल्का सा हिंट दे रहा हूं, उस वाले उससे एक्सपैंड कर सकते हो। बताया था हबीबी, हबीबी एक्सपेंशन, हबीबी एक्सपेंशन पढ़ी है ना? चलो चलो जल्दी हबीबी एक्सपेंशन कर दो। क्या बताई थी? A cube plus two B cube minus three A B का स्क्वायर। भाई A cube plus two B cube minus three A B का स्क्वायर, हबीबी एक्सपेंशन। बेटा जैसे ही मैं ऐसा तामझाम करता हूं तो पेपर में तो मैं ये नहीं लिखूंगा। पेपर में मेरा पहला स्टेप क्या होगा? My first step is x plus four का whole cube plus two B cube minus three A B का स्क्वायर। बेटा मैंने कौन सी तोप मार ली इसके अंदर? अगर मैंने वैल्यू डाल भी दी तो क्या हो गया भाई एक्सपैंड करने के बाद? आठ दूनी सोलह x cube minus चलो ऐसे ही रहने देते वैसे तो, चलो ठीक है, सोलह कर लो, तीन इंटू चार x square into x plus चार। सर कुछ नहीं कर पाए, कुछ उखाड़ नहीं पाए आप इससे, मैं पहले बता दूं। लेकिन अगर मैं एक काम करूं, ध्यान से सुनना बेटा, अगर मैं एक काम करूं सिंपल सा, ज्यादा मेरे को दिमाग लगाने की जरूरत नहीं है, मैं अपनी मर्जी से x की कोई भी वैल्यू लेट कर लूंगा, लेकिन मेरी एक शर्त है, आपको ध्यान से सुनना, मेरी शर्त क्या है जिसे हम हिट एंड ट्रायल बोलते हैं। ये शर्त आपकी हर क्वेश्चन के अंदर आए, मतलब हर टाइप के हिट एंड ट्रायल में आएगी। शर्त ये है कि जो ऑप्शंस है उसमें कोई भी दो ऑप्शन सेम नहीं बनने चाहिए, कोई भी दो ऑप्शन जीरो नहीं बनने चाहिए, कोई भी दो ऑप्शन वन नहीं होने चाहिए। तो इसके, हाँ जीरो और वन, हाँ बच्चों को पता है भाई, शाबाश, बहुत बढ़िया। तो मैंने क्या किया, मैंने कर दिया यहाँ पे put x is equal to one, मैं x को वन पुट कर रहा हूं। बेटा आप टू भी कर सकते हो, थ्री भी कर सकते हो, फोर भी कर सकते हो। आपने वन किया, छोटा नंबर है यार, पांच का क्यूब 125 प्लस सोलह माइनस चार तड़ाके बारह इंटू पांच, तो 125 माइनस साठ पैंसठ प्लस सोलह इक्यासी, एट्टी वन बन रहा है। अब वन पुट करने के बाद जो इक्यासी देगा वो मेरा आंसर होगा। वन पुट करा मैंने इसमें तो ये आया नौ इंटू पच्चीस, सर ये एट्टी वन नहीं होता, नौ इंटू तीन का स्क्वायर नौ, eighty one. Sir guarantee option B correct होगा, सी और डी नहीं होंगे, काट दो। बोलो हाँ कि ना? कितनी देर लगेगी सर? ये आपका पहला स्टेप होगा, क्योंकि आपको फॉर्मूला याद है हबीबी वाला, तो हबीबी वाला फॉर्मूला आपने लगाया, हबीबी वाला फॉर्मूला लगाते ही आपने एक्स को पुट कर दिया वन, वन पुट करते ही आपको आंसर दिख गया। बोलो हाँ कि ना, क्लियर है, यस और नो? बोलो बच्चों, है क्लियर? बेटा डी गलत है उसका, कह रहे डी, अच्छा उसमें एक प्रॉब्लम है, शायद रिपीट कर रखा है, ऑप्शन चेंज कर लो, ये डी भी रिपीट है तो क्यूब कर लो, ठीक है, चेंज कर देते ना यार, क्या फर्क पड़ रहा है। अबे हमें तो सीखना है ना यार, क्या लेना देना। चलो अगला पकड़ो, क्या अगले वाले में भी हम हबीबी फॉर्मूला लगा सकते हैं? पीछे वाला हबीबी formula, a cube plus two b cube minus three a square b, a cube plus two b cube minus three a b का स्क्वायर, लगा दे हबीबी फॉर्मूला। चलो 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 वैल्यू डालो, चेक करते हैं फिर उसके बाद। फिर मैंने वैल्यू डाली, ए मतलब क्या हुआ, y plus के का होल क्यूब, करेक्ट है, प्लस b कितना हुआ मेरा, y हो गया, माइनस थ्री, ए की वैल्यू मैंने कितनी ले ली, y plus के, और b की वैल्यू मैं कितनी ले रहा हूं, k ले रहा हूं, b की वैल्यू, ओ ओ ओ सॉरी सॉरी, k नहीं है, y है।
ठीक है। अब मुझे करना क्या है, मुझे इसमें वैल्यू पुट करनी है अपनी मर्जी से, अपनी मर्जी से जो मेरा मन कर रहा है मैं वो वैल्यू पुट कर सकता हूं, लेकिन मैं k को जीरो पुट नहीं करूंगा क्योंकि मैं चालाक आदमी हूं, मुझे पता है अगर मैंने k को जीरो करा तो ये जीरो हो जाएंगी तीन टर्म, तीन के चारों, तो k को जीरो नहीं करना, ठीक है। अच्छा, तो मैं k को यहां पे रख रहा हूं वन, जीरो तो रख नहीं सकता। अब अगर मैं y को जीरो रख देता हूं तो ये k क्यूब आ जाएगा, ये माइनस के क्यूब आ जाएगा, ये प्लस के फोर आ जाएगा, है ना, और ये कुछ और आ जाएगा। तो यानी हम एक काम करते हैं, y को रख सकते हैं जीरो, परेशान नहीं करेगा, है ना, देख के पता लग जाता है। तो k को वन पुट कर दिया, y को जीरो पुट कर दिया, तो वन का cube plus two into zero minus three into zero, यानी वन आंसर आना चाहिए। तो वन आंसर किसमें आ रहा है, देखो k को मैंने वन लिया इंटू वन आ रहा है, पहले वाले से वन आ रहा है, दूसरे वाले से वन आ रहा है क्या, दूसरे वाले से माइनस वन आ रहा है, ठीक है, तीसरे वाले से आ रहा है क्या, तीसरे वाले से भी माइनस वन आ रहा है, और चौथे वाले से पता नहीं क्या आ रहा है। बोलो हाँ कि ना, क्लियर है? यस और नो, आंसर समझ आ गया सबको? पहले बताइए जल्दी से मुझे, तरीका समझ आ गया? Is there is any doubt in the तरीका? बेटा बड़े से बड़ा क्वेश्चन और छोटे से छोटा क्वेश्चन हम इस तरीके से उसको छोटा करके कर सकते हैं, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, ठीक है। बोलो यहां तक किसी को कोई परेशानी तो नहीं है? K square three y plus k option आया था, ऑप्शन ए, ठीक है, शाबाश, बहुत बढ़िया, जबरदस्त। आगे बढ़ो। A B C two A two A two B, बेटा ये टू एक्स है और ये टू एक्स है, आई थिंक ये टू एक्स नहीं होगा, एक मिनट रुकना, क्योंकि अगर मैं इसको ऐड करूंगा, हाँ टू एक्स नहीं होगा, मैं चेंज कर रहा हूं इसको, there is some slightly change in the question, x नहीं है कहीं भी, ठीक है, there is slightly typing error, तो टू ए वाला नहीं आएगा, यानी कि हमें जो ऐड करना है वो इधर बी होगा, ठीक है। अगर मैं करता हूं ऐसा तो ये टू बी बन जाएगा प्लस में, और नहीं टू बी नहीं होगा, ये टू सी होगा, ठीक है, क्योंकि A plus B plus C आ जाएगा, तो टू ए प्लस ए है ना, और बी तो आई, तो ये, और ये माइनस सी है तो ये टू सी होगा, ठीक है। अब करते हैं सर, अपनी मर्जी से जो मर्जी ले लो यार एबीसी को, बस फर्क क्या है, आपको जो भी वैल्यू लेनी है सेम आंसर नहीं बनना चाहिए, इक्वल भी मत लेना।
ए बराबर जीरो, बी बराबर वन, सी बराबर टू, खत्म। ए जीरो ले रहा हूं, बी वन ले रहा हूं, सी टू ले रहा हूं। ए क्या ले रहा हूं, जीरो जीरो, एक्सपैंड कर दूंगा, इसके बाद तो एक्सपेंशन इतनी आसान हो जाएगी मेरी। Two B two, two C four, two C four, B minus C minus one minus two minus zero minus one, ठीक है। और लास्ट टर्म जो आएगी वो कितनी आएगी, टू ए यानी कि जीरो, टू बी यानी कि टू, और C minus A minus B यानी two minus zero minus one यानी कि वन। अब एक्सपैंड कर दो, जैसे ही मैं एक्सपेंशन करता हूं it is minus three into minus one minus six, यानी कि कौन आंसर आपको इक्कीस दे रहा है। इक्कीस पूछा ना बेटा, इक्कीस आ रहा, माइनस वन माइनस आठ, सॉरी, तो माइनस नौ, सत्ताईस कौन दे रहा है, सत्ताईस। तो बेटा one minus two minus sorry zero minus one minus two आपको दे देता सत्ताईस, लेकिन माइनस में दे रहा है। ये आपको प्लस सत्ताईस दे रहा है, ये आपको नहीं दे रहा कुछ भी, इसका भी मन नहीं कर रहा कुछ भी वैल्यू देने का, सेम ही लिख दिया, टाइपिंग एरर है, है ना। समझ आ गया तरीका, समझ आ गया। तो कितना भी गंदा क्वेश्चन हो उस क्वेश्चन को आप सॉल्व कर सकते हो। इसके अंदर x को जीरो, y को वन, z को टू लेट करके हो जाएगा। तो ये कुछ क्वेश्चंस हैं जो मैं आपको होमवर्क दूंगा, आगे बढ़ूंगा, टाइम वेस्ट नहीं करूंगा इनमें मैं, ठीक है। अब ये है, इसके अंदर आप एक्सपेंशन कर दो, चाहे दो माइनस करके एक्सपैंड कर दो, चाहे जैसे पुट करके करना है वो कर लो, वो आपकी चॉइस है। थोड़े मुश्किल वाले क्वेश्चन डिस्कस कर देता हूं, ये भी आसान है, ये भी सेम क्वेश्चन है, मुश्किल डिस्कस कर देता हूं। जैसे मुश्किल क्वेश्चन हमारे पास है, ये वाला थोड़ा सा ठीक क्वेश्चन है, ठीक है। तो यहां पर हम एबीसी की वैल्यू को लेट करते हैं। चलिए लेट करिए, what what is the value, इधर वैल्यू को लेट करेंगे एक बार हम जल्दी से सर, तो हम वैल्यू को पकड़कर, हाँ वैल्यू को पकड़ कर रखना अपने पास, ग्रेटनेस की सारी हदें पार कर दी, ओके समझ आ रहा है, बस ये इंपॉर्टेंट है। चलिए लेट करें इसके अंदर इतने बड़े बड़े क्वेश्चन इतने आराम, हाँ बेटा जो जी ओ जे ओ गो जो गोजो बेटा गोजो, ये क्वेश्चन एनसीईआरटी के हैं, बट अभी आगे जो क्वेश्चन है वो पेपर में आए हुए क्वेश्चन है, तो फिर तू बोलेगा अरे हाँ सर ये तो हमने यूं ही फोड़ दिए। लक्ष्य मैंने पहले ही बोला तेरे को जो वैल्यू लेट करनी है वो ऐसी लेट करनी है जिससे तेरे दो आंसर ना आए। अगर नहीं आ रहा तो जैसे मान ले ए और सी करेक्ट आ गया तो वैल्यू को चेंज कर, अब वैल्यू अलग पुट कर दे, करे चेक करें इसका आंसर, नहीं मे बी ए तो नहीं है इसका आंसर।
देखो लेट कर रहा हूं मैं यहां पे ए की वैल्यू, देखो ए की वैल्यू वन लेट मत करना, पता है क्यों? वन का स्क्वायर वन ही होता है और यहाँ पे स्क्वायर का पंगा है, तो टू लेट कर लो, बी की वैल्यू थ्री लेट कर लो, या माइनस टू भी ले सकते हो क्योंकि माइनस टू का स्क्वायर है तो चक्कर नहीं होगा, लेकिन फिर भी चलो थ्री ले लिया हमने, ठीक है। थोड़े इससे कैलकुलेशन लंबी हो जाएगी बट क्वेश्चन आसान हो जाएगा। एक प्लस चार पांच, पांच माइनस नौ माइनस चार, two A B, two A B होगा दो दूनी चार चढ़ा के बारह, तो बारह आ गया। माइनस टू इंटू थ्री यानी माइनस सिक्स आ गया। तो टू बी की जगह पर छह लिखना है, टू ए की जगह पर माइनस चार लिखना है, वन माइनस ए स्क्वायर यानी ये था वन प्लस ए स्क्वायर मतलब चार प्लस नौ है ना, तो one minus four minus nine minus तेरह जमा एक माइनस बारह है ना, माइनस तेरह जमा एक बारह होता है ना भाई। अब बीच वाली टर्म को सॉल्व करते हैं, two A B, two A B मेरा कितना आया था, टू ए बी मेरा बारह आया था। One minus A square plus B square यानी वन माइनस फोर माइनस तीन प्लस नौ, माइनस तीन प्लस नौ इज छह और टू ए यानी कि चार। अब आप इसको एक्सपैंड करो, वैल्यू डालो, चेक करो, I think option B correct आएगा। ठीक है, टाइम वेस्ट करने की जरूरत नहीं है ना। समझ आ रहा है कि वैल्यू को लेट कैसे करना है, टाइम को बचाना कैसे है। अगर भारी से भारी क्वेश्चन हो, आराम से छोटे से छोटे उसको हम कर सकते हैं। दो वेरिएबल की वैल्यू सेम लेट कर सकते हैं। बेटा देख, दो वैल्यू, दो वेरिएबल की वैल्यू को सेम लेट कर ले, पर उससे तेरे ऑप्शन सेम ना आए, बस ये दिमाग में डाल के चल, ऑप्शन सेम नहीं आने चाहिए, लेट कर ले, अलाउड है, बट सेम ना आए दो आंसर, बस ये पॉइंट है। हाँ, ऑप्शन बी ही आएगा, चेक कर लीजिए, ऑप्शन बी आएगा। आगे देखिए, अब सेम क्वेश्चन है ये, मैं टाइम वेस्ट नहीं करूंगा इनमें, आगे बढ़ूंगा। Inverse of matrix already discuss हो चुका है पीछे, गलती से यहां पे टाइप में आ गया। अब हम बात करते हैं सर एनडीए के प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस की। यहां से हमारे प्रीवियस ईयर शुरू होते हैं और लगभग एक घंटा लगेगा हमें सारे पीवाईक्यू खत्म करने के लिए और पूरा मैट्रिक्स डिटर्मिनेंट हमारा यहां खत्म हो जाएगा। सारे 2021 तक के करा के 2023 का टेस्ट लूंगा आज मैं आपसे, बोलूंगा कि हाँ भाई ये 2023 के पेपर में आया था, तो एक घंटा जरा शिद्दत से बैठ जाओ और देखो जितना पढ़ा है क्या उससे क्वेश्चन बन रहे हैं पेपर में, नहीं बन रहे। ठीक है, तो चलिए शुरू करते हैं। सवाल है कि इनमें से किसके बराबर होगा, ए दे रखा है A cube minus two A का स्क्वायर। इतना आसान सवाल है सर, स्क्वायर करेंगे पहले, ठीक है। कैसे आएगा बेटा, जो पीछे क्वेश्चन हमने होमवर्क में दिए वो क्वेश्चन आगे आपके पास कई सारे रिपीट में आएंगे। रिपीट का मतलब है कि उसमें आएंगे, क्या नाम है, रिपीट हो रहे होंगे एनडीए के पेपर में, तो वो वाले करने ज्यादा जरूरी है। वो आपको सिर्फ बेसिक समझाने के लिए था कि बेसिक को आप कैसे फोड़ें, ठीक है। तो इसको हमने ऐसे करा, यानी वन वन जा वन और ये कितना हो जाएगा वन, तो टू। इसको इससे करेंगे तो कितना आएगा माइनस वन माइनस टू, है ना। इसको इससे करेंगे कितना आ रहा है भाई, जल्दी देख के बताओ मेरे को, माइनस टू और इससे कितना आ रहा है प्लस टू, करेक्ट। आप टू को कॉमन ले लीजिए, आपका वैल्यू क्या बन रहा है one minus one minus one one, ये आ गया आपका ए स्क्वायर। तो जब आप ए क्यूब निकालने जाओगे तो ए क्यूब आपका कितना आएगा, ए स्क्वायर इंटू ए, तो ए आपका टू ये रहा, one minus one minus one one, और दोबारा से सेम करोगे तो जैसे ही आप इसे करते हैं तो आपको पता है ये two times one minus one minus one one बन रहा है, यानी कि ये वापस ए बन गया, यानी फोर ए आ गया, दैट इज ए क्यूब। तो ए क्यूब की वैल्यू आप डाल देंगे फोर ए, फोर ए डाल दी, माइनस टू ए का स्क्वायर जो है उसको आप क्या लिख सकते हैं टू ए, तो आंसर कितना आ गया जीरो, यानी कि it is a null matrix. बताओ ऐसा सवाल पेपर में आया एनडीए के पेपर में। हम आराम, मैं कह रहा हूं अगर आप डेढ़ मिनट एक सवाल को देते हैं तो आपके सौ क्वेश्चन खत्म हो जाएंगे एक सौ बीस में से, मतलब सौ क्वेश्चन आप पेपर में कर दोगे डेढ़ सौ मिनट में। और जो बच्चा पैंसठ परसेंट यानी कि लगभग लगभग अठहत्तर क्वेश्चन के आसपास ठीक करके आता है वो बच्चा रैंक होल्डर होता है, ठीक है। ये बात याद रहेगी सभी को। अगले सवाल पे बढ़ते हैं, जल्दी से करना बच्चों। सेम क्वेश्चन ऑलरेडी कर चुके हैं हम, ऑलरेडी पीछे डिस्कस हुआ था, बस मैंने क्या किया था, मैंने उस पर लिखा नहीं था कि कौन से साल का पेपर में आया हुआ क्वेश्चन है। गलत तो नहीं कह रहा भाई, है ना। कट ऑफ कितनी जाती है, फोर्टी परसेंट जाती है मेरिट की कट ऑफ, फोर्टी परसेंट मैक्सिमम जो आज तक की कट ऑफ गई है वो फोर्टी परसेंट गई है, पच्चीस परसेंट मिनिमम। ये हम ऑलरेडी कर चुके हैं क्वेश्चन, पीछे एनडीए दो हजार सेकंड के पेपर में आया था, ये तो अभी डिस्कस कर लिया था हमने। इस पे आ जाओ, ये दे रखा है व्हाट, ये कैसी मैट्रिक्स है, सिंगुलर है। What is the meaning of singular? Singular का मतलब होता है ए डिटर्मिनेंट जीरो के बराबर आना चाहिए, नहीं आ रहा क्योंकि डिटर्मिनेंट कितना आ रहा है इसका, डिटर्मिनेंट आ रहा है zero minus one minus one आ रहा है, तो it is not a singular, singular नहीं है, ठीक है। इनवॉल्यूटरी, इनवॉल्यूटरी पढ़ चुके हैं भाई, निलपोटेंट पढ़ चुके हैं, इडिम्पोटेंट पढ़ चुके हैं, कौन सी मैट्रिक्स है जल्दी से बताओ। निलपोटेंट तो है ही नहीं, निलपोटेंट में, अच्छा सॉरी सॉरी सॉरी, निलपोटेंट गलती से मैंने बोल दिया, निलपोटेंट नहीं है। निलपोटेंट में क्या होता है भाई, जो आपका स्क्वायर आना चाहिए नील के बराबर आना चाहिए, each and every element should be zero. तो चेक करते हैं सर, इसको मल्टीप्लाई करा जीरो, नहीं जीरो का आ रहा है भाई, आइडेंटिटी आ रहा है भाई, ये देखो ऐसे ऐसे, फिर इसको इससे करेंगे तो कितना आ रहा है? शून्य। फिर इसको इससे करेंगे तो कितना आ रहा है? शून्य। इसको इससे करेंगे तो वन। It is identity matrix. ऐसा केस जब ए स्क्वायर आई के बराबर होता है तो ऐसी मैट्रिक्स कौन सी मैट्रिक्स कहलाती है? जल्दी से बताओ। इनवॉल्यूटरी कहलाती है, इनइम्पोर्टेंट कहलाती है, या कौन सी मैट्रिक्स कहलाती है? भाई है तो उन दोनों में से ही है ना। पढ़ाई है ना आज की क्लास में, गलत तो नहीं कह रहा भाई? आज की क्लास में ही पढ़ा है हमने व्हाट इज इडिम्पोटेंट मैट्रिक्स। बेटा इडिम्पोटेंट में ए स्क्वायर ए के बराबर आता है, इनवॉलेंट्री में ए स्क्वायर आई के बराबर आता है। आए ना बेटा, इन ये नहीं पढ़ा था इनवॉल्यूटरी में, है ना? तो it is in involutory matrix, A square I के बराबर या फिर A inverse equal to I और ए स्क्वायर आई के बराबर होता है। ऐसी, ऐसा केस कौन सा होता है? इनवॉल्यूटरी का। क्लियर है? ठीक है, शाबाश। चलो अब देखिए पेपर में आया हुआ क्वेश्चन है एनडीए 2018 सेकंड पेपर में, consider the following statement with respect of matrix A और बी सेम ऑर्डर। आपको वैल्यू बतानी है कौन सी स्टेटमेंट करेक्ट है। ये वन की जगह आई लिखना, ये आई है ऐसा समझ लो, और ये भी आई है। ठीक है, बताइए कौन सी स्टेटमेंट करेक्ट है। बेटा पहली स्टेटमेंट गलत है, मैं पहले बता दूं कैसे गलत है, एक बार देखना जरा। जैसे A square minus B square, आप कहेंगे सर आइडेंटिटी लगा दीजिए, भाई मैट्रिक्स है ये, आपने आरएचएस को सॉल्व किया, इसको सॉल्व करना है एक बार जरा। आरएचएस को क्या आएगा, A square minus A B plus B A minus B square. अब ये एलएचएस के बराबर कब होगा? एलएचएस के बराबर तब होता है ये जब मैं इसको काट पाता, लेकिन काटूँगा कब? जब ये दोनों सेम होंगे। तो मैंने क्या बोला था, ए बी बी ए के बराबर हो, ऐसा हर बार पॉसिबल नहीं है, और यहां पे जब लिखा ही नहीं तो मैं इसे काट ही नहीं सकता, that means it is wrong. अब ए स्क्वायर माइनस आई, अब इसको सॉल्व कीजिए, इसको कैसे सॉल्व करेंगे आप? Proper A I plus A square minus I square minus I A. बेटा इसे काट सकते हैं, आई को ए के साथ करो, ए को आई के साथ, एक ही बात होती है। That is equals to null matrix ऐसा दिया हुआ है। तो ए स्क्वायर को आप आई स्क्वायर के बराबर बोल सकते हैं, आई स्क्वायर को आई बोल सकते हैं, यानी ओनली सेकंड वाली करेक्ट है, बात खत्म, सेकंड स्टेटमेंट करेक्ट होगी। ऐसे क्वेश्चन पेपर में आते हैं। और बेटा मैं ऐसा नहीं है कि सिर्फ एक ही क्वेश्चन लाया हूं 2018 का, 19 का, सारे लाया हूं, आगे पीछे हो सकता है बट होंगे सारे। अब ये क्वेश्चन देखिए, let B is the adjoint, let B जो है वो एडजॉइंट ऑफ ए है, बस बातों में घुमा रहा है ये क्वेश्चन हमें और कुछ नहीं कर रहा। कहता है L be the identity matrix of same order A, L identity matrix है, के जीरो के बराबर नहीं है, the determinant of A matrix निकालना है, नहीं डिटर्मिनेंट कहता है if the determinant of matrix A Same order of A, B is the adjoint of square matrix B, तो वैल्यू बतानी है आपको ए बी किसके बराबर होगा। बेटा रुको जरा, ए बी किसके बराबर होगा, ए बी। अरे भाई अभी तो पीछे क्या हमने ऐसा सवाल नहीं करा, आप बोलेंगे अरे हाँ सर सिर्फ बातों में घुमाया, क्या हमने ऐसा किया था? ए इंटू एडजॉइंट ए क्या पढ़ाया था? जब मैंने बोलता ये छोटी सी कॉमन मिस्टेक है हर बच्चा करता है, A into adjoint A, A determinant I के बराबर होता है, बोला था कि नहीं बोला था? तो बेटा बी का मतलब यहां पे क्या है, एडजॉइंट है, है कि नहीं है? तो फिर अब बताओ क्वेश्चन में कहां गड़बड़ है। तो आपको क्या करना था, ये ए डिटर्मिनेंट के बराबर दे रखा है, एल आपको आई, आई की जगह एल डाल दोगे, ए डिटर्मिनेंट ऐसे का ऐसा। उसने क्या बोला है, उसने बोला है if K is the determinant of A, determinant of A K है, तो के एल डाल दूं मैं यहां पे, तो ए इंटू एडजॉइंट ए को मैं कह सकता हूं जब मैं डेट लगाऊंगा तो that is, मतलब डेट लगा के तो होता था ये, सॉरी, तो that is equals to K L, K L Rahul बन गया ये, option B is correct, K L Rahul बन गया बेटा। कहां से के स्क्वायर एल, स्क्वायर आ ही नहीं रहा भाई। ए इंटू एडजॉइंट ए क्या होता है, ये देखो A into adjoint A, A determinant I, इसका कोई लेना देना नहीं है उससे, क्या नाम है, एन से, पावर से, है ना, है ना। कर दी सेम गलती, सेम गलती है इसमें भी करवाई मैंने तुमसे जो पिछले में बोली थी, याद आई गलती? हाँ भाई याद आ गई गलती, याद करो जरा क्या बताई थी भाई। देखो मैंने तुम्हें इसीलिए दोबारा बोला भाई ध्यान से सुनो, जब भी ये सवाल करते हो देख के क्या करो। उसने बोला है ए इंटू एडजॉइंट ए, हमने ये पढ़ा है ए डिटर्मिनेंट आई के बराबर। ए डिटर्मिनेंट मेरा किसके बराबर हुआ बेटा, के के बराबर। आई मेरा क्या होता है, वन जीरो जीरो वन होता है। तो जैसे ही मैं के को अंदर लेके जाऊंगा, बट मुझे ये नहीं निकालना, मुझे इसका डिटर्मिनेंट निकालना है। और डिटर्मिनेंट में मैंने पीछे भी आपको बताया था क्या होता है गेम। गेम होता है मेरे भाई ऐसे करके के इंटू वन जीरो जीरो वन, है ना। अब इसको अंदर लेके जाओ फिर बनाओ, तो ये हो जाएगा के स्क्वायर आएगा, और के स्क्वायर आ रहा है और साथ में आई की वैल्यू आपको एल के बराबर दे रखी है, तो के स्क्वायर एल आंसर बनेगा, के एल राहुल नहीं आएगा। गलती पता लग रही है, है ना?
हाँ, आज दो बजे तक हो जाएगी क्लास खत्म। हाँ सेम ऑर्डर है बेटा। गलती सोचो क्या करी थी पिछली बार, ध्यान से बच्चों ध्यान से, क्योंकि जब डेट में से आप इसको बाहर निकालोगे तो ऑर्डर दो का के स्क्वायर बनेगा। आपका सही था, बढ़िया, अच्छी बात है जिन्होंने करा। मैं यही तो बता रहा हूं कि पिछले में भी मैंने ये वाली बात बताई थी। Only A B, only B था उसमें, ठीक है। अगला बेटा ये स्टार नहीं है, ट्रांसपोज है, ट्रांसपोज कर देना इसको, ठीक है। एनडीए के पेपर में देखो सवाल देखो क्या रखा है भाई, ये क्या सवाल हुआ, कहता है एनडीए 2018 सेकंड में consider the following statement, ABC of same order A plus B plus C का ट्रांसपोज जो है वो A transpose B transpose C transpose के बराबर है। यस, ये बात सही है भाई, तीनों को अलग अलग कर सकते हैं, मैंने बताया था। तो पहली स्टेटमेंट तो करेक्ट है, ठीक है। अच्छा, क्या ए बी के ट्रांसपोज को ये लिख सकते हैं? नो, हमने पढ़ा था कि जो ए बी का ट्रांसपोज होता है वो बी ट्रांसपोज ए ट्रांसपोज के बराबर होता है। तो सेकंड स्टेटमेंट रॉन्ग है, हटाओ इसको, सेकंड रॉन्ग को हटाओ, सेकंड रॉन्ग को हटाओ, सी ऑप्शन करेक्ट हो गया, चेक भी मत करो। और थर्ड वाला भी हमें पता है ये भी करेक्ट है। मतलब सीधे सीधे फॉर्मूले पूछे हैं पेपर में, समझ आ रही है मेरी बात? सीधे सीधे फॉर्मूले, सीधे सीधे, कुछ छेड़ने की जरूरत नहीं है। दस दस सेकंड के सवाल हैं। हाँ, ये हमने अभी डिस्कस नहीं करा था, एक बार यहीं पर डिस्कस कर लेते हैं, कंसिस्टेंट इनकंसिस्टेंट, ठीक है। अगर डिटर्मिनेंट देखिए, इसका पहले आप डेट निकालिए, दो तीन पांच, एक माइनस दो माइनस तीन, माइनस तीन दो माइनस एक। बेटा क्या किया मैंने, मैंने लिखा है दो तीन पांच, एक माइनस दो माइनस तीन, माइनस तीन दो माइनस एक, ठीक है। मैंने इनको डेट में लिख दिया। फटाफट से मुझे इसको एक्सपैंड करके दे दीजिए। फाइंड द एक्सपेंशन, एक्सपेंशन करिए इसकी जल्दी से, बोलो हाँ के ना, आंसर बताइए इसका जल्दी से क्या होगा। सर सेम ऑर्डर तो तीन बाय तीन भी हो सकता है। एक मिनट रुक जा, किसमें कह रहा है बेटा, पिछले वाले में? हाँ कितना भी हो सेम ऑर्डर तीन बाय तीन हो, चार बाय चार हो, मुझे कोई लेना देना नहीं है, उससे कोई लेना देना नहीं है। जीरो नहीं, जीरो नहीं आ रहा बेटा, मेरे हिसाब से जीरो नहीं आएगा। Two into two plus six minus one into expanding along R one कर रहा हूं, ठीक है, माइनस तीन माइनस दस, नौ प्लस दस, आठ दूनी सोलह प्लस तेरह, तीन इंटू उन्नीस, तो ये कितना है ट्वेंटी नाइन माइनस सत्तावन। भाई जीरो के बराबर नहीं आया, बात खत्म।
कुछ बच्चे कह रहे हैं अट्ठारह, कुछ बीस, कुछ पच्चीस, कुछ तीस। मैं दोबारा बता देता हूं, सुन लो ध्यान से बेटा कैसे करेंगे। ये कट गया पूरा, कॉर्नर आया टू, आया टू, क्या बनेगा, इन दोनों को मल्टीप्लाई टू प्लस सिक्स, ठीक है। फिर कॉर्नर ढूंढो क्या आ रहा है, ये गया पूरा पूरा, कितना आ रहा है corner, minus one into minus तीन माइनस दस, ठीक है। लास्ट बट नॉट लीस्ट ये कट गया, कॉर्नर कितना आया, माइनस तीन इंटू माइनस नौ प्लस दस, ठीक है। छह दो आठ, आठ दूनी सोलह प्लस तेरह माइनस ये एक बचेगा तो माइनस तीन आ जाएगा, तो छब्बीस आ रहा है, which is not equal to zero. बेटा अगर ए डिटर्मिनेंट जीरो के बराबर नहीं है तो उस केस में आपका जो आंसर आएगा वो याद रखना इज कंसिस्टेंट। अगर जीरो के बराबर ना हो तो उसे बोलते हैं कंसिस्टेंट होगा विद अ यूनिक सॉल्यूशन। उस केस में आपका जो सॉल्यूशन है वो यूनिक आएगा। बोलो हाँ के ना, क्लियर है, यस और नो? सर ये बायो की क्लास है क्या? हाँ बेटा बायो की है, ठीक है, हाँ बिल्कुल बायो की क्लास है, नो डाउट। तो बोलो क्लियर है, यस और नो, जल्दी बताओ। एकदम मक्खन मक्खन क्वेश्चन है भाई। हो रहे हाथ चल रहा है बढ़िया से, हाथ बढ़िया चल रहा है बेटा, कोई दिक्कत तो नहीं आ रही किसी भी बच्चे को? पहले बता दूंगा जल्दी से, आगे बढ़े बेटा। हाथ अगर हमारा चल रहा है ना तो इसका मतलब हम बढ़िया पढ़ रहे हैं। अगला देखो, अगला सवाल है what should be the value of x so that do not have inverse. बेटा किसका इनवर्स नहीं होता? जब ए डिटर्मिनेंट जीरो आ जाए तो हम कहेंगे इनवर्स नहीं है, ए डेट जीरो हो तो इनवर्स नहीं होगी। तो ए क्या होता है भाई, क्या क्वेश्चन क्या है? देखो ये ऐसे सवाल अगर हमारे पेपर में आ जाए तो हम क्या बोलेंगे इनको कि सर बल्ले बल्ले हो गई, माइनस सोलह इज द आंसर. बताओ यार, है। अगला, ए और बी दो इन्वर्टेबल मैट्रिक्स है, then what is A B का होल इनवर्स। सर क्या पड़ा है, बी इनवर्स ए इनवर्स, खत्म खत्म, फिनिश, डेथ, क्वेश्चन की डेथ कर दी। Sir what is adjoint of the matrix. अब आगे एडजॉइंट आ गया, टू बाई टू का है, पहले इसको चेंज करो। कॉस नेगेटिव को खा जाता है, साइन बाहर फेंकता है, साइन बाहर फेंकता है नेगेटिव को, और कॉस नेगेटिव को खा जाता है। तो आपको क्या समझाया था, टू बाई टू में एडजॉइंट कैसे निकलता है, इन दोनों की टर्म इंटरचेंज, तो इससे कोई फर्क नहीं पड़ेगा इंटरचेंज करने से। और आपको बताया था इन दोनों के साइन इंटरचेंज, तो आंसर चेक कर लेते हैं, what is the required answer of adjoint. तो अगर आप ढंग से सारे कंसेप्ट लगा लो तो इसीलिए मैं आपको मैट्रिक्स डिटर्मिनेंट करा रहा हूं, क्योंकि ऐसा चैप्टर है दस के दस सवाल आप फोड़ सकते हो पेपर में, फोड़ सकते हो नहीं फोड़ सकते?
है ना। 10 के 10 सवाल आपके कर सकते हैं। अगला देखो, square matrix which of the following hold. बेटा अभी धीरे धीरे ना क्वेश्चन चेंज हो जाएंगे आपके। बताओ कौन सी स्टेटमेंट सही है और क्यों और क्यों नहीं। Which of the following is correct and क्यों एंड क्यों नहीं। फिर मैं आपके साथ डिस्कस करूंगा 2023 का क्वेश्चन पेपर और उसे हम एज अ टेस्ट करेंगे कि क्या हमसे क्वेश्चन हो रहे हैं, और अगर हमसे हो रहे हैं तो इसका मतलब हम सही पढ़ रहे हैं, हमारी डायरेक्शन एकदम मक्खन है, उसमें कोई दो राय नहीं है, हम एकदम फोड़ के डायरेक्शन पढ़ेंगे, आंसर को करेंगे। देखो भाई, पहली स्टेटमेंट करेक्ट है, यस सर। दूसरी स्टेटमेंट के क्या बोला है, डिटर्मिनेंट ए इनवर्स को हम क्या लिख सकते हैं बेटा, ए डिटर्मिनेंट की होल पावर माइनस वन और वन बाई ए डेट आ जाएगा वो, तो सेकंड भी करेक्ट है। थर्ड, लैम्डा ए का इनवर्स कह रहा है, क्या लैम्डा ए इनवर्स के बराबर होगा? नो सर, ये भी इनवर्स होना चाहिए था, यानी थर्ड स्टेटमेंट रॉन्ग है, पहली दो सही है, पहली दूसरी करेक्ट। अगला सवाल, ये बेटा ऐसे दिया हुआ है, पूरा पूरा आपको एक्सपैंड करना है। एनडीए 2019 के सेकंड पेपर का क्वेश्चन है, कुछ नहीं करना सर, एक्सपेंशन पर जाओ, है ना, और तो कुछ है ही नहीं इसके अंदर। सीधा मैं थोड़ा सा करके दे देता हूं, 1 2 6 2 6 24, ठीक है, 6 24 120। देखिए आपके पास इसके तरीके हैं कि आप दो जीरो बना के एक्सपैंड कर दो, जैसे आप कह सकते हो R2 tending to R2 minus two R one and R3 tending to R3 minus six R one. इससे फायदा क्या होगा, इससे मेरे दो जीरो बन जाएंगे, रो वन में कोई बदलाव नहीं है भाई, एक्सपेंशन करने में आसानी होगी ना, यहां जीरो बन गए, यहां पे क्या होगा छह माइनस डबल यानी चार, छोटा भी हो गया नंबर, चौबीस माइनस बारह, बारह ये भी छोटा हो गया भाई नंबर, कितना आसान हो गया। इधर माइनस करेंगे तो कितना आ जाएगा, बारह आ जाएगा यहाँ पे, और यहाँ पे 120 में से 36 माइनस कर दो, कितना आ रहा है भाई, चार इधर आया, ग्यारह आठ चौरासी आ रहा है, ठीक है। अब आप यहां पे सीधे एक्सपेंशन करो और चेक करो कौन सा आंसर करेक्ट है। ये गया ऐसे का ऐसा वन, चौरासी इंटू चार माइनस एक सौ चौवालीस, तो चार चौक सोलह का छह एक, आठ चौक बत्तीस और एक तैंतीस, तो दो बचेगा और कितना बचेगा नौ, एक सौ बानवे, नहीं क्या कर दिया भाई, दोबारा कर रहा हूं भाई एक्सपेंशन, मैंने कहीं पर कैलकुलेशन में गलती करी है, ठीक है। तो यहां पे कर रहा हूं, ये क्या बनेगा 1 0 0 2 6, देखो 6 माइनस चार, अच्छा 6 माइनस चार होना था, 2 आना था, मैंने 6 माइनस दो कर दिया उसको गलती से, ठीक है। 24 माइनस बारह बारह, ये ठीक था, ठीक है, उसकी वजह से वैल्यू चेंज हो गई थी मेरी। 24 माइनस बारह बारह, ये भी ठीक था। तो 120 माइनस छत्तीस, तो 30 घटाते तो 90 आएगा, 90 की जगह 84 आएगा, ठीक है, 84 आएगा। एक्सपैंड करेंगे तो चौरासी इंटू दो माइनस एक सौ चौवालीस इज द आंसर. तो चार दूनी आठ, आठ दूनी सोलह, एक सौ अड़सठ माइनस एक सौ चौवालीस, चार आया और छह में से चार गए दो, चौबीस is the answer, option C is correct. सीधी एक्सपेंशन, साधारण सा क्वेश्चन आया था एनडीए के पेपर में। अगला क्वेश्चन देखिए, sir what is the value of x satisfy these condition. बेटा कुछ नहीं करना था, एक्सपेंशन करके बात करो इनसे और कुछ नहीं। चलो ट्राई करो पहले, पहले तुम ट्राई करके आंसर दो। मैं आपको 2023 का ऐसा, बेटा 2021 के क्वेश्चन भी करने हैं, चिंता नहीं करो, आराम से करेंगे। पहले सॉल्व करो जितना कर पा रहे हो, उसके बाद करेंगे, ठीक है। लेट्स ट्राई वंस. हाँ जी सर, क्या उसका तो 24 आ गया भाई, उसकी दिक्कत थोड़ी है जी। अच्छा कैसे कर रहे हो भाई? भाई सीधी सीधी एक्सपेंशन पे लो और कुछ मत करो, सीधा एक्सपेंड करो, वैल्यू चेक करो, आंसर आ जाएगा ऑटोमेटिकली। कुछ है ही नहीं इस क्वेश्चन में। अगर आप इसके अंदर कोई तंत्र मंत्र विद्याएं लगाना चाहते हो तो कुछ मत लगाओ, सीधा सवाल सॉल्व होगा। एक्सपैंड करो, दो टर्म है, दोनों को एक्सपैंड करो। भाई कैसे करेंगे? एक्सपेंडिंग अलोंग आर वन करा, x into two minus one, ठीक है, minus zero plus two into, भाई पहले वाले को एक्सपैंड कर रहा हूं ऐसे, तो टू एक्स माइनस टू खत्म, है ना, प्लस इसको करोगे क्या बनेगा, three x into two minus one, फिर अगले वाली जीरो, लास्ट वाले को पकड़ो टू, तो plus two into x square minus zero. तो बेटा पता है प्रॉब्लम कहाँ थी? प्रॉब्लम ये थी, हम सोचते हैं एक्सपेंशन बहुत बड़ी होगी इसकी, लेकिन एक्चुअल में नहीं है। तो ये बन जाएगा चार एक्स माइनस चार, ये बन जाएगा three x plus two x square equal to zero. तो ये हो गया टू एक्स स्क्वायर, तीन और चार सात और एक आठ, आठ एक्स माइनस चार इक्वल टू जीरो।
आठ एक्स नेगेटिव नहीं है, पॉजिटिव है, ठीक है। टू से डिवाइड कर दो, x square plus four x minus two equal to zero. बेटा मिडल टर्म स्प्लिटिंग होगी नहीं क्योंकि ये रूट वाले नंबर्स हैं, तो ये तो हमें पहले ही पता था कि मिडल टर्म स्प्लिटिंग तो होनी नहीं है। बोलो क्लियर है? अब आप इसके अंदर x की वैल्यू निकालेंगे, x का फॉर्मूला क्या होता है, x is equal to minus b plus minus root under b square minus four a c upon में टू ए। क्या आंसर आया? माइनस चार प्लस माइनस रूट सोलह और आठ बत्तीस। ओ सोलह और आठ बत्तीस कहां से कब से होने लग गया भाई? <laughs> सोलह और आठ चौबीस अपॉन दो, तो हो जाएगा चार प्लस माइनस, भाई देखो छह चौक चौबीस होता है, यानी कि दो रूट छह बटे दो आएगा, यानी two plus minus root six is the answer. Two plus minus root six is the answer. Minus भी, अच्छा नेगेटिव भी है बेटा, देखो माइनस फोर खा गया मैं, मेरे को भूख लग रही है, तो ऑप्शन डी करेक्ट हो गया। तो क्वेश्चन बहुत प्यारा था, राज दुलारा था, अपनी मम्मी की आंखों का तारा था, है ना। ठीक है भाई, ए नहीं है मेरे भाई, ए नहीं है, डी है। X plus a plus b plus c equal to zero, then what is the गंदी सी टर्म की वैल्यू। अब बेटा इसके अंदर अगर आप हिट हिट एंड ट्रायल लगाओगे ना तो वो ज्यादा महंगा पड़ेगा, महंगा पड़ेगा, ठीक है। चलो बताओ बाकी बच्चे वैल्यू, क्या आंसर आ रहा है भाई? भाई इतना नकली क्वेश्चन है, x plus a plus b plus c zero है, अगर मैं सबको ऐड कर दूं तो क्या हो जाएगा, c one tending to c one plus c two plus c three, ठीक है। तो ये सबके पास आएगा। अब जैसे ही आप इसको कॉमन ले लेते हैं, आप ठहरे चालाक आदमी, आपको पता है ये कॉमन आ रहा है, भाई बाकी अंदर जो मर्जी आता रहे, मेरे को कोई लेना देना थोड़ी है। जैसे ही ये कॉमन आ रहा है, बाहर मैं लिख रहा हूं x plus a plus b plus c और यहां पे लगा रहा हूं डिटर्मिनेंट। अब ये टर्म जीरो के बराबर है तो zero multiply by anything is always zero. एक स्टेप का आंसर था। <clears throat> अगला सर कहता है what is the value of x and y. अब हम ऐसे क्वेश्चन को देख के डरना पहले शुरू कर देते हैं। क्यों डरना शुरू कर देते हैं? क्योंकि हमें ये लगता है कि भाई ऐसे क्वेश्चन हम नहीं कर पाएंगे, क्योंकि इसके अंदर मैट्रिक्स आ गया, एक्सपेंशन करेंगे। अबे मैट्रिक्स डिटर्मिनेंट के क्वेश्चन आसान होते हैं, कभी छेड़ो मत, आराम से सॉल्व करो, जल्दी मत मचाओ। जल्दी मचाओगे तो उसमें गलती कर दोगे बस, और कुछ नहीं है। That is equals to six plus eleven iota लिख देना, ठीक है। अब इसे एक्सपेंडिंग अलोंग सी वन कर रहा हूं क्योंकि एक जीरो है, तो एक्स हो जाएगा मेरा minus iota minus two iota का स्क्वायर, माइनस वाई लगाया, भाई मैंने ऐसे करा ना, इसको काटा, minus iota minus two iota का स्क्वायर, ठीक है। माइनस वाई गया मेरा, तो थ्री आयोटा का square minus two iota is equal to छः प्लस ग्यारह iota, hmm minus i plus two, Minus three minus two iota, बस आयोटा की वैल्यू डालनी है और कुछ थोड़ी करा मैंने। अब मैंने कहा minus x i plus two x plus three y plus two y iota is equal to छः जमा ग्यारह आयोटा। है कोई दिक्कत या परेशानी? अब कंपेयर कर लो sir, real number real part को रियल के बराबर, two x plus three y बराबर छः and minus x plus two y बराबर ग्यारह। तो क्या अब हम कैलकुलेट करके x और y की वैल्यू निकाल सकते हैं? X की जगह अगर मैं माइनस तीन डालता हूं तो तीन दूनी छह और चार तिया बारह, तो पहला ये सेटिस्फाई कर गया, माइनस तीन उधर डाला तो प्लस तीन प्लस आठ, पहला ऑप्शन ही सेटिस्फाई कर रहा है दोनों इक्वेशन को, ठीक है। Option A is satisfy the equation. अगला, A is a square matrix of order three such that determinant is चार, what is the determinant of its transpose? क्या ऐसा सवाल मैंने अभी पीछे कराया था? तो मैंने तो इससे मुश्किल कराया था, मैंने तो ये वैल्यू पूछी थी आपसे। उसने क्या बोला है, ए डिटर्मिनेंट की वैल्यू चार है, तो आप उसके ट्रांसपोज की डिटर्मिनेंट की वैल्यू बताओ। बताना भाई कितनी होगी? अगर अभी पीछे से पढ़ते हुए आ रहे हो तो आप खुद बोलोगे कि सर जो पढ़ा है उससे रिलेटेड जितने क्वेश्चन हम कर रहे हैं सारे आंख बंद करके कर सकते हैं। हाँ भाई बढ़िया, yes four is the correct answer, शाबाश, क्योंकि ट्रांसपोज और उसमें कोई फर्क नहीं होता है, आंसर आपका सेम आता है, है ना। बढ़िया भाई शाबाश, बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया। चलो अगले सवाल की तरफ बढ़ते हैं, आंसर बताना मुझे। ये रहा क्वेश्चन, थोड़ा ध्यान से करना, आपको कंफ्यूज करने के लिए दी हुई है। एन की वैल्यू ग्रेटर देन वन इंपॉर्टेंट है उसमें ये वाला point, n is greater than one is most important point here, make it fast. इसका आंसर बताइए। क्वेश्चन समझ आ रहा है सभी को, दिख गया बेटा? ध्यान से करना, कंसेप्ट लगा के चलना, एडजॉइंट ए वाला जो बताया था, क्योंकि यहां पर वो यूज होगा फिर आप रोओगे, मैं पहले बता रहा हूं। एडजॉइंट एडजॉइंट वाला कहता है इनमें से कौन सी स्टेटमेंट सही होगी। अबे देखो ये नेगेटिव है, नेगेटिव आंसर आएगा तो, तो रॉन्ग ही है। अब इसके अंदर प्रॉब्लम है, क्यों भाई? अगर हमारा डेट नेगेटिव ए है तो वो नेगेटिव तो बाहर आ जाता, अगर कब आता बाहर, देखो ऐसे आता माइनस, अगर मान लो ये टू बाई टू का मैट्रिक्स होता, अगर ए जो है वो टू बाई टू का मैट्रिक्स होता तो अच्छा इसको ऐसे लिख दें, चलो अभी आपको तरीका बताता हूं। माइनस ए डिटर्मिनेंट, हमें ऑर्डर नहीं बताया, वो ऑर्डर वन से बड़ा बोला है बस। क्या मैं ऐसे लिख सकता हूं? तो मैं कह देता सर माइनस वन की पावर एन ए डिटर्मिनेंट, ये फॉर्मूला हमने पढ़ा है भाई, हमने पढ़ा है ना के ए डेट को हम ऐसे लिख सकते हैं के की power n into A determinant. अगर मान लो एन हमारा टू है तो हमारा आंसर आता सेम।
लेकिन एन अगर हमारा तीन है तो आंसर जो आता वो आता नेगेटिव। तो इससे पता लगता है एन के ऊपर डिपेंड करेगा, मतलब कि जो फॉर्मूला है वो यही तो है, यही तो पढ़ा है ना। तो सीधा फॉर्मूला पूछा था उसने आपसे, यानी ये भी करने की जरूरत नहीं थी, बट आपको समझाने के लिए मैंने बताया ऑप्शन बी यहां पे करेक्ट था। सीधा सीधा नेगेटिव भी हर केस के लिए नहीं है, पॉजिटिव भी हर केस के लिए नहीं है, और यहां पर एन तो आएगा ही नहीं, ठीक है। तो ऑप्शन बी यहां पर करेक्ट था। बहुत बढ़िया सवाल था। अगला सवाल एनडीए 2019 के फर्स्ट पेपर में आपके डायरेक्शन क्वेश्चन है, और कितने क्वेश्चन है इसके ऊपर बता देता हूं, एक, दो, दो क्वेश्चन है, जल्दी से बताइए आंसर। पहले का det two A B, det two A B, अरे क्यों घबरा रहे हो मेरे भाई, के ए का डेट क्या होता है, के की पावर एन ए डिटर्मिनेंट, यहां पे भी यही लगेगा, टू की पावर एन ए बी का डिटर्मिनेंट और टू की पावर एन ए डिटर्मिनेंट और बी डिटर्मिनेंट, यही तो पढ़ा था। तो टू की पावर एन, एन कितना है तीन, ए डिटर्मिनेंट कितना है मेरा चार, ये कितना है तीन, चार तिया बारह अट्ठे छियानवे, है ना। मुश्किल है बताओ, पेपर में आया हुआ सवाल इतनी देर में हो गया। अब डेट थ्री ए बी, देखो भाई डेट थ्री ए बी का इनवर्स, ये भी बेवकूफ बनाने के लिए दिया था, थ्री की power N A B inverse का डेट, हम इसे क्या लिख सकते हैं, हम लिख सकते हैं थ्री की power N A determinant into B inverse का डिटर्मिनेंट, और हम इसे ऐसे लिख सकते हैं थ्री की power N A determinant B determinant की होल पावर माइनस वन, यही बोलूंगा। तो अब मेरे पास वैल्यू है थ्री की power three into A determinant चार, बी डिटर्मिनेंट मेरा थ्री है, तो हम कह देंगे इसको सत्ताईस इंटू चार इंटू एक बटे तीन, यानी ये कट गया नौ चौक छत्तीस इज द आंसर. आगे बात समझ में, बोलो क्लियर है डायरेक्शन क्वेश्चन? सर ये सारे के सारे पेपर में आए हुए क्वेश्चन है, मैं कहीं पाकिस्तान से नहीं लेकर आया हूं, मैं पहले बता दूं, अगर आप सोच रहे हैं कि पाकिस्तान से सर उठा के ले आए, गलत। अगला सर, इस वैल्यू को या तो याद कर लो या ऐसे ही कर लो, इसका आंसर होता है आइसोसेलेस। मैं करके दिखा देता हूं proof, that is not a big deal, ठीक है, मैं प्रूफ करके दिखा देता हूं। वैसे प्रूफ करने का तरीका यह है, दो जीरो बनाओ और उसके बाद कॉमन लो, तो आपका कॉमन जो आता है वो ये आता है कि साइन ए साइन बी के बराबर है, फिर आइदर और आइदर और, टाइम वेस्ट नहीं होगा ना यार इसमें, साइन बी जो है वो सी के बराबर है, और फिर आप कहेंगे सी जो है वो ए के बराबर है। अब पता है बहुत सारे बच्चे क्या बोल देते हैं, बहुत सारे बच्चे ये बोल देते हैं कि सर यहां से हमें पता लग गया ए बी के बराबर है, बी सी के बराबर है और सी ए के बराबर है, तो ए बी सी बराबर हो गए। भाई ये और लगा हुआ है, और का मतलब होता है या, तो या का मतलब है या तो ए बी के बराबर होगा या बी सी के या सी ए के, तो सीधा सीधा आंसर आएगा ए बराबर बी, यानी कि आइसोसेलेस ट्रायंगल है। बोलो क्लियर है ये चीज, सबको याद रहेगी ये बात, यस और नो?
ठीक है। अजरबैजान, अजरबैजान में क्या कर रहा है भाई उज्जवल, पढ़ रहा है क्या कर रहा है? हेलो हेलो, शाबाश। अगला सवाल, sir what is the matrix. अब देखिए ये क्वेश्चन हम पीछे डिस्कस कर चुके हैं ऑलरेडी, इसको मैं नहीं ले रहा हूं, ठीक है। अब भाई इसका आंसर क्या लिखोगे जल्दी से बताओ। ये मैंने पीछे भी बताया था कि अगर U V W all positive P H Q R term of GP, then इस डिटरमिनेंट की वैल्यू आंख बंद करके जीरो होगी, क्योंकि एपी जीपी एचपी का क्वेश्चन है, तो आंसर हम आंख बंद करके शून्य लिख सकते हैं, है ना। मैट्रिक्स डिटरमिनेंट छोटा टॉपिक है। X sorry if a plus b plus c equal to zero then which of the following is the solution of this गंदी सी टर्म। बेटा a plus b plus c is the solution, तो आप कुछ मत कीजिए, आप इसको ऐड कर लीजिए पहले। आपको पता है a plus b plus c minus x मिल जाएगा, और इधर भी a plus b plus c minus x मिलेगा, इधर भी a plus b plus c minus x मिलेगा। थोड़ा थोड़ा डिटर्मिनेंट का सवाल आ जाता है कोई आधा, जिसमें आपको थोड़ा सा टाइम लगे, लेकिन दस क्वेश्चन है, दस में से आठ सवाल ऐसे होंगे जो आपका टाइम नहीं खाएंगे, जो आपको चुटकियों में सॉल्व कराएंगे, ये बात याद रखो। तो जैसे ही मैं इसे कॉमन ले लेता हूं, it is a plus b plus c minus x one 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 c b minus x a b a c minus x, ठीक है, इक्वल टू जीरो। अब मैं कहूंगा ये complete term equal to zero, तो a plus b plus c zero है, तो आप कहेंगे x की वैल्यू कितनी आ रही है, जीरो आ रही है। तो बहुत सारे बच्चे x को जीरो लगा के आ जाएंगे। आके ना पहले ये बताओ भाई, आइदर और में जाएगा ना ये, आइदर और में भाई क्लियरली पता लग रहा है ना, this complete term equal to zero, तो ये यहां से मेरा एक ही स्टेप में आंसर आ गया सीधा सीधा कि x उधर चला जाएगा, x is equal to a plus b plus c और a plus b plus c की वैल्यू जीरो है, तो हमारा x जो है वो जीरो आ जाएगा। साफ सुथरा सा आंसर खत्म, कुछ नहीं है, हलवा हलवा हलवा। कॉन्जुगेट से सेलेक्टेड क्वेश्चन बेटा आएंगे, रुक जा दो minute. Which of the following factor does the expansion of determinant. अब आप इसे चेक कर सकते हैं फैक्टर कैसा होगा इसका, एक्सपेंशन करे बिना चेक नहीं कर पाएंगे। तरीका यह है कि आपने क्या करा, x को तीन ले लिया, तीन पुट करा और जीरो आंसर आना चाहिए, फैक्टर वही होता है। टाइम वेस्ट नहीं करूंगा क्योंकि क्वेश्चन बहुत सारे कराने हैं मुझे। P Q R be the distinct positive real number, 2020 से सवाल शुरू हो गए हैं, 2020-21 के क्वेश्चन करेंगे, उसके बाद 20-21 के खत्म होते हैं। अब 20-21 के बचे 10 12 15 क्वेश्चन होंगे, ठीक है। और उसके बाद जब हम बात करेंगे तो हमारे को सीधा उस पर चलना है। तो रे बैच।
आयु बेटा उसको चेंज कर ले, कुछ और चीज उसके अंदर ऐड ऑन होगी, इसलिए बेटा पढ़ ले एक बार, है ना, कोई दिक्कत नहीं है बिल्कुल। All equilateral triangle are isosceles but isosceles is not equilateral, correct कह रहा है। देखो P Q R three distinct positive real number है, डी दे रखा है, then which of the following is correct. बेटा ये पी क्यू आर, अब आपको एक बात बताओ, मैंने आपको क्या फॉर्मूला पढ़ाया था अभी ताजा ताजा, मैंने पढ़ाया था आपको करना है three A B C minus A cube minus B cube minus C cube, तो भाई क्या आएगा, three P Q R minus P cube minus Q cube minus R cube is equal to zero. Yes और नो पहले बताओ। अब आपको इनमें से कौन सी स्टेटमेंट करेक्ट होगी ये बतानी है। करो, ट्राई करो, पढ़ा है ना ये हमने, बोलो हाँ कि ना। देखो इसके लिए थोड़ा सा एपीजीपी मजबूत होना चाहिए इस क्वेश्चन के लिए। सॉरी, देखो जीरो लिख दिया गलती से मैंने, that is equals to D, D मतलब डिटर्मिनेंट। मैं ऐसा कह सकता हूं three P Q R minus P cube plus Q cube plus R का क्यूब इक्वल टू डी। बहुत आसान है, मतलब पहले स्टेप में सीधा हम एक्सपेंशन में लेके जाएंगे और कुछ नहीं करेंगे, ठीक है। अब अगर आप एक चीज समझिए मेरी बात जरा ध्यान से, हम ऐसा कह सकते हैं if P cube Q cube और R cube are in GP, अगर ये जीपी में होते तो P cube plus Q cube plus R cube upon three की जो वैल्यू है वो ग्रेटर होती पी क्यू आर से। आप बोलेंगे सर ऐसा कैसे? बेटा सुनो, हम अगर, अगर मैं इस टर्म की बात नहीं करूं, आप मैं ऐसे बात करूं कि arithmetic mean is greater than equals to, greater than equal to भी लगाना था ऐसे, तो हम बोल सकते हैं भाई इसके लिए थोड़ा सीक्वेंस सीरीज आना चाहिए। अर्थमेटिक मीन, तीन टर्म का अर्थमेटिक मीन क्या होता है, तीनों टर्म का सम करेंगे, डिवाइड में तीन लिख देंगे। What is the geometric mean? Geometric mean क्या होता है, अगर तीन टर्म है तो ज्योमेट्रिक मीन क्या होगा, होल पावर वन बाई थ्री। तो हमारे लिए जो रिजल्ट मिला वो ये मिला कि P cube plus Q cube plus R cube is equals greater than equals to three P Q R.
ये कैसे मिल गया भाई, तीन वहां चला जाएगा, ये तीनों क्यूब वन बाई थ्री से कट जाएगी पावर, तो ये हमारे को एक सिंपल सा रिजल्ट मिल गया, पहला रिजल्ट। बोलो ये चीज क्लियर है? अगर ऐसा है, अब देखिए हम बात करें अर्थमेटिक मीन की, अर्थमेटिक मीन ग्रेटर इक्वल तो लेंगे नहीं यहां पे क्योंकि क्यूब का केस है तो जरूरत नहीं है हमारे को, है ना। अच्छा, अब मैं कह सकता हूं कि P plus Q plus R, अगर ये तीनों टर्म मेरी इससे बड़ी है, भाई क्वेश्चन में लिखा है ना, मैं थोड़ी मान रहा हूं, ये कह रहा है कि P, ये तीनों टर्म जो है वो इससे बड़ी है, तो D जो है वो मेरा नेगेटिव आएगा, और D अगर नेगेटिव आता है तो मतलब लेस देन जीरो होगा, और लेस देन जीरो का मतलब क्या लेंगे हम, सीधा सीधा D zero के से छोटा, खत्म बात। तो बेटा इस क्वेश्चन में 2020 में थोड़ा सा ट्विस्ट डाल के दिया था, बट याद रखो आपके पेपर में 10 सवाल आ रहे हैं, 10 में से एक आधा सवाल हो सकता है आपको परेशान करे, बट सारे नहीं करते। देखो 2020 एनडीए में एक ही बार हुआ है 2020 में पेपर, 2020 में ही एक और क्वेश्चन आया। अब ये क्वेश्चन आपको कितना परेशान करेगा शायद ये मुझे बताने की जरूरत नहीं है। फॉर्मूला है सीधा सीधा आंख बंद करके, है ना, गलत तो नहीं कह रहा बेटा? कॉम्प्लेक्स नंबर की क्लास बाद में होगी, अभी ट्रिग्नोमेट्री क्लास होगी 12 तारीख को। एडजॉइंट ए जो है क्या वो, बेटा इधर ए लगा लेना, ए लगा हुआ इधर, गलती से टाइपिंग एरर है। ए इंटू एडजॉइंट ए जो है वो एडजॉइंट ए इंटू ए के बराबर होता है, यस और नो? सर बिल्कुल होता है, क्यों नहीं होता? यस सर ये बात करेक्ट है, ये बात रॉन्ग है, क्योंकि एडजॉइंट ए जो है वो ए डिटर्मिनेंट की पावर एन माइनस वन होती है, तो हमारे सेकंड स्टेटमेंट करेक्ट। एक सेकंड का सवाल बताओ अब खुद। अगला एनडीए 2020 के फर्स्ट पेपर में, तो अगर एक क्वेश्चन मुश्किल आया तो बाकी नहीं थे, ऐसा क्वेश्चन हम पीछे कर चुके हैं, वैल्यू अलग थी, वैल्यू अलग थी, याद होगा आपको, है ना। क्या थी भाई इसमें, बोला A is a matrix of order three by five, ठीक है, तीन बाई पांच की मैट्रिक्स है। B is a matrix of order पांच बाई तीन, then what is the order of A B and B, sorry कह रहा है A, then the order of A B and B A. A B का ऑर्डर क्या होगा भाई, आंख बंद करके कह सकते हैं तीन बाई तीन का ऑर्डर होगा ए ए बी का, यानी ये आंसर हो सकता है। और बी ए का ऑर्डर क्या होगा, पांच तीन और तीन पांच है तो पांच बाई पांच का ऑर्डर होगा उसका। खत्म बात, ऑप्शन सी इज करेक्ट. बताओ यार क्या सवाल पूछ रहा है भाई। तो 2020 में अगर आपने तमीज से देखा तो चलो मान लेते हैं ये क्वेश्चन मुश्किल आ गया, ये आ गया एक ठीक सा क्वेश्चन, ये आ गया ठीक सा क्वेश्चन, ये भी 2020 के फर्स्ट पेपर का क्वेश्चन है। देखो ये गलती से रिपीट हो गया, गलती से रिपीट करके लिख दिया, टाइपिंग एरर है। ये भी रिपीट हो गया वापस गलती से, नो डाउट। ये भी रिपीट हो गया गलती से, नो डाउट। ये वाला रिपीट नहीं हुआ। ये देखिए हर्मिटियन स्क्यू हर्मिटियन पे पूछ रहे थे बेटा, आ गया क्वेश्चन जिसके पीछे आप भाग रहे थे। तो मैं कहता हूं सब्र करो, सब कुछ करा रखा आएगा, होगा, चिंता नहीं करो। अब उसने बोला आपको चेक करनी है ये हर्मिटियन मैट्रिक्स है, स्क्यू हर्मिटियन है, हर्मिशियन ये वाली है, स्क्यू हर्मिशियन, सर मुझे नहीं पता। मैंने सबसे पहले बोला कि सर इसका ट्रांसपोज करके बाहर कर दो, इसका ट्रांसपोज किया पहले, ट्रांसपोज क्या आएगा one minus iota iota माइनस आयोटा और वन माइनस आयोटा, ट्रांसपोज कर दिया। अब आपको बोला गया था ट्रांसपोज करके अगर आप बार करते हो तो इसको आप ए की पावर एच लिख सकते हो, जिसे हर्मिटियन बोलते हैं, अगर ऐसा कर रहे हो तो ठीक है। तो हमने क्या करा, ए की पावर एच मत लिखो अभी, हमने क्या करना है, आयोटा वाले का साइन बदलेंगे, आयोटा वाले का साइन बदला जाएगा, यही तो होता है बार का मतलब, कॉन्जुगेट का मतलब। तो क्या हमारा क्वेश्चन वापस आई बना? क्या वापस आई बना? नहीं बना सर। क्या हमारा क्वेश्चन वापस आई बना? नहीं सर, हमारा क्वेश्चन हर्मिटियन नहीं है। अगर वापस क्वेश्चन बन जाता तो यह हर्मिटियन होता, बट नहीं है। स्क्यू हर्मिटियन करने के लिए मेरे पास अगर मैं नेगेटिव कॉमन लेता हूं तो यह बनेगा minus one minus iota, iota minus iota, minus one minus iota. तो क्या ये वापस क्वेश्चन आ गया? भाई यही तो बोला था कि नेगेटिव आना चाहिए, नहीं सर, तो it is not a skew Hermitian. बोलो ये चीज क्लियर है? अरे बी कहां से हो रहा है चाचा? अब उसने बोला अगर आप ये आंसर निकालते हो तो क्या वो हर्मिटियन आ रहा है? चलो चेक कर लेते हैं। मतलब कि उसने बोला इन दोनों का सम, इन दोनों का सम करा मैंने, तो मैंने बोला ये बी मैट्रिक्स है, चलो सम करके सम करता हूं तो ये बन रहा है मेरा टू जीरो, और ये कितना बन गया, ये बन गया जीरो, और ये बन गया मेरा कितना टू। तो उसने बोला इसका ट्रांसपोज करो, ट्रांसपोज किया सर, सेम आएगा, और इसके ऊपर बार लगाओ तो वो भी सेम आ रहा है, क्योंकि बार में आयोटा वाले का साइन चेंज होता है और किसी का नहीं होता। तो इट इज हर्मिटियन, हर्मिटियन बन रहा है A bar A transpose, yes it is Hermitian. तो ये हम क्या कहेंगे, हर्मिटियन है, option number C is correct. और बेटा स्क्यू हर्मिटियन की प्रॉपर्टी होती है ए माइनस ए ट्रांसपोज का बार कर दोगे तो आंसर, जैसे हर्मे, जैसे आपको पता है ना स्क्यू मैट्रिक्स जो स्क्यू सिमेट्रिक क्या होती थी, ए माइनस ए ट्रांसपोज, बस यहां पे साथ में ए माइनस ए ट्रांसपोज क्या होती थी हमारी, एक मिनट देखना जरा, ए माइनस ए ट्रांसपोज क्या होती थी, स्क्यू में स्क्यू सिमेट्रिक। तो यहां पे अगर आपने बार एक्स्ट्रा लगा दिया तो इट इज स्क्यू हर्मिटियन, बात खत्म। एक क्वेश्चन गलत हुआ कोई बात नहीं, आप सीख, पहली बार सीख रहे हैं इसलिए हो जाएगा, ज्यादा नहीं है, दस सात आठ दस क्वेश्चन बचे होंगे उससे, उसके मिला के, टेस्ट वाले मिला के। अब ये देखो, what is the, how many values of k if matrix is singular, what is the meaning of singular, determinant equal to zero. चलो k की वैल्यू निकालते हैं सर। देखो k की वैल्यू में पहला एलिमेंट जीरो आ गया, खत्म, माइनस के ये गया, कितना बचेगा, प्लस के प्लस फाइव के माइनस चार, भाई ऐसे जाएगा ना चार, कितना आ गया ये एक मिनट रुकना, पहले ऐसे जाएगा माइनस के, के माइनस पांच आएगा, ठीक है पांच के, फिर आएगा प्लस चार, एक्सपेंशन कर रहा हूं अलोंग आर वन बस, तो minus k square minus zero, तो ये आ गया माइनस चार के प्लस चार के स्क्वायर माइनस चार के स्क्वायर इक्वल टू जीरो। तो बेटा के की कितनी वैल्यू होगी, देखो मेरी बात सुनो, इस डिटर्मिनेंट को आप के की वैल्यू कुछ भी डालो हमेशा जीरो आएगा। क्यों आएगा भाई, एक वैल्यू नहीं है इसकी, के की निकली नहीं एक भी, दो भी नहीं निकली, चार भी नहीं निकली, यानी इनफाइनाइट वैल्यूज होंगी। मतलब के कुछ भी डाल लो जो मन कर रहा है वो हमेशा आंसर जीरो आएगा। बताओ ऐसा क्वेश्चन एनडीए 2020 के पेपर में आया था। ये क्वेश्चन कराऊंगा भी नहीं डिस्कस, आपको खुद करना है। ए बी सी के बराबर है, what is the value of determinant. A B मतलब x plus y, two x y और एक्स माइनस वाई, और बी कितना है टू माइनस वन, सी कितना है थ्री टू। कर देंगे इसको इससे मल्टीप्लाई, इसको इससे मल्टीप्लाई, एलिमेंट को इक्वल करा, खत्म, फिनिश डेथ। टेस्ट देंगे अभी हम सारे टेस्ट, जितना पढ़ लिया उसका पूरे का टेस्ट लूंगा अभी मैं, ठीक है। What is the value of this गंदे सा डिटर्मिनेंट? सर टाइम वेस्ट नहीं करूं भाई। आयोटा, आयोटा स्क्वायर की value minus one, iota cube minus iota, iota four plus one होता है, आयोटा सिक्स माइनस वन होता है, आयोटा एट प्लस वन होता है, आयोटा बारह वन होता है, ठीक है, माइनस आयोटा होता है और ये आयोटा। सर इसे बस आपको एक्सपैंड करके वैल्यू चेक करनी है कौन सी आएगी, खत्म बात, टाइम वेस्ट नहीं करेंगे। एनडीए 2020 के फर्स्ट पेपर में एक ही क्वेश्चन मुश्किल लगा आपको। अब इसने पूछा ए बी की वैल्यू बताइए, क्या आप ए बी की वैल्यू चेक कर सकते हैं मल्टीप्लाई करके, यस और नो? ठीक है, हाँ ए बी की वैल्यू निकल सकती है मल्टीप्लाई करके, टाइम वेस्ट नहीं करूं, बोलो हाँ कि ना, कोई दिक्कत परेशानी, ओके रिपोर्ट मामला, शाबाश। ठीक है, अब क्वेश्चन में बोला डिटर्मिनेंट 2021 एनडीए, अब 2021 के पेपर के क्वेश्चन बचे, यानी 10 क्वेश्चन होंगे मुश्किल से, भाई 10 क्वेश्चन तक ही तो आते हैं। उसके बाद हम टेस्ट करेंगे कि भाई साहब देखो, मैं आपके साथ 2021 का फर्स्ट पेपर डिस्कस करने के बाद मैं 2022 का फर्स्ट, मेरी बात सुन लो पहले, फर्स्ट सेकंड डिस्कस नहीं कर रहा, 2023 का फर्स्ट डिस्कस नहीं कर रहा, सिर्फ एक ही क्वेश्चन डिस्कस किया था, सेकंड करूंगा डिस्कस। तो मेरी बात सुनो, इन तीनों को आपको घर पे एज अ टेस्ट करना है। कैसे टेस्ट करना है, यहां पे टेस्ट हम इसका कर लेंगे। कैसे, आप घर पे 2022 का फर्स्ट पेपर निकालेंगे, कहां से निकालेंगे, गूगल पे मिल जाएगा। गूगल पे निकाल के आपने देखा मैट्रिक्स के भाई 10 क्वेश्चन ये आ रखे हैं, फटाफट से ट्राई करें, जितने हो रहे हैं बढ़िया। सेकंड निकाले उसके 10 ट्राई करें, जितने हो रहे हैं बढ़िया। थर्ड निकाले, भाई 10 में से जो बच्चा 7 8 9 की एवरेज कर रहा है बढ़िया चल रहा है, पहले बता दूं।
बढ़िया चल रहा है, यानी 2024 में भाई ये तीन पेपर उसके लिए नए हैं ना, एक क्वेश्चन डिस्कस नहीं करा हमने, तो जब वो आएगा 2024 के लिए भी उसका पेपर नया होगा तो उसमें भी सात आठ नौ क्वेश्चन कराएगा। तो ऐसे चेक कर सकते हो आप अपने आप को हमेशा। मैं हमेशा ये बात बोलता हूं, आपको मेरी नहीं सुननी, आपको अपनी सुननी है, अपने आप करो। पहले इसको खत्म करते हैं, तेईस का टेस्ट मेरे साथ देंगे। और सोचो अभी तो हमने, मैं तो कहता हूं 2016 से 23 पढ़ो, अभी तो हमने 2018 के क्वेश्चन पढ़े हैं, 17 के तो पढ़े भी नहीं, 16 के नहीं पढ़े, तब हम इतना कर पा रहे सात आठ नौ। तो जब हम 16 15 के भी कर लेंगे और जो तीन हम टेस्ट दे रहे हैं उन्हें भी प्रिपेयर कर लेंगे, तो 24 के करने के चांसेस 10 में से 9 और 10 ही हो जाते हैं। ये बात ध्यान रखो, ठीक है। डिटर्मिनेंट, इसकी वैल्यू डेल्टा दी हुई है, ट्रायंगल बोल देंगे, डेल्टा बोल देते हैं। देखो इसमें से निकालो P, इसमें से निकालो Q। तो अगर मैं PQ को कॉमन लेता हूं तो अंदर क्या बचता है, A1 B1 C1, A2 B2 C2 और A3 B3 C3। तो मैं इसको क्या लिख सकता हूं, PQ आ गया और यहां पे डेल्टा, खत्म, फिनिश, डेथ। बताओ इतना इजी क्वेश्चन था बेटा। ए ए गलती से लिखा हुआ है, इसे सी और इसे डी कर लो तो ऑप्शन आप लिखेंगे जो माना नहीं जाएगा, ठीक है। अगला A plus B plus C चार, A B plus B C plus C A zero. देखिए आपको क्या बताया था सर, इसकी प्रॉपर्टी हमने याद करी, अब समझ आया कि क्यों हमने एक्स्ट्रा प्रॉपर्टी पढ़ी थी। अच्छा इसका मैंने आपको दो फॉर्मूले लिखवाए थे, वो वाला भी लिखवाया था, एक और फॉर्मूला सब बच्चे याद रखें, a plus B plus C, ठीक है, ए बी, एक सेकेंड, हमने लिखा था ए माइनस बी का whole square minus B minus C का होल स्क्वायर, फिर प्लस, अबे प्लस था, सी माइनस ए का होल स्क्वायर और हाफ लगाया था, याद करो लगाया था ना बेटा हाफ यहाँ पे। तो हम क्या करेंगे इसके अंदर सर, कुछ नहीं करना, आप इसको एक्सपैंड कीजिए। एक्सपैंड करके हमें पता है two A square plus two, मतलब अगर आप इसको एक और याद करना चाहते हैं, अगर याद कर सकते हैं तो कर लेना, नहीं तो इतने से भी काम चल जाएगा। A square plus B square plus C square minus A B minus B C minus C A. बेटा ये तीनों फॉर्मूले मैं आपको सच्ची बात बताऊं तो नाइन्थ के हैं, तो ये आपको याद होने चाहिए थे। अब उसने क्या बोला, A plus B plus C चार है, ठीक है। What is the following value of determinant. अच्छा A B plus B C plus C A मुझे पता है किसके बराबर है, लेकिन बाकी वैल्यू नहीं पता है ना, तो वैल्यू डालो, चलो चेक करो कितने बच्चे कर पा रहे हैं। कर लिया भाई?
फिर मैं बताऊंगा कैसे करना है, बहुत आसान है, बात कुछ नहीं है गधो, वेक्टर में थोड़ा सा ध्यान दोगे तो पता लग जाएगा। आपके पास ये वैल्यू तो जीरो हो गई, अब कोई आपके कान में आके A square plus B square plus C square बता दे तो आपका काम बन जाएगा, बात खत्म हो जाएगी। भाई याद करो नाइन्थ क्लास में, अभी तक नाइन्थ से ऊपर नहीं उठा रहा इनको, नाइन्थ क्लास में हमने पढ़ा था A plus B plus C का होल स्क्वायर बराबर A square plus B square plus C square plus two A B plus two B C plus two C A. क्यों उठाऊं भाई मैं नाइन से ऊपर? A plus B plus C चार है, चार का स्क्वायर हो गया सोलह, ये मेरे पास है नहीं, और A plus B plus C मेरे पास है जीरो, तो ये मेरे पास सोलह आ जाएगा, तो सोलह चौक चौसठ, नेगेटिव में ऑप्शन बी इज करेक्ट. बताओ क्या सवाल था? कुछ नहीं है, बस हमारे को साइकोलॉजिकली वीक किया गया और कुछ नहीं है, नेगेटिव 64 आंसर होगा, एक्सपेंशन पे नहीं जाएंगे भाई। ये नाइन्थ का फॉर्मूला, ये नाइन्थ का फॉर्मूला, ये नाइन्थ का फॉर्मूला, और हमने अगर हमें याद होगा तो हमें पता है कि डायरेक्ट ये वाला फॉर्मूला लगाएंगे। क्यों लगाएंगे डायरेक्ट? क्योंकि हमें क्लियरली पता होना चाहिए A B B C C A दिया हुआ है, तो पहला स्टेप हमारा पेपर में ये होना चाहिए था, और उसके बाद हमारे को ये पता होना चाहिए इसकी वैल्यू निकलेगी कैसे, इस वाले नाइन्थ के फॉर्मूले से। नाइन्थ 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 में देखो एनसीईआरटी पॉलिनोमियल की लास्ट एक्सरसाइज के अंदर है। सर आंसर बता दो देख के आंख बंद करके, एनडीए 2021 फर्स्ट पेपर, आंख बंद करके देख के आंसर बताना। कैलकुलेशन अगर किसी ने करी तो कॉपी में काटा और मुंह पे चाटा मारूंगा, जल्दी बताओ, और गलत तो कोई सा बता मत देना, बता दो आंसर क्या होगा। हाँ भाई शून्य है बेटा, जिसने इसका आंसर गलत दिया ना उसके लिए गरुड़ पुराण में अलग से सजा रखी हुई है, समझ गए, नरक भोगेगा वो। ए और बी दो matrix, A B N by N, which of the following is correct. अब देखो क्या है ये क्वेश्चन, कुछ है, कहते हैं ए और बी दो मैट्रिक्स है, A B should be the square matrix of same order either A, भाई पता नहीं। कहते हैं ए एंड बी दो मैट्रिक्स है सच दैट ए बी का जो ऑर्डर है, भाई ए बी का ऑर्डर हमें दिया हुआ है और कुछ नहीं दे रखा। ए बी का ऑर्डर क्या है, एन बाई एन है। तो मैंने यही बात बोली थी कि अगर आप मेरी बातों को सुन लेते हो तो पेपर फोड़ दोगे, पेपर में दिक्कत नहीं होगी। सर ये एन बाई एन कैसे आया, वो यहां लिख रहा हूं। कितने सारे क्वेश्चन कराए थे मल्टीप्लीकेशन में, आपको उस टाइम लग रहा होगा यार क्यों करा रहे हैं सर इतने क्वेश्चन मल्टीप्लीकेशन पे, बेटा इसीलिए करा रहा था इतने क्वेश्चन मल्टीप्लीकेशन पे। वही बात समझ में, ये एन कहां से आया होगा, देखो हमें पता है ये एन यहां से चोरी किया था और ये वाला एन जो है इसके पीछे वाले हिस्से से चोरी किया था। Rule number one. Rule number two, ये दोनों सेम होंगे।
करेक्ट भाई होंगे क्या वो नहीं पता। कहता है ए और B square matrix same order की होगी, हो सकती है। आइदर ए और B should be a square matrix, या तो ए या बी स्क्वायर मैट्रिक्स होनी चाहिए। Both A and B of same order, बताओ आंसर क्या होगा। तुक्के नहीं मारना है, नहीं तो मैंने कान के नीचे मारना है। और बेटा जो क्वेश्चन मैंने आपको दिया था ना, वो वाला क्या नाम है, जो पिछले वाला था, आप उसका सॉल्यूशन देखना जरा, बहुत सारे किताबों में मिलेगा। लोगों ने इतने बड़े बड़े क्वेश्चन के कर रखे हैं। लेकिन हाँ ये ट्रिक भी बहुत जल्दी लीक हो जाएगी, अभी कोई दिक्कत नहीं है, बहुत देखने को मिलेगी। और ये ट्रिक मैंने आज नहीं डाली है, ये भी मैं बता दूं, ये ट्रिक और एडजॉइंट की ट्रिक दोनों 2015 की डली हुई है। अगर आप ढूंढ लोगे मेरी वीडियो 15 की तो आपको पता लग जाएगी कहानी, ये रियलिटी बता रहा हूं। और 2015 भी क्यों जा रहे हो, physics wallah पे ही अभी मैंने जो पीडब्ल्यू पे Defence Wallah पे ही अपनी प्लेलिस्ट बना रखी है, उसके अंदर भी मैंने ये ट्रिक बताई हुई है। तो इट डिपेंड्स, 2015 से पहले अगर किसी ने बताई होगी तो सर कह रहे हैं, सर की बात गलत होगी। और 2015 के बाद के ही क्वेश्चन है ना ये, 2021 में ही आए हुए हैं ना भाई ये, सोचो। और इससे पहले वाले 18 में, तो जिसने पढ़ी होगी सुनी होगी उसने करी होगी, है ना। सर आप पहले कहाँ थे, पढ़ाते थे? बेटे मैं पहले कहाँ पढ़ाता था, मैं बहुत जगह पढ़ा चुका हूँ, ऑफलाइन भी पढ़ाता था मैं, बट अब मैं completely associated with physics wallah PW. देखो बेटा ये कुछ भी हो सकता है, ये पी भी हो सकता है, क्यू भी हो सकता है, तो जरूरी नहीं है कि स्क्वायर मैट्रिक्स हो। ए और बी नॉट, भाई ए और बी कोई भी मैट्रिक्स हो सकती है, हमें नहीं पता कौन सी होगी, स्क्वायर हो जो मर्जी हो, ठीक है। ए और बी जरूरी नहीं है कि सेम मैट्रिक्स हो भाई, क्योंकि ये पी हो गया तो ये सेम नहीं हुई ना, तो हम कहेंगे कि ए और B not need to be same, कुछ भी हो सकती है, जरूरी थोड़ी स्क्वायर मैट्रिक्स। क्यों भाई ऐसा क्यों है कि यहां पर एन ही आएगा? नहीं आ सकता भाई, किसने बोला? कुछ भी आ जाएगा यहां पे, दस दस रख लो, बीस बीस रख लो, पचास पचास रख लो, किसी ने रोका थोड़ी आपको, है ना। अगला, how many matrix of different order are possible with element, हाँ, comprising all prime prime number less than. देखो 2020 के फर्स्ट पेपर में अगर हम देखें तो इतने सारे क्वेश्चन आए, लेकिन इतने सारे में से एक आधा क्वेश्चन देते ही हैं वो टेक्निक वाला, कि आप लोग आराम से उसके अंदर थोड़ा सा कंफ्यूज होएं, थोड़ा दिमाग लगाएं। अब क्वेश्चन में बोला है सारे के सारे प्राइम नंबर होने चाहिए, पहली बात तो 30 से छोटे, तो आप पहले 30 से सारे छोटे प्राइम नंबर लिखो, कौन कौन से होंगे, 2 3 5 7 11 13, सत्रह, उन्नीस, तेईस, उनतीस, ये तीस से छोटे हो गए, क्योंकि उसने बोला है कि how many matrices of different order, कितने ऑर्डर की मैट्रिक्स पॉसिबल हैं। समझ आ रही है मेरी बात, मैं क्या कह रहा हूं? How many matrix of different orders are possible with the elements comprising all prime number less than thirty. हाँ भाई क्या आंसर होगा? अच्छा कुछ बच्चे कह रहे दो, कुछ बच्चे चार, ठीक है भाई ध्यान से सुनो उसने क्या बोला है। सारे प्राइम नंबर होने चाहिए। पहले टोटल नंबर ऑफ एलिमेंट देखो कितने हैं। टोटल नंबर ऑफ एलिमेंट है एक, दो, तीन, चार, अभी मैं अपनी भाषा में समझाता हूं, पांच, छह, सात, आठ, नौ, दस। उसने कहा सारी मैट्रिक्स ऐसी निकाल के दो, मतलब जिसके अंदर ऐसी कितनी मैट्रिक्स होंगी जिसके अंदर ये सारे प्राइम नंबर आ जाए। मतलब ये टोटल दस एलिमेंट है, दस एलिमेंट्स हैं, दस के दस एलिमेंट्स। इतना बेवकूफ बनाने इस क्वेश्चन ने, इतना बेवकूफ, मैं कह रहा हूं अगर आप सिर्फ लैंग्वेज समझ रहे थे क्वेश्चन हो गया था। भाई ये दस के दस एलिमेंट्स वाली, मतलब ये एलिमेंट्स डालने कितनी मैट्रिक्स हो सकते हैं सर इस दुनिया में? दो हो सकते हैं, एक दो बाय पांच की, एक पांच बाय दो की। क्यों सर एक बाय दस और दस बाय एक की नहीं होगी? सारे के सारे अगर यूज करने हैं तो। पहले ये बताओ how many matrix of different orders, बोलो हाँ कि ना, बोलो ये बात समझ आई? पहले मैं क्या कह रहा हूं, क्वेश्चन समझ आया सभी को? क्वेश्चन क्लियर हुआ जो मैंने पूछा आपसे? How many matrix of different orders, बेटा डिफरेंट ऑर्डर का मतलब है कि उसके ऑर्डर अलग अलग होने चाहिए थे। अबे शराफत से बोल देता दस एलिमेंट्स की से कितनी मैट्रिक्स बनाई जा सकती हैं, चार मैट्रिक्स बनाई जा सकती है। मतलब ये कह रहा था कि दस एलिमेंट खुद गिनो। और कंफ्यूज पता है कहां कर रहा है? देखो जादूगर, आपने कभी जादू देखा? जादू, जादू टोना, ठीक है, क्या है सोना। जादूगर देखो क्या करता है, वो कहता है कि मैं इस हाथ से जादू कर रहा हूं, इस हाथ से जादू कर रहा हूं, वो ऐसे करेगा, और इस हाथ से जादू कर रहा हूं और इस हाथ में कुछ टेक्निक आपको दिखाएगा, देखो इधर मैं गपला कर रहा हूं, लेकिन एक्चुअल गपला यहां हो रहा होगा। इस क्वेश्चन में भी वही था, उसने आपको कंफ्यूज किया प्राइम नंबर लेस देन थर्टी में, लेकिन एक्चुअली में जादू कहां था? एक्चुअली में जादू यहां था कि टोटल दस एलिमेंट है। ये बात हमें डायरेक्ट शराफत से बोल देता। भाई क्या हमें प्राइम नंबर नहीं पता तीस से छोटे? भाई दस प्राइम नंबर थे तीस से छोटे।
दस प्राइम नंबर थे तीस से छोटे, ये सारे दस के दस। अब दस एलिमेंट्स वाली कितनी मैट्रिक्स होंगी सर? एक, दो, तीन, चार। तो मैं कह सकता हूं ऑप्शन सी इज करेक्ट, चार मैट्रिक्स बनेंगी। तो शराफत से पूछ लेता, लेकिन नहीं, हाथ से दिखा रहा है प्राइम नंबर की गेम है, प्राइम नंबर की गेम है, प्राइम नंबर की गेम है, ऐसे चौकन्ना हमें ऐसे कर रहा है, और क्वेश्चन का है दस एलिमेंट में फंसा हुआ है। यहां क्वेश्चन यहां कर दिया इस हाथ पे। आ रही है बात समझ में? अगर बेटा सेम ऑर्डर बोलता तो बेटा सेम ऑर्डर दस वाले में कहां बनता? सेम ऑर्डर आयु, सेम ऑर्डर कौन सा होता बेटा? स्क्वायर मैट्रिक्स। दस एलिमेंट में स्क्वायर मैट्रिक्स कैसे बनेगी? नौ में बनेगी, चार में बनेगी, पच्चीस में बनेगी, है ना बेटा? तो यहां तो हो ही नहीं सकता ना बेटा, सेम तो ऑर्डर तो हो ही नहीं सकता। खुद सोच, सेम ऑर्डर का मतलब था वो वाली गेम। क्लियर है? आगे देखो भाई, P Q R S, P Q R S चार डिफरेंट प्राइम नंबर है, less than twenty, what is the maximum value of determinant? अब पी क्यू आर एस चार नंबर है, देखो P S minus Q R answer होगा। मुझे इसकी मैक्सिमम वैल्यू निकालनी है, इस डिटर्मिनेंट की मैक्सिमम वैल्यू, तो ये मुझे इस दुनिया का बड़े से बड़ा नंबर रखना है, मतलब ये बिगेस्ट होनी चाहिए, बिगेस्ट, और ये कैसे होनी चाहिए? स्मॉलेस्ट, है ना। तो उसने बोला जितने प्राइम नंबर है वो बीस से छोटे हैं, तो बीस से छोटे में बेटा देखो, बीस से छोटे में जितने भी आते हैं, बिगेस्ट के लिए मैं इन दोनों को पता क्या रख लेता हूं, उन्नीस इंटू सत्रह, ये बिगेस्ट आएगा, और स्मॉलेस्ट में इनको क्या रख लेता हूं, दो इंटू तीन। तो क्या क्वेश्चन था ये? तो कुछ भी नहीं था सर। एनडीए से पहले आईएएफ का टेस्ट है सर अट्ठारह को कानपुर, भगवान तेरा क्लियर कराए बेटा। तो इसको मल्टीप्लाई करना सबको आता है, अगर मल्टीप्लाई करना नहीं आता तो बेटा सीख लो, मुझसे नहीं खुद से। मुझसे क्यों सीखोगे वे? गुणा खुद सीखो, और जब सीख जाओ तो मुझे बता देना भाई। 323 माइनस छह, ये आंसर आएगा तीन सौ सतारह। ए और बी स्क्वायर मैट्रिक्स ऑफ दो order, determinant A B equal to determinant B A, then which of the following is correct? इनमें से कौन सी स्टेटमेंट करेक्ट होगी? डिटर्मिनेंट ए बी जो है वो बी ए के बराबर है, डिटर्मिनेंट ए बी जो है वो बी ए के बराबर है, तो ऐसा कब होगा? देखो भाई, डेट ए बी जो है वो डेट बी ए के बराबर है, तो ये कब होता है? डेट ए बी हमारा किसके बराबर होता है? ए डेट बी डेट के, ये भी बी डेट ए डेट के, तो ये बराबर कब हो सकते हैं? जब ये दोनों कैसे मैट्रिक्स हो, ए यूनिट मैट्रिक्स होगा तब बी यूनिट मैट्रिक्स होगा, नहीं। आप बताओ कौन से किस कैसे मैट्रिक्स होंगे?
बताओ आंसर बताओ जल्दी से। तुक्के नहीं मारने भाई, कारण भी बताना है। मैं तुक्के मार रहा हूं या आपको कारण बता रहा हूं कि ऐसा क्यों होगा, पहले बताओ भाई। ये तभी पॉसिबल है ना जब सिर्फ और सिर्फ यूनिट मैट्रिक्स रहे होंगे, तभी तो आगे पीछे हो रहा है, नहीं तो थोड़ी होता, नहीं तो क्यों होगा बताओ। तो यूनिट मैट्रिक्स इसका आंसर आएगा। डिटर्मिनेंट गंदी सी term, what is the value of x, बताओ। ये एनडीए के पेपर में आया, मतलब यार कुछ तो लेवल रखो एनडीए का, तब तो हम आपकी बात माने, कुछ तो रखो भाई। एक्सपेंडिंग अलोंग are to, सीधा इस पे जाएंगे, one x square minus one equal to zero, और बताया था are to से एक्सपेंड करोगे तो बाहर नेगेटिव आएगा, तो x is equal to plus minus one, खत्म। बताओ यार क्या करें हम, ये एनडीए का लेवल है। बताओ भाई, एक नंबर का क्वेश्चन दे सकते हैं बोर्ड में हम बच्चे से। हाँ भाई ये बहुत बढ़िया सवाल है, इसमें वैल्यू पूछी है, व्हाट इज द वैल्यू. अब ये डरते हैं बच्चे क्योंकि उसने तीन टर्म देख ली, लेकिन रियलिटी ये है कि जब आप इस क्वेश्चन को करने जाएंगे तो आपको पता लगेगा कुछ भी नहीं था इसमें। फिर जब मैं माइनस वन डालता हूं, देखो पहले माइनस वन डाला तो माइनस वन यहां डलेगा, ये टर्म जीरो, ये टर्म जीरो, अच्छा माइनस वन में ये जीरो, सॉरी सिर्फ ये जीरो, ये जीरो, ये जीरो और ये जीरो, तो कोई भी एक रो जीरो होगी तो डिटर्मिनेंट की वैल्यू हम जीरो लिख सकते हैं, बात खत्म। तो पहला गेम खत्म, ठीक है। प्लस एफ जीरो, जब मैं जीरो डालता हूं तो ये जीरो, ये जीरो और ये जीरो, तो ये भी जीरो आ गया सर। और अगर मैं डालता हूं प्लस वन तो ये जीरो, ये जीरो और ये जीरो, है ना। माइनस वन में तो नहीं था शायद, सारे जीरो थोड़ी हो रहे थे माइनस वन में। अच्छा बेटा माइनस वन में ना ये तीन जीरो हो रहे थे, गलती से मैंने वो रो कर दी, तो ये भी कितना आ रहा है जीरो, क्योंकि जब मैं माइनस वन डालूंगा तो ये जीरो हो रहा था, ये जीरो हो रहा था और ये जीरो हो रहा था, तो एक्चुअली में माइनस वन से ये तीन जीरो हो रहे थे, तो कुछ भी नहीं था। बताओ क्या करें भाई, 2021 के पेपर में ऐसे क्वेश्चन आए थे, अगर हमारे पेपर में आ जाते तो हमारी चांदी चांदी हो जाएगी, चांदी चांदी, सोना चांदी, चांदी चांदी। बोलो हाँ कि ना? चलो भाई, जो बच्चे कहते हैं रो वाले पे क्वेश्चन नहीं आते, रो कॉलम पे क्वेश्चन नहीं आते, बता दो आंसर क्या होगा। कहता है ith row and jth column of a determinant of third order is, what is the meaning of third order, यानी कि तीन बाय तीन की मैट्रिक्स है। A I J is equal to two I plus J, बेटा उसने पूछा है डिटर्मिनेंट की वैल्यू, मतलब पहले मैट्रिक्स निकालो फिर उसे डिटर्मिनेंट करो। यानी एक बार ही डालोगे वन वन तो वन वन डालेंगे तो फोर, एक बार ही डालेंगे वन टू तो बेटा अगर मैं वन टू डाल रहा हूं तो तीन दूनी छः, टू वन भी छः आएगा, करके देख लो। फिर मैं डाल रहा हूं वन थ्री, वन थ्री, चार दूनी आठ, तो ये भी आठ ही आएगा। बेटा हर केस में नहीं आता, ये तो बाई चांस आ रहा है, ठीक है। टू टू, दो दो चार, चार दूनी आठ, तीन तीन छह, छह दूनी बारह। फिर यहां पे डालूंगा मैं कितना, टू थ्री, तीन दो पांच दूनी दस, तो ये दस। बस इसे एक्सपैंड करेंगे, वैल्यू निकालेंगे, आंसर आएंगे। बोलो भाई हाँ कि ना? मुश्किल सवाल था। एक तीन, वही कॉमन लोगे तो हो जाएगा ये। What is the number of possible determinant? इस इस क्वेश्चन के बाद टेस्ट शुरू होगा आपका। इस क्वेश्चन के बाद आपसे टेस्ट लेंगे। क्वेश्चन ये है, what is the what with the number दो चार छह आठ ऑल द पॉसिबल डिटर्मिनेंट, जितने भी डिटर्मिनेंट बनेंगे with all the four different element are constructed, what is the sum of value of such determinant. पता है हम इस बात में ना डर जाते हैं कि हमारे को उसने बोला है दो चार छह आठ है और दो चार छह आठ से जितने भी डिटर्मिनेंट बनेंगे, जितने भी डिटर्मिनेंट बनेंगे, भाई ये आपने करा आठ दूनी सोलह, सोलह माइनस चौबीस, आंसर आया माइनस आठ, ये पहला डिटर्मिनेंट बना। अब आप ऐसे दूसरा निकालो, फिर तीसरा निकालो, फिर चौथा, फिर पांचवा, इन सब का सम कितना होगा ये क्वेश्चन है। लेकिन हम पहले डर जाते हैं, लेकिन डरने वाला क्वेश्चन नहीं था। बताओ आंसर कितना आएगा। सेकंड डिटर्मिनेंट निकालो जल्दी से, कितना आएगा। सेकंड वाले में क्या करोगे, सिर्फ और सिर्फ पहले एलिमेंट को बदल दो, दो चार छह आठ है, है ना। बोलो मुश्किल था क्वेश्चन? कहीं से भी मुश्किल लग रहा है तो बताओ मुझे। I think मुझे लग रहा है जो क्वेश्चंस मैंने लाने थे वो मैं बुक नहीं लाया हूं आज, नहीं लाया हूं, लाया हूं, लाया हूं, करा रहा हूं, करा रहा हूं, रुको जरा सब्र करो, टेस्ट ले लेते हैं अभी आपका, है ना। अगले में भाई दो चार छह आठ रखा, अगले में इन दोनों को चेंज कर दो, चार दो छह आठ। तीसरा इन दोनों को चेंज कर दो, छह चार दो आठ। भाई इन दोनों को चेंज कर दिया ना मैंने, अब इन दोनों को चेंज कर दो, छह दो आठ चार।
देखो छह की एक दो बनी है तो चार की भी दो बनेगी, दूसरी कोई रह रही है, कौन सी रह रही है दूसरी? चार वाले की। भाई सारे निकालने पड़ेंगे आपको। चार वाले की क्या बनेगी? चार ये रहा और इधर दो रखा है तो इधर आठ छह आएगा, ठीक है। छठा दो वाले की भी दो बनेंगी, दो चार आठ छह। सबको एक्सपैंड करेंगे, हो जाएगा सॉल्व। यस और नो जल्दी बताओ। आठ केस बन रहे बेटा टोटल, आठ केस बन रहे, दो के दो केस बन गए, चार के दो केस बन गए, छह के दो केस बन गए, आठ के दो केस रह गए। मैंने करा आठ दो चार छह, फिर मैंने करा आठ दो छह चार, आए ना सर बुक? अरे बुक बेटा मैंने उसकी यूज करता हूं, मैं मैं बता देता हूं। बुक कह रहा है कि सर बुक दिखाइए। बेटा अपने पास एक किताब है पीडब्ल्यू की, मैं वही यूज करता हूं, उसी के अंदर पूरा अवेलेबल है, कोई दिक्कत ही नहीं है बेटा। नहीं इसमें कोई शॉर्ट ट्रिक नहीं है, पूरा आपको करना पड़ेगा। मैंने आपको बोला पीडब्ल्यू की दो किताबें आती हैं, एक मॉडल टेस्ट पेपर भी आता है जिसपे आप दे सकते हैं मॉडल टेस्ट पेपर, और एक ये किताब आती है शौर्य 1.0 करके, वो भी उसी में से मैं क्वेश्चन पेपर निकाल रहा हूं। यार देखो जब आपको प्रीवियस ईयर पेपर पढ़ना है तो आप किसी का भी पढ़ लीजिए, कोई फर्क नहीं पड़ता। प्रीवियस ईयर में क्या चेंजेस है, कुछ फर्क नहीं है। लेकिन जब आप बात करते हो मॉडल टेस्ट पेपर वगैरह, उसमें हो सकता है फर्क, ठीक है ना। चलो एक मिनट दो, मैं जरा क्वेश्चन निकाल लूं। है 2023 का मैंने आपको बोला था कि टेस्ट लेंगे हम, वो आपके साथ टेस्ट करते हैं, सेकंड पेपर का टेस्ट है ना, कि भाई कैसे कैसे क्वेश्चन आए थे, कैसे कैसे हमें करने थे। चलो अब ठीक है बेटा, किताब के लिए पूछ रहा था जो बच्चा। देखो सारे क्वेश्चन मेरे को लिखने हैं, आप लोग आंसर बताना। द क्वेश्चन इज, हाँ ये क्वेश्चन वैसे 2015 में भी आया था, 15-16 में भी आया था, बट इसको मैं लास्ट में डिस्कस करूंगा एक बारी ना। ये क्वेश्चन है एक्स वाला, बट वैल्यू कुछ नहीं है, घटिया क्वेश्चन है। All the element of third order determinant equal to, भाई देखो क्वेश्चन है पहला टेस्ट का, all element of third order determinant, third order determinant are 1 and minus 1, then determinant की वैल्यू क्या होगी? Option A zero, option B even number but not necessary zero.
ऑप्शन सी ऑड और ऑप्शन डी जीरो वन माइनस वन। बेटा देखो तुक्के मत मारो, आराम से पढ़ो पहले क्वेश्चन को, और कोई भी बच्चा टेपे ना, देखो गलत होगा मेरे सामने इंप्रेशन बनाने से क्या होगा, खुद सोचो। अगर आप चीज कर पा रहे हो तो वो इंपॉर्टेंट है, मेरे सामने इंप्रेशन बनाने से ना तो आपके नंबर आएंगे ना आपको कुछ होने वाला है, ठीक है। क्वेश्चन ये है कि थर्ड ऑर्डर डिटर्मिनेंट है, ठीक है, थर्ड ऑर्डर मतलब तीन बाय तीन वाला डिटर्मिनेंट है, उसमें पूछा है कि अगर आप उसको सॉल्व करते हो तो भाई थर्ड ऑर्डर डिटर्मिनेंट तो आपका आंसर क्या आएगा। देखो थर्ड ऑर्डर डिटर्मिनेंट जिसके सारे एलिमेंट वन और माइनस वन है, देखो आपको ना अंदाजा चाहिए होता है और कुछ नहीं है। जैसे तीन order determinant A B C, B C A, C B A, भाई साइक्लिसिटी ले सकता हूं, देखो जरूरी नहीं है ना यार, देखो वन माइनस वन दो एलिमेंट तो दे ही रखे हैं, कुछ भी हो वन माइनस वन ऐसे करके होना चाहिए। तो जब आप इसे एक्सपैंड करोगे, मतलब आप ये देखिए कि आपके पास एलिमेंट जो है A B B B A B, कुछ भी ऐसा हो सकता है, मतलब आपके पास मात्र दो एलिमेंट है, आप एक को ए ले लो एक को बी ले लो, करेक्ट। अब आपने क्या पढ़ा था, यहां पे दिमाग लगाना था, A B B, B A B, B B A, क्या फॉर्मूला पढ़ा था हमने हबीबी का, A cube plus two B cube minus three A B का स्क्वायर पढ़ा था। अब आप डाल के देखिए वैल्यू वन और माइनस वन, मतलब ए की जगह वन डाल दो, बी की जगह माइनस वन डाल दो, तो वन डाला, बी की जगह माइनस वन डाला, थ्री इंटू वन डाला, माइनस वन डाला, करेक्ट। तो ये आ गया one plus sorry one minus two और कितना आ रहा है माइनस थ्री, तीन दो पांच, पांच में से एक माइनस चार आ रहा है। बेटा माइनस चार मतलब गारंटी है कि ऑड तो नहीं है, और जीरो माइनस वन वन तो आया नहीं। मैंने अभी बताता हूं कि मैंने यही क्यों लिया, जीरो ऑड आया नहीं, जीरो भी नहीं आया, तो even number but not necessary zero. देखो उसने क्वेश्चन में क्या बोला है, मुझे कैसे पता लगा ये लगाना है मुझे, सुनो मेरी बात ध्यान से। मुझे ऐसे पता लगा कि दो नंबर है ए और बी, ठीक है। अब ए और बी है तो मेरे पास जो फॉर्मूला था वो ये था। अच्छा जरूरी नहीं है, ऐसा भी हो सकता था A A B, A B A, B B A, कुछ भी हो सकता था, मतलब जरूरी नहीं है कि यही वाला पैटर्न होता, बट मैंने वो पैटर्न रख लिया जिस पैटर्न से मुझे अंदाजा मिल जाएगा कौन सा सही होगा। अंदाजा एटलीस्ट मेरे को जज तो कर लूंगा कि जीरो है कि नहीं है, क्योंकि मेरे पास एक शॉट में आंसर है इसका, एक शॉट में, एक शॉट में आंसर है भाई इसका, एक स्टेप का आंसर। अब अपने ए की वैल्यू वन डाली, बी की वैल्यू, ए की वैल्यू वन, बी की वैल्यू माइनस वन, खत्म। सर आंसर क्या आ रहा है ये? अब आप उल्टी वैल्यू भी रख के देख लो भाई, आप उल्टी, भाई देखो जीरो नहीं आ रहा, खत्म बात। भाई उसने बोला था हमेशा जीरो आएगा, भाई इसी में नहीं आया जीरो तो हमेशा क्यों आएगा जीरो? एक भी केस जीरो नहीं हुआ तो ये वाला मेरा डेड हो गया, ए रुक गया।
और ऑड आ नहीं रहा भाई, माइनस चार ऑड थोड़ी होता है, जीरो आ नहीं रहा तो नॉट नेसेसरी, जीरो तो खत्म ही हो गया मेरा, ठीक है। और जीरो नहीं आ रहा, माइनस वन नहीं आया, वन नहीं आया, ये तो तीन फिक्स आंसर दिए तो तीन मेरे गलत हो गए, तो ऑप्शन बी करेक्ट हो गया बेटा। लेकिन हम लोग यहां पे सोचना हमें जरूरी था, हल्का सा ट्विस्ट किया था। सर मेरा दो आया, नहीं नहीं, नहीं दो आया बेटा, दो आया तब भी कैसा हुआ? एक बच्चे ने बोला सर मेरा टू आया, टू आया बेटा कैसा नंबर हुआ? इवन। मैंने तो अंदाजा इवन पे लगाया, मैंने एग्जैक्ट आंसर पे थोड़ी बात करी। क्यों भाई सिंह साहब, देवांशु सही कह रहा हूं? राव साहब आज नहीं करवाऊंगा स्टैटिस्टिक्स का छूटा हुआ पार्ट ना हम करेंगे, मिसलेनियस एक लास्ट लेक्चर होगा उसमें। मेरी बात हुई थी सर से तो उन्होंने बोला कि जो छोटे हुए टॉपिक है, अगर आपका एक आधा टॉपिक छूट रहा है क्योंकि नहीं हो पा रहा है इतनी बड़ी बड़ी क्लासेस में, तो लास्ट एक लेक्चर होगा हमारा तीस या इकतीस तारीख को, उसमें मिसलेनियस करके हम पूरा कर देंगे ताकि कंफ्यूजन ना हो। बोलो क्लियर है दिवांशु, है ना, सेटिस्फाई कर रहा है? अब कोई और बच्चा कुछ और कुछ और लगाए तो उसका भी हो जाएगा, तो दिमाग लगा के करना था क्वेश्चन को। ये पेपर में क्वेश्चन आया था। चलो अगले सवाल पे बढ़ते हैं, ठीक है। अब अगला क्वेश्चन देखना कैसे हमें फुद्दू बनाया क्वेश्चन में। ए बराबर मेरे साथ साथ उतारेंगे, मैट्रिक्स दो माइनस एक जीरो जीरो वन, मेरे तो दिमाग में चल गया भाई ये एक्सपेंशन, माइनस एक तीन एक जीरो। अब क्वेश्चन देख लो, हिल ना जाओ अगर क्वेश्चन देख के तो मेरा नाम बदल देना, क्योंकि सर सच्ची में ऐसा क्वेश्चन आता है पेपर में, झूठ मत बोलना बेटा। मैं तो कह रहा हूं जाओ किताब खोल के देखो ना, जो पढ़ा है उसमें से नहीं आ रहा तो मुझे बोलो। दो बार एडजॉइंट है, उसके बाद डेट लगाया हुआ है, इसकी वैल्यू पांच पच्चीस एक सौ पच्चीस छह सौ पच्चीस, पांच पच्चीस एक सौ पच्चीस छह सौ पच्चीस। ये क्वेश्चन वही है जो दो क्वेश्चन मैंने आपको कराए, मैंने बोला भाई इन बातों का ध्यान रखना, ठीक है। क्या करोगे, एक्सपेंडिंग करी पहले, मैंने कर रहा हूं expanding along C three, one is the common, छह माइनस एक, पांच आ गई A determinant. Sir A determinant मेरा पांच है सर, खाली एडजॉइंट ए की बात करते हैं। एडजॉइंट ए जो है, अगर मैं खाली भाई दो एडजॉइंट की बात करूं तो what is the formula of दो बार एडजॉइंट ए डिटर्मिनेंट का? ए डिटर्मिनेंट की पावर n माइनस वन का स्क्वायर, क्योंकि यहां पे दो है तो दो पावर आएगी। ए डिटर्मिनेंट मेरा पांच है, एन मेरा तीन है, तीन माइनस एक दो का स्क्वायर कितना होगा, छह सौ पच्चीस इज द आंसर. बोलो हाँ कि ना, मुश्किल है? एक बार बोल दो सर मुश्किल क्वेश्चन है, गलत तो नहीं कह रहा? अब बताओ कितनी देर में हम इस सवाल को सॉल्व कर देते हैं? डिटर्मिनेंट निकालते ही चुटकी बजा के आंसर सॉल्व हो गया। टेस्ट, अगले टेस्ट पे आए, अगले क्वेश्चन को टेस्ट करें भाई, टेस्टिंग कर रहे हैं, टेस्टिंग क्वेश्चन की टेस्टिंग हर चीज में कर सकते हो आप टेस्टिंग भाई, हर चीज में।
तीसरा क्वेश्चन, अगर तीसरा क्वेश्चन देखते ही आपको हंसी ना आए तो कपिल शर्मा का शो देख लेना भाई, उससे तो आई जाएगी, तो टेंशन ले रहे हो। बताओ, इसने बोला ये ए है, मैं तो नहीं मानता भाई ये, मैं तो आई मानता हूं। कहता है twenty three A cube minus nineteen A square minus four A. बेटा इसमें बोला है नल मैट्रिक्स, ऑप्शन में दे दिया नल मैट्रिक्स, आइडेंटिटी मैट्रिक्स, फिर two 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 seven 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 ऐसा कुछ दे रहा है। अब भाई क्या होगा ये बताना जरा, पेन भी मत चलाओ भाई, पेन भी मत चलाना, टफ है सर क्वेश्चन तो। हाँ बताओ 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 क्या आंसर आ रहा है? यस, जीरो, खत्म, फिनिश, डेथ, क्वेश्चन की कर दी डेथ। तो बेटा पेपर में सवाल मुश्किल नहीं आते हैं, हाँ बट हम लोग करें उसकी बात अलग है। अब मैं शॉर्ट में लिखूंगा क्वेश्चन को क्योंकि स्टेटमेंट बहुत बड़ी है। The value of determinant of matrix A of order तीन इज तीन। कहता है the value of determinant A is तीन, जिसका ऑर्डर भी तीन है, ठीक है, ऑर्डर भी तीन है, डिटर्मिनेंट भी तीन है। If C is the matrix of cofactor of matrix A, C जो है वो कोफैक्टर ऑफ ए है, cofactor of A is the C एक मैट्रिक्स है जो कोफैक्टर ऑफ ए है, यानी एडजॉइंट ऑफ ए बोल सकते हैं आप indirectly. What is the value of determinant of C square, मतलब सी स्क्वायर का डिटर्मिनेंट निकालना है। चलिए ट्राई कीजिए। ऑप्शन है तीन नौ एट्टी वन सेवन ट्वेंटी वन, तीन नौ एट्टी वन और सेवन ट्वेंटी वन। भाई ए डिटर्मिनेंट आपको दे रखा है, उसमें तो कोई दिक्कत नहीं है, और आपको ये बात पता है कि जो एडजॉइंट का होगा, जो एडजॉइंट ए होगा वही तो सारे के सारे को फैक्टर्स ए का ट्रांसपोज होता है। एक ही बात होती है सर, गलत तो नहीं कह रहा। और एडजॉइंट ए के लिए अपने पास जो फॉर्मूला होता है वो क्या होता है, दैट इज ए डिटर्मिनेंट की power n minus one. A determinant तीन है, तीन का स्क्वायर नौ हो जाएगा। को फैक्टर ऑफ ए भी वही रहता है, एडजॉइंट ए रहता है, यानी आप इसे बोल सकते हैं सी के बराबर है, क्योंकि इसका ट्रांसपोज तो सेम ही होता है, कोई फर्क नहीं पड़ता, लेकिन सी आ गया। अब मुझे क्या निकालना है, मुझे निकालना है सी का स्क्वायर। अब यहां पे एक प्रॉब्लम आएगी बच्चों को, जो जर्नल गलती करते हैं, छोटी सी गलती होती है, वो बहुत छोटी सी गलती होती है। बेटा सी आया, सी का स्क्वायर का डिटर्मिनेंट निकालना है, सी के स्क्वायर का डिटर्मिनेंट, पहले ये चीज समझ लो। तो आप नौ का स्क्वायर कर देंगे, है ना, गलत हो जाएगा भाई।
नहीं, मतलब सी के स्क्वायर का डिटर्मिनेंट निकालना है तो तीन के स्क्वायर का determinant is equal to nine, nine का डिटर्मिनेंट तो नाइन ही होगा ना, खत्म बात। ओ सॉरी सॉरी, तीन के स्क्वायर नौ का स्क्वायर का determinant that is equals to eighty one. मतलब वहां लिख रहा हूं अलग और वैल्यू आ रही है, है ना। बताओ, घुमा घुमा के पूछा है क्वेश्चन में, वैल्यू सारी सेम है, सब कुछ सेम है। बस एक दो तीन सवाल और टेस्ट में लूंगा, बाकी तो आप कर लोगे, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। क्वेश्चन देखना बेटा, A K is equal to K minus one K. ये थोड़ा सा अच्छा क्वेश्चन था बट मुश्किल ये भी नहीं था। हाँ घुमा के पूछा है, ये बात कंफर्म है। अगर आपके कंसेप्ट ठीक होंगे तो क्वेश्चन ऑटोमेटिकली ठीक होगा। कहता है डेट ए वन, मैं ऐसे लिख रहा हूं, ए वन का डेट प्लस ए टू का debt plus dash dash A hundred का डेट। अब डरना नहीं भाई, आप पहले क्या करो, क्रॉस मल्टीप्लाई करके ए के निकाल लो। क्या होगा, K square minus one minus K plus two K, ऐसे ही होगा। तो क्या बन जाएगा, K square plus sorry K square plus K minus one आ गया मेरा क्या, ए के। ये आ रहा है मेरा A K, K square plus K minus one. हाँ के ना, पहले यहां तक किसी को डाउट है तो बताओ। ऑप्शन है सौ हजार, निन्यानवे सौ या दस हजार। सौ हजार, निन्यानवे सौ या दस हजार। एक मिनट, K minus one, K plus one, K square minus one होगा, माइनस आएगा, यहां गड़बड़ कर दी मैंने, रुको, एक्सपेंशन सही नहीं करी है मैंने। K square minus one minus K into K minus two, ठीक है। तो बेटा ये बनेगा K square minus one minus K square plus two K, तो ये के स्क्वायर से के स्क्वायर कट गया, टू के माइनस वन आ गया, ये आ गया ए के, भाई ए पी बन गया। एक बारी वन डालेंगे तो वन डालेंगे तो कितना आ रहा है, वन आ रहा है। एक बारी टू डालेंगे तो टू डालेंगे तो थ्री आ रहा है, फिर थ्री डालेंगे तीन दूनी छह में से एक गए पांच, ऐसे डालेंगे लास्ट क्या होगा, हंड्रेड डालेंगे तो दो सौ माइनस एक नौ सौ एक सौ निन्यानवे, ये हो गई हंड्रेड टर्म्स। भाई एपी लगा के सॉल्व कर सकते हो, हाँ है ना? क्वेश्चन था मुश्किल, बोलो क्लियर है, यस और नो? हंड्रेड, हजार या एक लाख, बोलो क्लियर है? N by two, two A plus N minus one into D, बस खत्म। तो पचास तो यही आ गया, एक सौ अट्ठानवे प्लस दो, दो सौ, तो दस हजार आंसर, खत्म हो गया क्वेश्चन। बताओ कहां से मुश्किल है भाई? ये पेपर में आया था, बस कंफ्यूज करने के लिए हमें कई सारे डी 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 बना गया और कुछ नहीं करा। एक लास्ट क्वेश्चन मैं डिस्कस कर रहा हूं, तो अब आप खुद देख सकते हो जो पेपर में सवाल आते हैं वो कुछ ज्यादा मुश्किल नहीं होते, लेकिन हाँ हमने अगर मिथ बना लिया तो बात अलग है। X square plus three X.
X plus one x minus three, ठीक है, x minus one x plus three. देखो एक बात ध्यान रखना, अगर एनडीए के पेपर में सवाल, अभी रुक जाओ जरा, पहले मैं लिख देता हूं फिर बताता हूं। X माइनस चार और ये तीन एक्स, कहता है ये टर्म बराबर है a x four b x cube c x square d x plus e के बराबर। बेटा मेरी बात सुनना जरा ध्यान से, अगर एनडीए के पेपर में देखो इसमें क्वेश्चन आए थे एक दो तीन चार पांच छह, छह क्वेश्चन मेरे को यहां दिख रहे हैं, आगे और भी होंगे आगे पीछे, बट हाँ ये रहा एक सिमेट्रिक पे सात आठ, आठ क्वेश्चन, नौ क्वेश्चन मेरे को दिख रहे हैं, नौ दस, दस क्वेश्चन मेरे को दिख गए हैं, बट दस में से मैं छह पूछ रहा हूं, बाकी आप खुद करेंगे, ठीक है। अब दस क्वेश्चन में से अभी तक जितने हमने करे कोई लेंदी क्वेश्चन नहीं था। अगर हमने चार पांच क्वेश्चन करे, हमारे पांच क्वेश्चन अगर हर क्वेश्चन में हमने ज्यादा नहीं तो चालीस चालीस सेकंड भी दिया तो दो सौ सेकंड यानी तीन से साढ़े तीन मिनट में क्वेश्चन हो गया। लेकिन छह क्वेश्चन करने के लिए हमारे पास मोटे मोटे छह प्लस तीन नौ मिनट थे, नौ में से हमने पांच मिनट खर्च कर दिए, हमारे पास चार मिनट बचे हुए हैं, यानी कि वो इस क्वेश्चन के लिए बचे हुए हैं आपके पास, और किसी लिए नहीं बचे हुए। बात समझ आई मैं क्या कह रहा हूं? तो आपके पास चार मिनट अगर इस सवाल के लिए बचे तो आप तस, भाई एक आधा क्वेश्चन अगर लेंदी आ जाए तो आपको डरना नहीं है, आपको ये नहीं सोचना कि इस क्वेश्चन को तो हम छोड़ दें। आप ये भी तो सोचो कि जो बाकी क्वेश्चन है वो आसान है। जैसे एक क्वेश्चन मैं करा नहीं रहा, ये क्वेश्चन भी आया हुआ है पेपर में, इस डिटर्मिनेंट की वैल्यू अभी कर, करा नहीं है, ऐसा नहीं करा हमने, करा है ना। कितनी देर में सवाल होगा खुद सोच लो। दो को बाहर ले लेंगे भाई, के सॉरी दो की पावर एन को बाहर ले लेंगे, ए इनवर्स का डिटर्मिनेंट, बी डिटर्मिनेंट, सी डिटर्मिनेंट, भाई ये सवाल भी आ रखा है, मैंने डिस्कस नहीं करा। दस सेकंड बीस सेकंड में तो कह रहा हूं आप चालीस पचास सेकंड की कंसीडरेशन ले लो। जीरो आंसर बता रहे हैं, मैंने क्वेश्चन पूछा नहीं, जीरो आंसर पहले है ना। क्वेश्चन है ई की वैल्यू क्या होगी, कांस्टेंट कितना होगा। तो अगर एक आधा सवाल आपका लेंदी आ जाता है तो आपको डरना नहीं है। अच्छा, लेकिन अगर आपकी जगह मैं आऊंगा, आप जाके चेक कीजिए, मैंने शॉर्ट ट्रिक में भी करा रखा है क्वेश्चन, मैं यहां पर एक्स की वैल्यू को जीरो पुट कर दूंगा। क्यों कर दूंगा? क्योंकि मैं ठहरा चालाक आदमी, मुझे पता है जीरो पुट करने से क्या होगा, मेरे पास सारा एक्स जीरो हो जाएगा, भाई ये जीरो ई निकल जाएगा, ये निकालना है ना, खत्म, ये लो। अब बताओ, जो बच्चे ये कहते हैं कि सर क्वेश्चन लेंदी था, तो बेटा कितनी, ये क्या चार मिनट का सवाल है? Put x is equal to zero. अब बच्चे कहेंगे सर एक्स की जगह कुछ और भी पुट कर सकते थे। बेटा जो मन करे वो पुट कर ले, one two three four five six seven eight, सौ दो सौ पांच सौ एक करोड़, लेकिन छोटा नंबर पुट करेगा आंसर आएगा ना। आप बोलेंगे सर आपने तो मना किया था उस, अरे यार मैंने उसमें किया था जिसमें डिटर्मिनेंट के आंसर्स आते हैं, जीरो आ रहे हैं, वन आ रहे हैं, टू आ रहे हैं, थ्री आ रहे हैं, उसमें बोला था मैंने। अब करो इसे एक्सपेंडिंग अलोंग आर वन करो, जीरो प्लस वन ऐसे करके काट दिया इसको, कितना आ गया जीरो माइनस बारह, प्लस तीन, तीन इसको काटा, ये कितना आ गया चार माइनस छ, ये ई आ गया भाई। ये दिक्कत सा यही आएगा माइनस दो छ। हम्म, एक बार मैं दोबारा कैलकुलेशन कर रहा हूं भाई, दोबारा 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 दोबारा। देखो सबसे पहले हमने क्या करा, माइनस माइनस प्लस वन, ठीक है, जीरो प्लस माइनस बारह, फिर मैंने करा प्लस तीन, चार प्लस यानी माइनस छः, माइनस दो। क्या आंसर कितना आ रहा है भाई इसका बच्चों, एक बार आंसर बताओ कितना आ रहा है। आंसर इज शून्य। बेटा मैंने कुछ वैल्यू में गड़बड़ करी, एक मिनट रुको। जब मैं जीरो पुट करूंगा तो मेरे जो एलिमेंट आएंगे वो डायगनली जीरो आ रहे हैं। यस इट इज जीरो, ये जीरो होना था, इसमें जाएगा तो बारह आएगा, ठीक है ठीक है ठीक है, ये जीरो आ जाएगा, खत्म, फिनिश डेथ। बताओ कहां से मुश्किल क्वेश्चन था, आए ना। अब आपके लिए एक छोटा सा होमवर्क है, सभी बच्चों को जो करना है, ये मेरी आप सभी से गुजारिश है, सभी बच्चे करके रखें उस होमवर्क को। देखो ये करवाना था बट मैं मिसलेनियस वाले टॉपिक में कराऊंगा। तो आपका जो होमवर्क है दैट इज 2023 का first paper as a test, 2022 का, 2021 तो हमने डिस्कस कर दिया है, तो दो पेपर ये हो गए और एक ये हो गया। आपने सारे क्वेश्चन इसके मार्क करने हैं, लगभग 30 क्वेश्चन, 30 से 35 क्वेश्चन आपको, मतलब 30 क्वेश्चन आपको मिलेंगे मैट्रिक्स डिटरमिनेंट में। जैसे ही मिले, जो बच्चा लगभग लगभग 25 प्लस क्वेश्चन सही कर रहा है वो अच्छा चल रहा है, ये बात याद रखो। हमने नहीं करे ना, आपके लिए तो ये तीनों चैप्टर नए हैं, आपके लिए तो तीनों पेपर नए हैं ना, आपके लिए तो तीनों पेपर नए हैं। तो अगर आपके लिए तीनों पेपर नए हैं तो अगर आप इन तीनों में अच्छा करके आ रहे हो, 30 में से 25 प्लस क्वेश्चन करके आ रहे हो, तो इसका मतलब आपकी जो एवरेज है दैट इज लगभग 80% अबव, यानी कि आपका जब पेपर होगा तब उसमें भी मैट्रिक्स डिटरमिनेंट में आप 8 क्वेश्चन कम से कम कराओगे सही। तो ये आपको अपने आप बनाना है और आगे बढ़ाना है, ठीक है। तो अगर सर स्क्यू सिमेट्रिक मैट्रिक्स, अरे बेटा कर लिया पीछे एक बार देख लीजिए, ठीक है। तो ये हमारा आज का गेम था, आज मिलते हैं आज की क्लास, छोटा चैप्टर तो इसलिए ओवर हो गया, पहले ही बोली थी मैंने बात, ठीक है। तो आज की क्लास को यहीं पे समाप्त करते हैं, पढ़ के आइएगा। नेक्स्ट चैप्टर 12 तारीख को बेटा ट्रिग्नोमेट्री का है, ट्रिग्नोमेट्री में 20 सवाल आपको मिलेंगे। कौन सा है मैं बता देता हूं आपको ध्यान से। ट्रिगो में हम पूरा 10th वाला, 11th वाला, 12th वाला करेंगे। 10th में बेसिक और हाइट एंड डिस्टेंस, 11th में पूरी और 12th में इनवर्स, ये तीनों चीजें मिलाकर 20 सवाल आते हैं, उसको हम डिस्कस करेंगे। अकेला चैप्टर जान ले लेगा हमारी, लंबा चैप्टर है इसलिए मेरे को लगता है कि 6 से 7 घंटे लगेंगे उसे खत्म कराने में, पर उसको मैं उस दिन निपटा दूंगा। पर 20 क्वेश्चन का भी तो चैप्टर है ट्रिग्नोमेट्री यार, तो मिलते हैं अगली क्लास में, पढ़ के आइएगा। Bye bye, see you, tata, good night, शब्बा खैर, शुभ रात्रि, सायोनारा, टिंग टोंग, जय हिंद, जय भारत। ठीक है, पढ़ लेना बच्चों प्लीज, रिक्वेस्ट है मेरी सभी से।